हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपके अपने Ilakranti Mam और आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूं नया अध्याय, सेकंड चैप्टर आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो गाइस सेकंड चैप्टर का नाम है हमारा स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता। क्या नाम है? स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता। तो वैसे भी हम लोग फर्स्ट अध्याय जो हम लोग पढ़े हैं तो वहां से हम लोग पूरा स्थिर वैद्युतिकी पढ़ रहे हैं, मतलब कि रुके हुए आवेश के बारे में हम लोग पूरा स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। सो पहले चैप्टर में हम लोगों ने बहुत सारे टॉपिक्स जो पढ़े हैं उसका पूरा मतलब रिलेशन यहाँ पर इन टॉपिक्स से है जो हम लोग सेकेंड चैप्टर में पढ़ेंगे। तो बिल्कुल हम लोग फर्स्ट से लिंक करके ही हम लोग सेकेंड चैप्टर के जितने भी टॉपिक्स है उसको कंटिन्यू स्टार्ट करेंगे। फिलहाल लेक्चर स्टार्ट करने से पहले गाइस फटाफट से सारे बच्चे ज्वाइन हो जाओ। गाइस फटाफट से ज्वाइन हो जाओ। जो बच्चे क्लास में आ चुके हैं कमेंट्स करके बता दो कि क्लास में आ गए हो। अगर अभी तक इस क्लास के लिंक अगर आप लोगों ने अपने दोस्तों को शेयर नहीं करी है, अपने ग्रुप्स में शेयर नहीं करी है, तो सबसे पहले तो फटाफट से क्लास के लिंक शेयर कर दो ताकि सारे बच्चे ज्वाइन हो पाए, टाइमली ज्वाइन हो पाए और सभी को इस क्लास का बेनिफिट मिल पाए। तो भाई सबसे पहले शेयर कर दो। अगर आप लोग इस चैनल पर नए आए हो, अगर आप आज आप लोगों की पहली बार क्लास है, है ना, आज फर्स्ट क्लास में आप आए हो तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि नया अध्याय शुरू हो रहा है तो आप लोगों को समझने में प्रॉब्लम्स भी नहीं होगी। क्योंकि मैंने पिछले चैप्टर्स में देखा, मतलब बच्चे हर लेक्चर में कुछ नए बच्चे आप लोग आते हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। फर्स्ट लेक्चर में हो सकता है कि जब आप लोगों का पहला लेक्चर हो तो आप लोगों को थोड़ा सा समझ ना आए, क्योंकि चीजें जो है पिछले लेक्चर से जो है लिंक्ड होती है, रिलेटेड होती है, है कि नहीं। तो आप लोगों को मतलब बिल्कुल धैर्य बनाकर पेशेंटली आप लोगों को पूरा लेक्चर जो है ध्यानपूर्वक सुनना है और उसके बाद सुनने के बाद आप लोगों को तुरंत ही प्रीवियस लेक्चर भी जो है बिल्कुल कवर कर लेने हैं ताकि आप लोगों का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए। अगर आप लोग ऑलरेडी इन चैप्टर्स को पढ़ चुके हो तो बिल्कुल आप लोगों को दोबारा लिख लिख के ही पढ़ना चाहिए, नोट्स प्रॉपर दोबारा बनाने चाहिए। मैंने आप लोगों को कमेंट्स में भी बोला था, कमेंट्स में भी रिप्लाई किया था, आज मैं क्लास में भी बोल रही हूँ कि अगर आप लोगों ने ये टॉपिक्स, ये चैप्टर्स अगर पहले से पढ़ रखा है, आप लोग नीट की तैयारी कर रहे हो, तो आप लोगों को रिवाइज जरूर करना है बार बार। अगर रिवाइज नहीं करोगे तो आगे के टॉपिक्स तो समझ में आएंगे ही नहीं, ठीक है। और ये सारी चीजें आप एग्जाम तक भूल भी जाओगे, राइट। सो बिल्कुल आप लोगों को लिख लिख करके प्रैक्टिस करना है। हर छोटी चीज को आप लोगों को लिखना है। लिखने से क्या होता है कि वो जो ब्लू इंक है ना, वो बिल्कुल दिमाग में प्रिंटर की तरह छप जाता है, ठीक है, बिल्कुल प्रिंटर की तरह छप जाता है। जैसे कि मैंने इसके पहले के चैप्टर में आप लोगों को विद्युत क्षेत्र का जो रियल लाइफ एप्लीकेशन है वो आप लोगों को दिखाया था, तो वहां पे जैसे छपता है ना वैसे दिमाग में भी छपता है। तो इन सारी चीजों का ध्यान रखना है। अगर आप लोग ना बिना लिखे प्रैक्टिस करोगे ना, तो मैं उसका एक ड्रॉबैक बता देती हूँ आप लोगों को, नुकसान बता देती हूँ कि बिना लिखे प्रैक्टिस करने से ना हमारे दिमाग में लोड ज्यादा हो जाता है। कैसे ज्यादा हो जाता है कि होता क्या है कि अरे यार मान लो कि मैंने गॉस का नियम पढ़ा या विद्युत क्षेत्र या विद्युत फ्लक्स के बारे में पढ़ा, अगर मैंने लिख लिख कर प्रैक्टिस नहीं करी, मैं बुक देख रही हूँ पढ़ रही हूँ, बुक देख रही हूँ पढ़ रही हूँ, ठीक है, तो एक दो बार तीन बार लिख के प्रैक्टिस कर चुके हो तो फिर बुक देख के पढ़ना अलग बात है। पर नॉर्मली अगर आप फर्स्ट टाइम सेकंड टाइम अगर स्टडी कर रहे हो या सेल्फ स्टडी कर रहे हो या रीडिंग कर रहे हो, बुक रीडिंग, तो उसको समझने में ना दिमाग में प्रेशर लगाना पड़ता है, उस चीज को दिमाग में बार बार रिवाइज करना पड़ता है। पर अगर उसी चीज को ना भले लिखने में समय लगेगा पर वो समझने में कम समय लगाएगा, आपको लिखोगे ना वो दिमाग में बैठ जाता है, ठीक है। तो इसीलिए लिख लिख करके प्रैक्टिस करना बेहतर है, ठीक है। वैसे तो हम लोगों को आज सेकंड अध्याय स्टार्ट करना है, तो वापस से हम अपने टॉपिक्स पे आ जाते हैं, ठीक है। तो एक बार समझ लेते हैं कि फर्स्ट अध्याय में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा है। फर्स्ट अध्याय में पहले चैप्टर में पहले चैप्टर में हम लोगों ने सबसे पहले तो बिंदु आवेश के बारे में जाना था, फिर विद्युत विद्युत क्षेत्र, विद्युत बल के बारे में जाना था, स्थिर विद्युत बल के बारे में। हम लोग रुके हुए चार्ज का ही स्टडी कर रहे हैं, इसीलिए हम लोग स्थिर शब्द का इस्तेमाल करते हैं। आप लोगों ने कक्षा ग्यारहवीं में स्थितिज ऊर्जा पढ़ी होगी, जब कोई वस्तु जो है स्थिर अवस्था में होती है, ठीक है। तो इलेवंथ में आप लोगों ने पूरी यांत्रिकी पढ़ी थी, यहाँ पे आप लोगों को पूरा विद्युत के बारे में जो है वो पढ़ना है इस ट्वेल्थ की क्लास में, ठीक है। सो मैं आप लोगों को इलेवन से भी रिलेट कर रही हूं, क्योंकि आप लोगों ने स्थितिज ऊर्जा के बारे में वहां पर बहुत अच्छे से पढ़ा था, संरक्षी बल के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा था। वो सारी चीजें आप लोगों की आज यहाँ पर काम आएगी जो आप लोगों ने कार्य ऊर्जा और शक्ति वाला अध्याय पढ़ा था, मतलब उसको बिल्कुल आप लोग अपने दिमाग में वापस से मतलब कि वापस से ले आओ, दिमाग में घुमा लो वो चैप्टर्स में आप लोगों ने क्या क्या पढ़ा था, और साथ ही साथ फर्स्ट चैप्टर में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था इस पर भी मैं बात कर रही हूँ। तो विद्युत क्षेत्र के बारे में जब आप लोगों ने वहां पर पढ़ा था तो एकांक आवेश, ठीक है, एक आवेश के कारण आप लोगों ने धन आवेश हो चाहे ऋण आवेश हो, उसके लिए आप लोगों ने विद्युत क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र रेखाएं देखी थी, और उसका एक अपना एक प्रभाव क्षेत्र होता है जहां तक वो क्या करता है, दूसरा आवेश उस आवेश के कारण बल का अनुभव कर पाता है। तो ये सारी चीजें आप लोगों ने आ, मतलब विद्युत क्षेत्र के टॉपिक में पढ़ रखी है, ठीक है। तो आ, ये पूरा अध्याय आप लोगों का जो है विद्युत क्षेत्र से रिलेट करके ही आप लोगों को यहाँ पर स्थिर विद्युत विभव का जो है वो कॉन्सेप्ट मिलेगा, ठीक है। हम लोग विद्युत क्षेत्र को जो है, विद्युत क्षेत्र को मतलब कि थोड़ा सा मॉडिफाई करके विभव के रूप में भी यहाँ पर जो है समझेंगे, ठीक है, विभव के रूप में समझेंगे। दोनों के बीच में संबंध होता है, रिलेशन होता है, एक छोटा सा डिफरेंस होता है, उस चीज को हम लोगों को समझना है। तो ये सारी बातें हो गई। प्रीवियसली हम लोगों ने क्या क्या समझा है, जो भी मैं बोल रही हूँ ना उसको ध्यान से सुनना है। अगर नहीं समझ में आया होगा कि मैं क्या बोल रही हूँ तो इसका मतलब यह है कि आपका सिंगल फोकस नहीं था, आपने फोकस करके सुना नहीं, ठीक है गाइस। तो सिंगल फोकस रखना है, ध्यान से सुनना है। नहीं समझ में आया तो फिर से आप YouTube में क्लासेस देख रहे हो, बैक करो, शुरुआत से सुनो, 1.25 की स्पीड में करके सुनो, ताकि आप लोग धीरे से जो है हमारे साथ लाइव होके जो है कवर कर लोगे, है ना, क्लासेस को कवर कर लोगे, ठीक है। और क्विकली हम लोगों को सारा सिलेबस कवर करना है, सो आप लोगों के कमेंट्स का मैं बिल्कुल रिप्लाई देती रहूंगी, पर आप लोगों को क्लास को ध्यान से बिल्कुल कंटिन्यू जो है वो सुनते जाना है, ठीक है बच्चों।
रेडी हो सब? चलो तो भाई स्टार्ट करते हैं फाइनली क्लास को। तो टॉपिक का नाम तो आप लोगों का यहाँ पर लिखा ही हुआ है, स्थिर विद्युत विभव एवं विभवांतर के बारे में आज पढ़ेंगे। बिंदु आवेश के कारण विभव, जैसे कि बिंदु आवेश के कारण आप लोगों ने विद्युत क्षेत्र पढ़ा था, बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पर तो हम लोग बेसिक इंट्रोडक्शन देखेंगे, परिचय देखेंगे स्थिर विद्युत विभव का और विभवांतर क्या होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण और इंपॉर्टेंट चीज है ये। तो इन सब चीजों को हम लोगों को ध्यान से सुनना है। चलो स्टार्ट करते हैं, क्लास स्टार्ट करते हैं। सो <clears throat> यहाँ पर आप लोगों को जो चित्र भी दिख रहा है, ऐसा कुछ आ, मतलब ये चित्र जो है आप लोग आ, पढ़ोगे, पर स्टार्ट करेंगे ये चैप्टर। आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एकदम क्विकली हम लोग देख लेते हैं कि इस अध्याय में हम लोगों को कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं। तो स्थिर विद्युत विभव एवं विभवांतर, बिंदु आवेश के कारण विभव, ये तो आप लोगों का फर्स्ट लेक्चर में आज ही मैं कवर कर दूंगी। देन हम लोगों को पढ़ना है आवेशों के निकाय के कारण विभव, बस वही जैसे कि आप लोगों ने विद्युत क्षेत्र के लिए पढ़ा था, पर मेरे को पता है कि इस क्लास में आप लोगों को काफी ज्यादा बोर लगा था, पर इस क्लास में आप लोगों को बोर नहीं लगेगा, क्योंकि ये जो हमारा स्थिर विद्युत विभव है ये कैसी राशि है, ये है अदिश राशि, और अदिश राशि का जो योग होता है वो बहुत सिंपल होता है, बीजगणित के योग नॉर्मली जैसे आप लोग करते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को बहुत ज्यादा लोड लेने की जरूरत नहीं है, क्विकली कवर हो जाएगा, इसको हम लोग सेकंड लेक्चर में ही कवर कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव। तो अक्षीय स्थिति, निरक्षीय स्थिति याद कर लो, आप लोगों ने विद्युत क्षेत्र के कारण भी पढ़ा था, यहाँ पर विभव के कारण भी पढ़ोगे। और यहाँ पर और बहुत सारी कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो मैं कवर करूंगी। एक जो विद्युत द्विध्रुव के कारण मैंने आप लोगों का फर्स्ट चैप्टर का मतलब एक टॉपिक जो है वो बचा कर रखा था, इसलिए बचा कर रखा था ताकि मैं यहाँ पर इस चैप्टर में जब हम लोग विद्युत द्विध्रुव के कारण जब विभव पढ़ेंगे ना तो लगभग सिमिलर है, तो उन दोनों को एक साथ कवर करवा लूंगी ना तो आपको अच्छे से एकदम क्विकली समझ में आ जाएगा, क्योंकि मेरे को पता है कि पुरानी चीजें आप लोग भूल जाते हो, तो एक दूसरे से जो रिलेटेड चीज है उनको मैं एक साथ लेकर के आती हूँ ताकि कंपैरिजन करने से ना हमारा अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छा क्लियर होता है। तो इस चीज को आप लोगों को अपने स्टडी में बिल्कुल इंप्लीमेंट करना है, आप लोगों को अप्लाई करना है इन सारी बातों को। देन हम लोग पढ़ेंगे समविभव पृष्ठ के बारे में। समविभव पृष्ठ बहुत इंटरेस्टिंग है। विद्युत क्षेत्र तथा विद्युत विभव में संबंध, जाहिर सी बात है यार ये सारे टॉपिक्स हम लोगों ने पढ़ लिए जो कि हम लोगों ने ऑलरेडी विद्युत क्षेत्र में भी पढ़ रखा है। विद्युत विभव के लिए जब पढ़ोगे ना तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि ऑलरेडी आप लोगों ने विद्युत क्षेत्र के लिए पढ़ लिया है, तो ज्यादा टेंशन की बात नहीं होगी यहाँ पर। तो उसके बाद सारा चीज हम लोग को, को पढ़ने के बाद हम लोग इन दोनों को क्या है रिलेट करके संबंध को समझ लेंगे कि मतलब कैसे, मतलब सिमिलर कैसे है, क्या रिलेशन है आखिर, तो संबंध हम लोग समझ लेंगे, बहुत महत्व महत्वपूर्ण चीज है। विद्युत स्थितिज ऊर्जा, तो गाइस स्थितिज ऊर्जा, कार्य ऊर्जा और शक्ति वाला जो आप लोगों का अध्याय है, बिल्कुल यहां पर उसका कॉन्सेप्ट आप लोगों का काम आने वाला है। संरक्षी बल का कॉन्सेप्ट आप लोगों का काम आने वाला है। अगर आप लोगों को वो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो बिल्कुल आप लोग मेरे को टेलीग्राम में मैसेज कर देना, पिंग कर देना। अभी अभी मैंने आप लोग इलेवंथ में वो टॉपिक्स पढ़ाए हैं, तो मैं वो इलेवंथ के संरक्षी असंरक्षी बल वाले टॉपिक्स और स्थितिज ऊर्जा वाले टॉपिक्स का लिंक आप लोगों को शेयर कर दूंगी। तो प्लीज आप लोग मेरे को टेलीग्राम में कनेक्ट कर लेना। आप टेलीग्राम में कैसे कनेक्ट करोगे, तो इसके लिए हर क्लास में मैं लास्ट में आप लोगों को अपना मेल आईडी या फिर इंस्टाग्राम आईडी आप लोगों को शेयर करती हूँ, तो वहां पे आप लोग मैसेज करके मेरे को टेलीग्राम चैनल का लिंक लेकर के मेरे अपने टेलीग्राम चैनल में ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। तो वहां पर मैं आप लोगों को क्लासेस की पीडीएफ भी शेयर कर दूंगी, कोई दिक्कत है, कोई डाउट है तो वो भी शेयर कर दूंगी। और जो इलेवन से रिलेटेड टॉपिक है, अगर आप लोग भूल गए होगे, ठीक है, तो वो क्लास भी मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगी, ताकि ये चैप्टर समझने में आप लोगों को आसानी होगी। देन हमारा बाह्य क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा, ये हमारा स्थिर विद्युत विभव का लास्ट टॉपिक होगा, ठीक है। वैसे इस अध्याय में हमारे दो बड़े बड़े टॉपिक्स है, एक स्थिर विद्युत विभव है और एक धारिता है, ठीक है। तो अध्याय तो एक है पर मैं आधा आधा बांट देती हूँ, ठीक है, आधा आधा बांट देती हूँ, इसलिए बांट देती हूँ ताकि आ, मतलब आप लोगों को बहुत ज्यादा लोड ना लेना पड़े, ठीक है। तो ये स्थिर विद्युत विभव में लगभग चार पांच लेक्चर्स में हम लोग जो है ये सारी चीजें कवर कर लेंगे, ठीक है। तो सभी को क्लियर है? हाँ, चलो तो आज का टॉपिक्स हम लोग स्टार्ट करते हैं, स्थिर विद्युत विभव, विभवांतर, बिंदु आवेश के कारण विभव, ठीक है। सो आज का टॉपिक हमारा स्टार्ट होगा पिछले चैप्टर से रिलेट होकर के। तो आप लोगों ने जब विद्युत विद्युत आवेश एवं क्षेत्र के बारे में जब पढ़ा था, जो अध्याय पढ़ा था, तो वहां पर आवेश और विद्युत क्षेत्र की जो बातें हुई थी, ठीक है, तो वो कहानी यहाँ पर आकर्षण की घटना से शुरू हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पर जहां पर भी विद्युत क्षेत्र था, तो यहाँ पे क्या हो रहा था, विद्युत क्षेत्र में क्या हो रहा था, आवेश का स्थानांतरण हो रहा था। क्या हो रहा था, आवेश का स्थानांतरण हो रहा था। जैसे कि मान लो यहाँ पर क्या थे, मान लो यहाँ पर दो बादल थे। जब दो बादल क्या करते हैं, आपस में टकराते हैं, तो टकराव की वजह से वहां पे क्या उत्पन्न होता है, घर्षण उत्पन्न होता है, ठीक है। घर्षण की वजह से इनके जो आवेश है, घर्षण की वजह से इनके जो आवेश है, ठीक है, तो दोनों बादलों में कुछ धन आवेश होंगे और आ, दोनों बादलों में कुछ धन आवेश होंगे और कुछ क्या होंगे, ऋण आवेश होंगे। तो होगा क्या, यहां पर घर्षण के कारण ये जो है आवेशित हो उठेंगे और आवेशन के कारण फिर यहां पर क्या होगा कि यहां पर एक बादल का धन आवेश दूसरे बादल के ऋण आवेश से क्या होगा, दूसरे बादल के ऋण आवेश से यहां पर आकर्षित होगा, ठीक है। अब आकर्षित होगा तो जाहिर सी बात है कि यहां पर क्या होगा, आवेशों का स्थानांतरण भी होगा। क्या होगा, आवेशों का स्थानांतरण। तो हम लोगों ने आवेशों का स्थानांतरण तो पढ़ा, ठीक है, आवेशों का स्थानांतरण तो पढ़ा, पर जाहिर सी बात है कि यहां पर हम लोगों ने आवेशों का स्थानांतरण पढ़ा, तो ये स्थानांतरण हुआ क्यों, आकर्षण की वजह से हुआ, है ना। और आकर्षण आकर्षण की वजह से हम लोगों को क्या प्राप्त हुआ, वहां पे स्थिर विद्युत बल प्राप्त हुआ था। क्या प्राप्त हुआ था, स्थिर विद्युत बल, जिसको हम लोगों ने कूलाम के नियम में पढ़ा था, स्थिर विद्युत बल, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम लोगों को प्राप्त हुई थी। आई होप आप लोगों को क्लियर दिख पा रही होगी। रंग बिरंगा इमेज है, सो थोड़ा सा आप लोग जो है अपना विजिबिलिटी बढ़ा लेना, है ना, अपना मतलब कि जो भी वीडियो देख रहे होगे उसका मेगापिक्सल बढ़ा करके आप लोग देख लेना, ठीक है। सो यहाँ पे आप लोगों को एकदम क्लियर दिख पाएगा। तो इस तरीके से मैंने बताया, घर्षण हुआ, ठीक है, घर्षण की वजह से ये बादल जो है वो आवेशित हो उठे, आ, जिसकी वजह से इन यहाँ पर आकर्षण की घटना हुई। आकर्षण की वजह से क्या हुआ, आवेशों का स्थानांतरण हुआ, ठीक है। आवेशों का स्थानांतरण हुआ, इसका मतलब वहां पर कुछ ना कुछ बल लग रहा है, स्थिर विद्युत बल। ये स्थिर विद्युत बल क्या है, और कुछ नहीं है, ये स्थिर विद्युत बल बाह्य बल है। क्या है ये स्थिर विद्युत बल जो है वो बाह्य बल है, ठीक है, क्या है ये, मतलब ये ए, मतलब बल है। मतलब जैसे कि आप लोगों ने पढ़ा था इलेवेंथ में, जब आप लोगों ने कार्य ऊर्जा और शक्ति पढ़ा था तो वहां पर आप लोगों ने पढ़ा था कि कोई भी वस्तु जो है, ठीक है, मैं आप लोगों को बिल, बिल्कुल एकदम क्विकली रिवाइज करवा देती हूँ क्योंकि मेरे को पता है बहुत सारे बच्चे इलेवेंथ पूरा भूल गए होंगे, पर आप लोगों को रिलेट करना है कॉन्सेप्ट को ताकि आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग बेटर हो। यहाँ पे बाह्य बल लग रहा था तो वस्तु में क्या हो रहा था, वस्तु में गति उत्पन्न हो रहा था, ठीक है। अगर वस्तु जब स्थिर थी तो यहाँ पे क्या था, स्थितिज ऊर्जा भी थी, तो स्थितिज ऊर्जा का भी चीजें हम लोग यहाँ पर इस चैप्टर में कवर करने वाले हैं, तो इन सारे कॉन्सेप्ट ध्यान में रहने चाहिए। जैसे ही गति कराई, जैसे ही गति किया तो हुआ क्या, ये जो स्थितिज ऊर्जा है वो गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो गई। क्या हो गई, गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो गई। और यहाँ पे क्या हुआ, इस वस्तु का विस्थापन हुआ, तो विस्थापन को हम लोग एस से प्रदर्शित करते हैं। जब वस्तु विस्थापित हुई तो यहाँ पर दूसरे पोजीशन में यहाँ पर आ गई, ठीक है, दूसरे पोजीशन में आ गई। तो एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने के लिए क्या करना पड़ा, यहाँ पर कार्य करना पड़ा, ठीक है। तो ये कार्य हम लोगों को कैसे मिला था, बल गुणा विस्थापन से, ठीक है। बल और विस्थापन यहाँ पर क्या थी, बल और विस्थापन यहाँ पर सदिश राशि थी, और इन दो सदिशों का हम लोगों को अदिश गुणनफल जो है कार्य प्राप्त हुआ था। और कार्य करने की क्षमता जो है वो ऊर्जा कहलाती है, ठीक है। तो कार्य का कैलकुलेशन करके ही हम लोग ऊर्जा का भी कैलकुलेशन कर पा रहे थे, तो इस अध्याय में भी हम लोगों को ऊर्जा का कैलकुलेशन करना है, स्थितिज ऊर्जा का कैलकुलेशन करना है। कार्य के कैलकुलेशन से हम लोगों को वहां पर विभव प्राप्त होगा, तो उसके बारे में भी देखना है। एकदम क्विकली मैं आप लोगों को सारी चीजें रिवाइज करवा दी हूं। अब यहां से ये रिलेट कैसे हो रहा है, यहां से ये रिलेट कैसे हो रहा है, ठीक है। तो ये आवेश जो है, ये आवेश भी क्या है, एक पदार्थ ही है, है ना, पदार्थ ही है, कण है, एक परमाणु है, है कि नहीं। तो यहां पर जब ये कण, ये आवेश का जो कण है, मतलब कि ये आवेश का जो परमाणु है वो क्या है, इसका स्थानांतरण जब हो रहा है, ठीक है, तो यहां पर मान लो कि एक बिंदु से दूसरे बिंदु पे यहां पर क्या होगा, इस बिंदु आवेश का क्या होगा, स्थानांतरण होगा, स्थानांतरण होगा। आवेशों का स्थानांतरण तो पहले चैप्टर में पढ़ लिए हो। अब स्थानांतरण हो रहा है, मान लो कि ये पी बिंदु है और यहाँ पे आर बिंदु तक क्या हो रहा है, इसका स्थानांतरण हो रहा है। तो यहाँ पे एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने के लिए क्या हो रहा है, यहाँ पर कार्य हो रहा है। पी से आर बिंदु तक लेकर जाने के लिए कार्य हो रहा है, ठीक है। और ये कार्य हमें प्राप्त कैसे हो रहा है, तो यहां पर बाह्य बल के रूप में क्या लग रहा है, बाह्य बल के रूप में हम लोगों को एक्सटर्नल फोर्स जो लग रहा है वो कौन सा फोर्स है, एक्सटर्नल फोर्स जो है यहाँ पर स्थिर विद्युत बल है। बाह्य बल यहाँ पर कौन सा बल है, क्योंकि हम लोग विद्युत के बारे में पढ़ रहे हैं और स्थिर विद्युत के बारे में पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर हमारा जो बाह्य बल है वो स्थिर विद्युत बल है, ठीक है। तो इस स्थिर विद्युत बल की वजह से हमें कार्य प्राप्त हो रहा है। अब जाहिर सी बात है, यहाँ पर हम लोगों ने क्या देखा था, यहाँ पर हम लोगों ने देखा था कि मतलब कि बल जब लगेगा तो वहां पे वस्तु में क्या होगा, विस्थापन होगा, ठीक है। और बल और विस्थापन के गुणनफल से हम लोगों को कार्य प्राप्त हो रहा था। तो यहां पर भी क्या हो रहा है, आवेशों का स्थानांतरण हो रहा है पी से आर बिंदु में, है ना। तो यहाँ पे बाह्य बल जो है स्थिर विद्युत बल है, बाह्य बल स्थिर विद्युत बल है, ठीक है। अब ये स्थिर विद्युत बल है तो यहाँ पर जो स्थानांतरण हुआ, तो मान लो कि इसको हम लोग छोटा सा जो डिस्टेंस है इसको क्या मान लेते हैं, डी आर में मान लेते हैं। डी आर का मतलब डी जो रिप्रेजेंट करता है अवकलन के अनुसार स्मॉल डिस्टेंस, छोटा सा चेंज को जो है जो है यहाँ पर प्रदर्शित करता है, रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो इस तरीके से आ, ये हमें प्राप्त हुआ, ठीक है, ये हमें प्राप्त हुआ। अब दोनों ही क्या है, सदिश राशियां हैं, दोनों ही सदिश राशियां हैं जिसका अदिश गुणनफल हम लोगों को प्राप्त होता है, ठीक है। तो अब ये छोटा सा हम लोगों ने देखा, मान लो कि ये और आगे बढ़ा, क्योंकि यार आसमान इतना बड़ा है, हम लोगों ने छोटा सा विस्थापन के लिए यहां पर कैलकुलेशन देखा है, अब आसमान इतना बड़ा है, अब वहां पर मान लो कि एक आवेश दूसरे मतलब एक आवेश बिंदु आवेश एक जगह से बहुत दूर तक अगर ट्रांसफर हो रहा है, स्थानांतरित हो रहा है, ठीक है, तो उसके लिए अगर हम लोगों को निकालना होगा तो हम लोग क्या कर देंगे, यहाँ पर पी से आर के लिए क्या कर देंगे, पी से आर के लिए हम लोग यहाँ पर समाकलन कर देंगे, तो हम लोगों को ये आवेशों का जो स्थानांतरण हुआ, क्या हुआ, जो आवेशों का स्थानांतरण हुआ है ना, वो मतलब कि पूरे स्थानांतरण के लिए हम लोगों का किया गया कार्य जो है वो कैलकुलेट हो जाएगा। और यहां पर जब हम लोगों को किया गया कार्य कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है, कार्य कैलकुलेट हो जाएगा, तो उसके कारण जो स्थितिज ऊर्जा है वो भी हमारी कैलकुलेट हो जाएगी। क्या हो जाएगी, स्थितिज ऊर्जा भी कैलकुलेट हो जाएगी, क्योंकि यहां पर जो आप लोगों ने कार्य के बारे में जो पढ़ा, ठीक है, आ, कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं, ऊर्जा कहते हैं। तो आप लोगों ने आ, मतलब पहले देखा होगा कि आ, मतलब जो ऊर्जा है, है ना, ऊर्जा है वो कार्य से संबंधित है। अगर हम लोगों को ऊर्जा का कैलकुलेशन करना होता था तो सिंपली हम लोग कार्य कैलकुलेट कर लेते थे, बल गुणा विस्थापन। यहाँ पर थोड़ा सा अलग है क्योंकि आवेश छोटे छोटे आवेश है जो बहुत दूर तक के स्थानांतरित होते हैं। कार गाड़ी का विस्थापन कैलकुलेट करना अलग बात होती है और आवेश जो है एकदम छोटा कण होता है, परमाणु कण होता है, तो वहां पे आप लोगों को थोड़ा सा समझना है, ठीक है। अब ये अब ये तो है। अब आप लोगों ने संरक्षी बल के बारे में भी पढ़ा होगा, ठीक है, पूरा इलेवेंथ आप लोगों को रिवाइज करवा रही हूं, थोड़ा सा टाइम लगेगा, बिल्कुल आप लोगों को धैर्य बना के चलना है, ठीक है। आ, ये चीजें समझनी बहुत जरूरी है क्योंकि जब तक के मैं सीधे डायरेक्ट अगर टॉपिक में आ जाऊंगी ना तो आप लोगों को बेसिक्स क्लियर नहीं है, मेरे को पता है आप लोगों को याद भी नहीं होगा इलेवेंथ का, तो वो सारी चीजें अगर मैं नहीं याद दिलाऊंगी, यहाँ पे मैं सिर्फ याद दिला रही हूं अभी तक आप लोगों को पूरा कॉन्सेप्ट याद दिला रही हूं, एकदम इजीली दो मिनट में चुटकियों में आप लोगों को मैं स्थिर विद्युत विभव, विभवांतर, उसके सारे डेरिवेशन करवा दूंगी। बिंदु आवेश तो आप लोग समझ ही जाओगे, ठीक है, तो एकदम दो मिनट में चुटकियों में समझ जाएंगे। तो बिल्कुल आप लोगों को एकदम धैर्य बना करके सुनना है, क्या करना है, धैर्य बना करके सुनते जाना है। अब हम लोग आते हैं संरक्षी बल के लिए, ठीक है। तो यहां पर ये जो बल है ना, यह एक तरह का संरक्षी बल है जिसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, कंजर्वेटिव फोर्स। क्या बोलते हैं, कंजर्वेटिव फोर्स। अब संरक्षी बल क्या होता है, संरक्षी, संरक्षी शब्द से समझ में आता है सुरक्षित, जैसे कि आप लोगों ने संवेग संरक्षण का नियम पढ़ा होगा, ऊर्जा संरक्षण का नियम पढ़ा होगा, ठीक है। संरक्षण का मन, मतलब क्या होता है, सुरक्षित। तो यहाँ पर संरक्षी बल का मतलब जो है सुरक्षित, मतलब यहाँ पर बल जो है सुरक्षित है, वापस से हम इसको प्राप्त कर सकते हैं। बहुत सारी चीजें हैं, पूरा संरक्षी बल मैं आप लोगों को बिल्कुल भी एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगी, इसके लिए आप इलेवेंथ का लिंक आप लोग मेरे से ले सकते हो, उसमें आप लोग देख लेना, ठीक है। तो यहां पर ये जो है संरक्षी बल है, ठीक है। सो यहां पर यहां पर, ठीक है, यहां पर जब हम लोग क्या करेंगे, मान लो कि हम लोगों को स्थितिज ऊर्जा जब कैलकुलेट करनी भी होगी यहाँ पर, है ना, स्थितिज ऊर्जा कैलकुलेट करनी भी होगी। अब जैसे कि ये इस डिस्टेंस पे आया, बड़ा सा बादल है, ठीक है, ये आर से कहीं अनंत पर चला गया या अनंत से कभी आर पर आ गया, ठीक है, अनंत दूरी से कहीं आर पर आ गया। अब ब्रह्मांड है, अनंत कोटि ब्रह्मांड है, ठीक है, सो यहां पर अगर इस तरीके का है, ठीक है, तो यहां पर जो संरक्षी बल के लिए जो मतलब स्थितिज ऊर्जा है, अगर हम लोग उसको कैलकुलेट करेंगे तो एक बिंदु से दूसरे बिंदु के बीच का अंतर हम लोगों को कैलकुलेट करना होगा। चलो ठीक है, फिलहाल आप लोग अभी ही समझ लो, बाकी चीजें मैं डेरिवेशन के टाइम में और डिटेल में बताती जाऊंगी। आ, कार्य, स्थितिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा को कैलकुलेट करने के लिए हमको कार्य को ही कैलकुलेट करना पड़ता है, ठीक है, और कार्य के लिए हम लोगों को बाह्य बल चाहिए होता है, वो बाह्य बल यहाँ पर स्थिर विद्युत बल है, क्योंकि हम लोग स्थिर विद्युत स्थिर विद्युत के बारे में पढ़ रहे हैं। तो ये सारी चीजें आप लोगों को अगर याद आ गई है, ठीक है, तो अब हम आगे स्टार्ट करते हैं, है ना, आगे स्टार्ट करते हैं, आगे स्टार्ट करेंगे। एक आध चीज और यहाँ पर अगर मिस हो गया होगा तो वो भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि अगर मान लो जैसे कि ये स्थिर विद्युत बल था, ठीक है, ये स्थिर विद्युत बल याद करो, यहाँ पे आप लोगों को क्या मिल रहा था, F बराबर क्यू ई, तो ये सारी चीजें भी इस्तेमाल होगी क्योंकि बल की वजह से ही हम लोगों को विद्युत क्षेत्र मिल रहा था, और यहाँ पर जो विभव है स्थिर विद्युत विभव कहीं ना कहीं वो विद्युत क्षेत्र से ही रिलेटेड है, तो ये सारी चीजें आप लोगों को याद रखनी है, ठीक है। चलो तो अब हम लोग फाइनली जो है परिचय में आ जाते हैं, किसके, स्थिर विद्युत विभव का परिचय हम लोग देख लेते हैं। तो भाई सबसे पहले मैं आप लोगों को साइंटिस्ट का नाम बता देती हूँ, एलेसेंड्रो वोल्टा, ठीक है, इन्होंने जो है स्थिर विद्युत विभव के बारे में हम लोगों को बताया, जैसे कि बेंजामिन फ्रैंकलिन जी ने हम लोगों को पूरा इलेक्ट्रिसिटी और आवेशों के बारे में बताया था, इस कुलाम जी ने हम लोगों को किसके बारे में बताया था, स्थिर विद्युत बल के बारे में बताया था, राइट। तो इसी तरीके से बहुत सारे वैज्ञानिकों का योगदान हुआ जिसकी वजह से आज आप लोगों को Physics का ये सिलेबस पढ़ना पड़ रहा है, ठीक है। तो शुक्र मनाओ, ठीक है, इतना एडवांस लाइफ स्टाइल में आप लोग जी पा रहे हो, आज के समय में सारी चीजें आप लोग उपयोग कर पा रहे हो, तो इन साइंटिस्ट के वजह से ही है। तो बोर नहीं होना है आप लोगों को पढ़ते पढ़ते। मेरे को पता है क्या होता था, हम लोग क्या बोलते थे, यार ये साइंटिस्ट लोग इतनी सारी खोज करे और हमारे लिए सारा मतलब इतना सारा पोथी पुराण जो है वो छोड़ के चले गए। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बचपन में ऐसा फीलिंग आ जाता है क्योंकि पढ़ने में कभी-कभी हम लोगों को मन नहीं लगता है, पर बिल्कुल मन लगाना है आप लोगों को पढ़ने में, क्योंकि यही मतलब ये बोरिंग चीज ही आप लोगों को लाइफ में बहुत सारी खुशियां देने वाली है। तो अपने गोल पे फोकस रखना है, एक सिंगल लक्ष्य होना चाहिए आप लोगों को क्या करना है, ठीक है। तो उस गोल के बारे में जब आप लोग सोचोगे ना तो पढ़ने का मन अपने आप लगने लगेगा। तो जब भी आप लोगों को ऐसा क्लास में बोर फील हो या कभी भी पढ़ाई में आप लोगों को मन ना लगे तो याद करो कि एग्जाम बहुत ज्यादा पास आ गया है, तो उस एग्जाम को आप लोगों को देना क्यों है, क्यों क्लियर करना है। किसी का हो सकता है कि मेरे को अपने पापा के लिए कुछ करना है, मेरे को अपनी मम्मी के लिए कुछ करना है, हो सकता है कि मेरे को खुद के लिए कुछ करना है या इस देश के लिए कुछ करना है, तो सबका अपना अपना कुछ भी गोल हो सकता है, तो वो आप लोगों को प्रॉपर सेट करना चाहिए जो आप लोगों को लगातार मोटिवेशन देते रहेगा। चलो बहुत हो गया मोटिवेशन, स्थिर विद्युत विभव के परिचय में आ जाते हैं, ठीक है। तो स्थिर विद्युत विभव का परिचय। वैसे फिलहाल मैंने आप लोगों को परिचय तो मतलब दे ही चुका है, पर फिर भी अब जैसे कि मान लो एक बिंदु आवेश है Q, ठीक है, ये क्या है, एक बिंदु आवेश है Q। अब इसके अलावा मतलब हम लोगों ने आ, मतलब जब अध्याय एक पढ़ा था तो वहां से वहां पे हम लोग क्या कर रहे थे, अनंत से अनंत से ये आप लोगों का अनंत है, यहां से एक बिंदु आवेश को जो है उठा करके लेकर के आ रहे थे, उठा करके लेकर के आ रहे थे यहाँ पर इस Q से R दूरी पर, ठीक है। तो ये जो आवेश था इसको हम लोग क्या कहते थे, परीक्षण आवेश कहते थे, ठीक है। इसको हम लोग लेकर के आए हैं, इसलिए डैश डैश लाइन बना देती हूँ, और इससे आर क्यू से आर दूरी पर हम लोगों को ले आए हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्रोत आवेश बोलते हैं। स्रोत आवेश इसको क्यों बोलते हैं, इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसके बारे में हम लोगों को सारी इंफॉर्मेशन है। क्या है, इस क्यू के बारे में हम लोगों को सारी इंफॉर्मेशन है। इसको हम लोग बोलते हैं टेस्ट चार्ज या फिर परीक्षण आवेश। क्या बोलते हैं, टेस्ट चार्ज या फिर परीक्षण आवेश। तो परीक्षण आवेश क्यों बोलते हैं, क्योंकि हम लोग इसको क्या करते हैं, उस स्रोत आवेश के पास ले जा करके इस स्रोत आवेश में मतलब कि, कितना प्रभाव क्षेत्र है और मतलब कितना स्थिर विद्युत बल है, ये सब कैलकुलेट करते हैं। अब हम कैलकुलेट करेंगे स्थिर विद्युत विभव के बारे में, ठीक है। तो स्थिर विद्युत विभव होता क्या है, स्थिर विद्युत विभव होता क्या है, तो यदि मान लो कि ये तुम्हारा एकांक आवेश है, ठीक है, मान लो कि एकांक आवेश मतलब कि एक कूलाम का अगर आवेश है, ठीक है, तो स्थिर विद्युत विभव क्या होता है कि इस एकांक आवेश को अगर मान लो कि तुम अनंत से इस P बिंदु पर लेकर के आ रहे हो, क्या कर रहे हो, अनंत से इस P बिंदु पर लेकर के आ रहे हो, ठीक है, तो वही हो गया इलेवन का कॉन्सेप्ट जो मैंने आप लोगों को याद दिलाया था कि किसी भी पदार्थ को या किसी भी कण को या किसी भी परमाणु को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने के लिए क्या करना पड़ता है, कार्य करना पड़ता है, ठीक है। तो वो कार्य जो होता है आ, इस कार्य को करने के लिए जो बल लगाना पड़ रहा है, ठीक है, उस बल के और इस विस्थापन के गुणनफल के क्या होता है, इस विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है, ठीक है। तो यहां पर यहां पर ये जो स्थिर विद्युत विभव है वो क्या होगा कि इस परीक्षण आवेश को मान लो कि ये क्या है, एकांक आवेश है, ठीक है, तो इस एकांक आवेश को अनंत से इस P बिंदु पर ला रहे हैं, इस स्रोत आवेश से आर दूरी पर, इस स्रोत आवेश से आर दूरी पर, ठीक है। तो यहां पर इसको इस अनंत से P बिंदु तक लाने के लिए कार्य करना पड़ रहा है, ठीक है, कार्य करना पड़ रहा है इस एकांक आवेश को। तो यह किया गया कार्य ही क्या होता है, स्थिर विद्युत विभव के बराबर होता है। यह किया गया कार्य क्या होता है, स्थिर विद्युत विभव के बराबर होता है। हम लोग क्या कर रहे हैं, अनंत से P बिंदु तक के लेकर के आ रहे हैं, और यहाँ पर कार्य भी जो होगा वो क्या होगा, अनंत से P बिंदु तक लाने के लिए ही कार्य किया जाएगा, ठीक है। कार्य के बराबर होगा कब, जब एकांक आवेश हो तब, ठीक है, एकांक आवेश हो तब।
अब अगर मान लो कि ये एकांक आवेश ना होकर के कोई आवेश हो, ठीक है, एकांक आवेश हो ना होकर के क्या हो, कोई आवेश हो, ठीक है, तो इस परिस्थिति में, इस परिस्थिति में क्या होगा, यहां पर जो किया गया कार्य, ठीक है, अनंत से पी बिंदु तक के किसी बिंदु आवेश को लाने के लिए किया गया कार्य, ठीक है, और कौन से आवेश को आप लेकर के आ रहे हो, जैसे कि क्यू नॉट को अगर लेके आ रहे हो तो इसका परिमाण, इन दोनों का अनुपात क्या होता है, विभव के बराबर होता है, स्थिर विद्युत विभव के बराबर होता है। तो ये हमारा स्थिर विद्युत विभव का बेसिक है, ठीक है, स्थिर विद्युत विभव के बराबर होता है। अब यहाँ पर ये विभव और विद्युत क्षेत्र से एक दूसरे से रिलेटेड कैसे होता है, क्योंकि कार्य जो है आप लोगों का, यहाँ पर कार्य जो है ये किस पर निर्भर करेगा, ये जो है बल पर निर्भर करेगा, क्योंकि इस कार्य को करने के लिए हम लोगों को बाह्य बल लगाना पड़ेगा। और हम लोग जो दूरी यहाँ पर, यहाँ पर हम लोग जो दूरी जो है यहाँ पर तय कर रहे हैं, ठीक है, जो दूरी हम लोग तय कर रहे हैं, तो इस बल और दूरी के गुणनफल के बराबर होगा। और क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको अनंत से पी बिंदु तक के लेकर के आ रहे हैं, ठीक है, तो लिमिट हम लोग रख सकते हैं अनंत से बी बिंदु, कुछ भी हो सकता है, लिमिट लिमिट कुछ भी हो सकता है। कैसे होगा, जिस बिंदु, एक बिंदु से दूसरे, मान लो कि मैं ए बिंदु से बी बिंदु पर लेकर आ रही हूं तो ए से बी होगा, पी से आर लेके जा रही हूं तो पी से आर होगा, है ना। तो वो आप लोगों को समझना है, पर यहां पर यह समझना चाहिए आप लोगों को कि ये जो है यहाँ पर कार्य किसके ऊपर निर्भर कर रहा है, बल के ऊपर निर्भर कर रहा है। और यहाँ पर जो ये एक्सटर्नल फोर्स है, ठीक है, ये एक्सटर्नल फोर्स, तो ये क्या है आप लोगों का क्यू ई, ठीक है, क्यू ई। तो कुल मिलाकर के यहां पर बल, विद्युत क्षेत्र और विद्युत विभव, मतलब ये विभव, ये विभव और यहां पर ये, ये क्या होगा, एक दूसरे के समानुपाती होगा, मतलब कि कहीं ना कहीं ये जो है इस पर निर्भर करेगा। इसका रिलेशन, मतलब इसका सूत्र भी हम लोग देखेंगे, E बराबर क्या हो जाएगा, V बटे R हो जाएगा, ठीक है, R जो है दूरी है, कभी कभी V बाई L भी लिखा होता है, दूरी या लंबाई जो भी बोल सकते हो, ठीक है। तो ये रिलेशन हम लोग आगे समझेंगे कि ये कैसे आया, जब हम लोग सूत्र निकाल लेंगे इस स्थिर विद्युत विभव का, विद्युत क्षेत्र का सूत्र तो हम लोगों को ऑलरेडी पता है, पर स्थिर विद्युत विभव का जब हम लोग सूत्र कैलकुलेट कर लेंगे तो ये चीजें हम लोगों को समझ में आ जाएगी, ठीक है। चलो तो भाई फाइनली मतलब यहाँ पर और हम लोग डेरिवेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये जो डायग्राम बना है, ये डायग्राम आप लोग देख पा रहे हो, ठीक है। तो डायग्राम, तो यहाँ पर ये जो आप लोगों को दिखाई दे रही है ये क्या है, सतह है, ये सतह एक है, ठीक है, और ये क्या है, ये है सतह दो, क्या है ये सतह दो, ठीक है। अब दो सतहें हैं, आप लोगों ने गॉस का नियम पढ़ा था, सतत आवेश वितरण पढ़ा था। सतत आवेश वितरण या फिर गॉस के नियम में आप लोगों ने क्या पढ़ा था, वहां पे आप लोगों ने एक सतह पर आवेश का वितरण पढ़ा था, ठीक है, सतह पर आवेश का वितरण पढ़ा था, पृष्ठ पृष्ठीय आवेश घनत्व के बारे में पढ़ा था, इसका विद्युत क्षेत्र भी आप लोगों ने कैलकुलेट किया था, सिग्मा बराबर ई बराबर सिग्मा बटे टू एप्सिलॉन नॉट आप लोगों ने गॉस के नियम के अनुप्रयोग में ये जो है डिराइव किया था, ठीक है। ये सतह कैसी थी, आवेशित सतह थी। हम लोगों ने यहाँ पर क्या करी है, दो विपरीत आवेशित सतह को लिया है, एक धन आवेश लिया है, एक ऋण आवेश लिया है, ठीक है, धन आवेश लिया है, ऋण आवेश लिया है। तो इनके बीच में जाहिर सी बात है कि आ, हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र के बारे में पढ़ा था ना, ये धन और ये ऋण, तो इस प्रकार से यहाँ पर विद्युत क्षेत्र कैसे बन रहा था, विद्युत बल रेखाएं कैसे बन रही थी, इस तरी, इस तरीके से बन रही थी, बन रही थी कि नहीं। तो ये सारे बेसिक्स मैं आप लोगों को फिर से क्यों बता रही हूँ, क्योंकि आप लोग बेसिक्स मिस कर जाते हो, इसीलिए कॉन्सेप्ट का क्लैरिटी इतना ज्यादा नहीं आ पाता। और मैं चाहती हूँ कि अगर आप लोग मेरी क्लास में आए हो तो आप लोगों को कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी बहुत अच्छे से होनी चाहिए, ठीक है, बहुत अच्छे से आप लोगों को कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी होनी चाहिए। तो ये आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा था, धन आवेश से ऋण आवेश की ओर बल रेखाओं की दिशा जा रही थी, ठीक है, धन आवेश से ऋण आवेश की ओर। तो यहाँ पर ये जो ब्लू कलर की लाइन बनी हुई है, ये क्या है आप लोगों की विद्युत क्षेत्र रेखाएं, क्या है ये, विद्युत क्षेत्र रेखाएं, ठीक है। इनके बीच का जो प्रभाव क्षेत्र है वो क्षेत्र है, और ये जो लाइंस बनी हुई है क्षेत्र रेखाएं हैं, धन से ऋण की ओर जा रही है, जैसे कि आप लोगों ने बेसिक्स में पढ़ा था। तो ये जो धन होता है ये आप लोगों का उच्च होता है और ये क्या होता है, निम्न होता है, ठीक है, उच्च और निम्न। जाहिर सी बात है कि कोई भी धन धनात्मक कोई भी धनात्मक नंबर है, जैसे कि प्लस पांच है ना, प्लस पांच और माइनस पांच, ठीक है, तो इसमें कौन बड़ा होगा, ये बड़ा होगा, ये छोटा होगा, ठीक है, तो ये तो नॉर्मल चीज है, ठीक है। तो यहाँ पर बल रेखाएं भी हो गई। अब हम लोग क्या करेंगे, इन विद्युत क्षेत्र के बीच में, इन दोनों सतहों के बीच में ये कोई क्यू बिंदु आवेश है, ठीक है, ये क्या है, कोई क्यू बिंदु आवेश है। इस बिंदु आवेश को हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पर, इस बिंदु आवेश को एक बिंदु ए से, एक बिंदु ए से हम लोग क्या कर रहे हैं, बी बिंदु पर लेकर के जा रहे हैं। तो अभी अभी मैंने आप लोगों को बताया था कि किसी भी बिंदु आवेश को हम लोग क्या करेंगे, अगर ए बिंदु से अगर हम लोग बी बिंदु पर, मतलब एक बिंदु से अगर दूसरे बिंदु पर लेकर के जाएंगे, ठीक है, तो यहां पर हम लोगों को इसको ले जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, ये मान लो कि क्यू आवेश है, यहां पर लेकर के जाने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, कार्य करना पड़ेगा, कार्य करने पड़ेगा। तो कार्य करना पड़ेगा मतलब कि यहां पर हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ एक्सटर्नल फोर्स लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहां पर जो किया गया कार्य है, तो सबसे पहले तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, डब्ल्यू ए बी बोलेंगे। क्या बोलेंगे, डब्ल्यू ए बी, मतलब ए बिंदु से बी बिंदु तक के किसी बिंदु आवेश को ले जाने के लिए किया गया कार्य। अब हम लोगों को इसकी सहायता से क्या करना है, विद्युत विभव निकालना है। क्या निकालना है, विद्युत विभव निकालना है, ठीक है। तो यहां पर यह विभव कैसे निकलेगा, ये कार्य आ गया, ठीक है, ये कार्य आ गया। अब हम लोग नेक्स्ट पेज में थोड़ा सा चले जाते हैं, नेक्स्ट पेज में तो कार्य के अनुसार डब्ल्यू ए बी, ठीक है, यहाँ पे हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, इस कार्य को करने के लिए बल लगाना पड़ेगा। अब बल क्यों कर लगाना पड़ता है, क्योंकि जाहिर सी बात है यार, यहाँ पर ये क्या है, विद्युत क्षेत्र है, ठीक है, क्या है ये, विद्युत क्षेत्र है। और आ, मतलब कि अगर किसी भी वस्तु को हम लोगों को गति करवाना है तो ये पहले क्या थी, इस ए बिंदु पर स्थिर थी, ठीक है, स्थिर थी, मतलब कि यहाँ पर इस बी बिंदु पर इसकी कुछ ना कुछ क्या होगी, स्थितिज ऊर्जा होगी। स्थिर है तो क्या होगी, स्थितिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा को हम लोग यू से प्रदर्शित करते हैं, तो मैं ए बिंदु पर इसकी स्थितिज ऊर्जा यू ए मान लेती हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर जो बी बिंदु है, बी बिंदु पर यहाँ पर इसकी स्थितिज ऊर्जा जो है इसको आप लोग यू बी लिख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर भी आकर के मतलब बीच में कार्य होगा, गति कहां पर होगा, बीच में गति होगा, पर जाके वो बी बिंदु पर क्या हो जाएगी, फिर से स्थिर हो जाएगी। तो वहां पर जो उसकी स्थितिज ऊर्जा है उसको हम लोग क्या मान लेते हैं, यू बी मान लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो कार्य है, मान लो कि यहाँ पर कार्य है, इसको मैं एफ एक्सटर्नल लिख रही हूं, क्या लिख रही हूं, एफ एक्सटर्नल। अब यहाँ पर जो दूरी तय हो रही है उसको मैं लिख रही हूं क्या, डी आर, क्योंकि स्मॉल डिस्टेंस को हम लोग पहले लेंगे। एक छोटे से स्मॉल डिस्टेंस मतलब कि जैसे कि आप लोगों ने रेखीय आवेश घनत्व में पढ़ा होगा, ठीक है, रेखीय आवेश घन, आवेश वितरण आप लोगों ने पढ़ा था, वहां पर आप लोगों ने देखा था कि जब हम लोगों ने कैलकुलेशन किया था तो हम लोगों ने छोटी सी लंबाई ली थी, ठीक है, छोटी सी दूरी ली थी। वैसे ही वहां पे हम यहाँ पे क्या लेंगे, हम लोग छोटी सी दूरी लेंगे। तो इस छोटी सी दूरी के लिए पहले हम लोग कार्य कैलकुलेट करेंगे, फिर उसका जब हम लोग समाकलन कर देंगे तो ए से बी तक ले जाने के लिए कुल कार्य कितना करना पड़ा वो हम लोगों को यहाँ पर आ, हासिल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग समाकलन कैसे करेंगे, ए से बी के लिए कार्य करेंगे और ये क्या हो जाएगा, डी आर, दोनों ही क्या है, सदिश राशियां हैं, सदिश राशि का अदिश गुणनफल आप लोगों को यहाँ पर प्राप्त होता है, ठीक है। अब ये कर लोगे तो यहां से आप लोगों को स्थिर विद्युत बल के बारे में पता है, तो यहाँ पर जो एक्सटर्नल फोर्स है स्थिर विद्युत बल का याद कर लो, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट के, है ना, क्यू क्यू नॉट, ठीक है, क्यू क्यू नॉट, यहाँ पे क्यू ही है तो दोनों को हम लोग क्यू मान लेते हैं, और क्या हो जाएगा, दूरी आर का वर्ग, ठीक है, दूरी आर का वर्ग हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो दूरी है डी आर दूरी, तो जाहिर सी बात है इस बल का मान हम लोगों को, इस बल के मान को हम लोग क्या रखेंगे, यहाँ पर रखेंगे, ठीक है, यहाँ पर हम लोग लगे रखेंगे। और आप लोग यहाँ पर देखोगे तो ये वाला प्लेट भी आवेशित है, ये वाला प्लेट भी आवेशित है, तो एक मतलब विद्युत क्षेत्र के बीच में हम लोग कर रहे हैं, ठीक है, तो ये हो जाएगा। अब ये हो गया। अब इस बल के मान को जब हम लोग यहाँ पर रखेंगे और यहाँ पर रखने के बाद जब हम लोग मान लो कि ये हमारा समीकरण एक है, इस समीकरण एक का हम लोग क्या करेंगे, समाकलन करेंगे, ठीक है। अगर हम लोग क्या करेंगे, इसका समाकलन करेंगे तो हम लोगों को यहाँ पर किया गया कार्य प्राप्त होगा, ठीक है। चलो देखते हैं, करके देखते हैं, लिख लो पहले, फटाफट से लिख लो, फटाफट से लिख लो, जल्दी से क्विकली आप लोग लिख लो। समझ में आया कि नहीं, कोई दिक्कत, कोई डाउट, कोई समस्या है तो आप लोग बिल्कुल मेरे को बता सकते हो, बिल्कुल मेरे को बता सकते हो यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आ, सबसे पहले एक चीज और आएगी कि हम लोग यहाँ पर जैसे कि ये लेकर के जा रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर हम लोगों को बल लगाना पड़ रहा है, तो यहाँ पर आ, यहाँ पर तो धन और ऋण प्लेट है, है ना, धन और ऋण प्लेट है, ठीक है, तो यहाँ पर तो धनात्मक ही होगा, बट चलो फिलहाल इतना देख लो, इतना देख लो, ये देख लो। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद हम लोग करेंगे इसका समाकलन। तो समाकलन के लिए सबसे पहले तो आप लोग ये मान यहाँ पर रख दो, वैल्यू पुट कर दो यहाँ पे, W बराबर क्या हो जाएगा, ये W बराबर हो जाएगा ये देखो ये वाला जितना भी हिस्सा है, ठीक है, ये वाला जितना भी हिस्सा है इस आर को छोड़ के ये सारे हिस्से क्या हो जाएंगे, कॉमन निकल जाएंगे, क्योंकि हम लोगों को समाकलन किसके रिस्पेक्ट में करना है, दूरी के रिस्पेक्ट में करना है। तो सिर्फ और सिर्फ समाकलन में हम लोग सिर्फ इसको अंदर लिखेंगे। तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख दे रही हूँ, आप लोग एक स्टेप बढ़ा करके लिख सकते हो, क्यू क्यू, ठीक है, क्यू क्यू, ये हम लोगों का बाहर निकल गया और यहाँ पे समाकलन हो गया ए से बी का, और यहाँ पर हम लोगों ने मान रख दिया एक बटे आर का वर्ग, और हम लोगों ने क्या किया, दूरी के रिस्पेक्ट में इसका समाकलन किया। दूरी के रिस्पेक्ट में जब आप लोग समाकलन करोगे तो एक बटे आर का वर्ग, आप लोगों ने आ, समाकलन देखा होगा एक बटे एक्स का वर्ग और इसका डी एक्स। अगर इसका जब भी हम लोग समाकलन करते हैं तो इसका समाकलन हम लोगों को क्या प्राप्त होता है, क्या प्राप्त होता है इसका समाकलन हम लोगों को एक बटे एक्स प्राप्त होता है, है कि नहीं, होता है कि नहीं, जल्दी से मेरे को बताओ, एक बटे एक्स प्राप्त होता है कि नहीं, ठीक है। तो इसको मैंने जस्ट समझाने के लिए बताया। तो उसी तरीके से यहाँ पर हम लोग एक बटे आर स्क्वायर का जब हम लोग समाकलन करेंगे यहाँ पर, तो हम लोगों को यहाँ पर क्या प्राप्त होगा, W बराबर एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, ये कैपिटल के आप लोगों का परावैद्युतांक अगर उपस्थित है तो उस केस के लिए है, ये हो जाएगा समाकलन एक बटे आर। अब एक बटे आर और ये जो लिमिट है वो हम लोग रख देंगे ए और बी, लिमिट रख देंगे ए और बी, ठीक है। तो अगर हम लोग यहाँ पर लिमिट रख दिए ए और बी, ठीक है, सो यहाँ पर ए से बी तक हम लोग लेकर के जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ए से बी तक के हम लोग लेकर के जा रहे हैं, ठीक। इसके आगे हम लोग नेक्स्ट पेज में कर लेते हैं। तो यहाँ पर ए से बी तक के ले जाने के लिए किया गया कार्य डब्ल्यू ए बी बराबर क्या हो जाएगा, डब्ल्यू ए बी बराबर हो जाएगा आप लोगों का एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट के बराबर, ठीक है, एक बटे नहीं एप्सिलॉन नॉट के एक बटे आर ए से लेकर के क्या हो जाएगी, आर बी तक के आप लोगों को जाना है, ठीक है, एक बटे आर ए से लेकर के ए से बी तक के आप लोगों को जाना है, ए बिंदु से बी बिंदु तक के जाना है आप लोगों को, ठीक है। आम, तो अगर है ना, अगर यहाँ पर ये तो हो गया, अगर मान लो कि बात हम लोगों को विभव के बारे में पता है, मैंने आप लोगों को विभव के बारे में बताया था कि जो किया गया कार्य है, यहाँ पर जो विभव है ए से बी तक के ले, ए से बी तक का विभव मिलेगा, किया गया कार्य हम लोगों का क्या होगा, W A minus W A से बी होगा, और ये क्यू है ना, ये क्यू जो बिंदु आवेश जिसको हम लोग लेकर के जा रहे हैं, ठीक है। तो ये वैल्यू को अगर हम लोग यहाँ पर पुट करेंगे तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, विभव मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर ये जो किया गया कार्य है ये हम लोगों का स्थितिज ऊर्जा में अंतर भी है, ठीक है, ए से बी तक के लेकर के गए तो यहाँ पर जिसकी स्थितिज ऊर्जा यू ए थी, यहाँ पर मैंने आप लोगों को बताई थी क्या, यहाँ पर स्थितिज ऊर्जा क्या थी, यू बी थी, ठीक है। सो ये आप लोगों का इक्वेशन यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। ये वैल्यू अभी हम लोगों ने निकाल तो लिया है, समझने के लिए निकाल लिया है, अभी इसको और समझना बाकी है हम लोगों को। फिलहाल आप लोग इतना नोट कर सकते हो, इतना नोट करोगे, इसका यूनिट आप लोगों का कार्य का यूनिट तो आप लोगों का जूल होता है, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगा, जूल पर कुलाम होगा, या तो फिर इसको जूल पर कुलाम होगा, परंतु इनके साइंटिस्ट का नाम वोल्ट था तो इन्होंने अपने नाम पर जो है इसका मात्रा वोल्टा था, ठीक है। तो अपना मा, इसका मात्रा विभव का मात्रक क्या दे दिया, विभव का मात्रक यहाँ पे दे दिया वोल्ट, ठीक है, वोल्ट जिसको हम लोग जूल पर कुलाम भी बोल सकते हैं, जूल पर कुलाम भी बोल सकते हैं। अब जैसे कि ये जो किया गया कार्य है, है ना, ये जो किया गया कार्य है, आ, ये इसके लिए हम लोगों को इस विभव का सूत्र कब मिलेगा, जब हम लोग इसका मान यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब इस प्लेट के अकॉर्डिंग तो हम लोग समझ गए, फिर पर हम लोगों ने पहले पहले जब स्टार्टिंग में समझा था तो अनंत से लेकर के भी आ रहे थे। तो मान लो कि हम लोग क्या कर रहे हैं, ए से बी तक के लाने के बजाय हम लोग क्या कर रहे हैं, अनंत से लेकर के, अनंत से लेकर के सबसे पहले अगर हम लोग ए बिंदु तक के लेकर आ रहे हैं, क्या कर रहे हैं, सबसे पहले अनंत से हम लोग ए बिंदु तक के लेकर के आ रहे हैं, ठीक है। तो ए बिंदु तक लेकर के आएंगे तो हमारा जो इन्फानाइट टू ए कार्य होगा, ठीक है। तो पहले इसके पहले जो हम लोगों ने सूत्र निकाला था, समीकरण निकाला था कैपिटल के, और यहाँ पर क्या था, क्यू और क्यू, ठीक है, क्यू और क्यू था, और बटे में क्या आ, मतलब यहाँ पर हम लोगों को क्या मिला था, क्यू और क्यू, और यहाँ पे हम लोगों का क्या हो जाएगा, एक बटे ए टू बी जो हम लोग लिख रहे थे वो हमारा हो जाएगा एक बटे आर माइनस एक बटे इनफाइनाइट। तो एक बटे इनफाइनाइट का मतलब होता है शून्य, तो ये वाला हिस्सा हमारा क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ये वाला हिस्सा हम लोगों का हट जाएगा, और यहाँ पर जो हम लोगों का किया गया कार्य है वो क्या आ जाएगा, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन not के और ये क्यू क्यू बटे आर, ठीक है, ये आ जाएगा हम लोगों का कार्य आ जाएगा। अब जब हम लोग विभव में मान रखेंगे तो विभव में मान रखेंगे तो क्या हो जाएगा, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन not के और क्यू क्यू बटे आर, और बटे में क्यू था तो यहाँ पर एक क्यू और एक क्यू क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, और फाइनली हम लोगों को विभव का सूत्र मिल जाएगा एक बटे चार पाई एप्सिलॉन not के क्यू बटे आर, ठीक है। तो ये हम लोगों को क्या मिल जाएगा, स्थिर विद्युत विभव का सूत्र मिल जाएगा। इसको हम लोग नेक्स्ट पेज में लिख सकते हैं, नेक्स्ट पेज में लिख सकते हैं हम लोग, यहाँ पे लिख सकते हैं विभव बराबर एक बटे चार पाई एप्सिलॉन not के क्यू बटे आर.
परिभाषा देख लेते हैं, जो मैंने समझाया वही आप लोगों का यहाँ पर परिभाषा में लिखा हुआ है। बाह्य बल, ठीक है, एफ एक्सटर्नल, बाह्य बल द्वारा किसी एकांक धन आवेश को, ठीक है, एकांक धन आवेश जैसे इसकी एक कूलाम हम लोगों ने माना, ठीक है, उसको हम लोगों ने क्या किया, अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य, ठीक है, अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य। देख लो यहाँ पर अनंत का हम लोगों ने लेके देखा, ए से बी इसलिए देखा क्योंकि हम लोग एक प्लेट से दो प्लेट मतलब दो सतहों के बीच हम लोगों ने समझा पहले, ठीक है, स्टार्टिंग में तो पहले इसको अनंत से यहाँ तक के लेकर के आना पड़ेगा, है ना, अनंत से यहाँ तक के लेकर के आना पड़ेगा। तो अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य उस बिंदु पर स्थित विभव के बराबर होता है। दूसरे शब्दों में स्थिर विद्युत क्षेत्र के प्रदेश किसी बिंदु पर स्थिर विद्युत विभव वह न्यूनतम कार्य है जो किसी एकांक धनावेश को अनंत बिंदु से लाने में किया जाता है। मतलब कि यहाँ पर आप लोगों को विद्युत विभव का परिभाषा दे रहा है W बटे क्यू। अगर मान लो कि ये एकांक आवेश है, Q को अगर हम लोग एकांक आवेश ले लेते हैं तो वहां पर क्या हो जाता है, जो किया गया कार्य है वो स्थिर विद्युत विभव के बराबर हो जाता है। कब, जब ये जो है हमारा एकांक आवेश हो, एकांक धन आवेश हो, एक कूलाम हो तब के केस में, ठीक है, एक कूलाम हो तब के केस में। और पहले ही मैंने बता दिया था कि यहाँ पर जो आप लोगों की विभव है वो क्या है, अदिश राशि है, जिसका मात्रक क्या होता है, वोल्ट होता है। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ स्थिर विद्युत विभव के बारे में बताया गया। जैसे कि यहाँ पर जब आवेश को लेकर के आए, ठीक है, यहाँ पर जब आवेश को लेकर आए तो कहीं ना कहीं क्या करे होंगे, अनंत से इस ए बिंदु पर लेकर के आए होंगे, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पर भी अनंत से क्या किए होंगे, इस बी बिंदु पर आवेश को लेकर के आए होंगे, तभी तो ये प्लेट क्या हुए होंगे, आवेशित हुए होंगे। आवेशन की विधियों में हम लोगों ने देखा था, ठीक है। तो पहले तो हम लोग विभव के बारे में पढ़ लिए। अब यहाँ से यहाँ तक के हम लोग लेकर के जब जा रहे थे, ए से बी तक के लेकर के जा रहे थे, तो उसके लिए भी हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो उसको हम लोग नाम देते हैं विभवांतर का, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ए बिंदु का एक विभव है वी ए और यहाँ पर बी बिंदु का क्या है, विभव वी बी। जैसे कि यहाँ पर हम लोगों ने जो प्राप्त किया ये क्या है हमारा वी ए है, ठीक है। तो जैसे सिमिलरली ए के लिए हम लोगों को प्राप्त हुआ वैसे हम लोगों को इस बी प्लेट पर, इस बी बिंदु पर भी प्राप्त होगा वी बी, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों का मतलब एक नया शब्द हम लोगों को भौतिक राशि मिलती है, क्या, विभवांतर, ठीक है, विभवांतर हम लोगों को मिलती है। जैसे कि वी ए मुझे प्राप्त हुआ एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट के क्यू बटे आर, ठीक है। उसी तरीके से मान लो कि मैं वी बी के लिए लिखूंगी तो क्या लिखूंगी, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट के क्यू बटे आर. अब ये क्या है, ए बिंदु पर विभव है, कहाँ है, ए बिंदु पर विभव, ठीक है, क्योंकि वहां पर क्या थी, प्लेट जो है आवेशित थी, आप लोग देख पा रहे थे प्लेट जो है आवेशित थी। अब ये जब प्लेट जो है आवेशित है तो मान लो कि कैपिटल क्यू इसका कुल आवेश है, ठीक है, तो इस क्यू, इस कुल आवेश है, यहाँ पर आवेश के कारण इसका क्या होगा, कुछ ना कुछ विभव होगा। क्यों होगा, क्योंकि इस सूत्र के अनुसार होगा।
इस सूत्र में हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर जो विभव है वो किस पर डिपेंड कर रही है, इस पर डिपेंड कर रही है, किस पर, एक, एक तो हमारा डिपेंड कर रही है आवेश पर और दूसरा हमारा डिपेंड कर रही है एक बटे आर, मतलब दूरी के व्युत्क्रमानुपाती है और आवेश के अनुत्क्रमानुपाती है, दो चीजों पर डिपेंड कर रही है। तो सबसे पहले हम लोगों ने आवेशन की विधियों से अगर इस प्लेट को क्या किया, आवेशित किया, तो यहाँ पर आवेशित होने की वजह से हम लोगों को इस प्लेट पर क्या प्राप्त होगा, विभव प्राप्त होगा। मान लो कि ये पहला प्लेट है, है ना, तो इस बिंदु पर विभव क्या हो गया, वी ए। इसी तरीके से यहाँ पर दूसरे प्लेट पर क्या हो गया, विभव वी बी हो गया, क्या हो गया, वी बी। तो अब जाहिर सी बात है यार, एक यहाँ पर क्यू आवेश को हम लोग एक प्लेट से दूसरे प्लेट तक की जब लेकर के जाएंगे, ठीक है, तो इससे हम लोगों को ये पता चलता है कि धन आवेश से ऋण आवेश के कारण तरफ विभव की दिशा होती है, किधर होती है दिशा विभव की, धन से ऋण की तरफ होती है, धन से ऋण की तरफ होती है, मतलब कि उच्च विभव से कहाँ जाता है ये, उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ जाता है, किधर जाता है, निम्न विभव की तरफ, ठीक है। तो अब जाहिर सी बात है कि उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ जा रहा है, इसका मतलब क्या होगा, इन दोनों प्लेट के बीच में क्या होगा, हमारे पास कुछ ना कुछ अंतर होगा। क्या होगा, कुछ ना कुछ अंतर होगा। अब ये विभव के बीच का अंतर है, वी ए और वी बीच के बीच का अंतर है, तो इसीलिए हम लोग इसको क्या नाम दे देते हैं, विभवांतर नाम दे देते हैं, ठीक है। अब विभवांतर जब हम लोग ये नाम दे रहे हैं तब हम लोगों ने क्या देखा कि यहाँ पर जो विभव है वो क्या होता है, उच्च से निम्न की तरफ जा रहा है। क्या हो रहा है, उच्च के उच्च से निम्न की तरफ स्थानांतरित हो रहा है, ठीक है। तो ये क्यों हो रहा है, क्योंकि वी ए और वी बी के बीच में अंतर है। जब तक अंतर लगेगा तभी तक क्या होगा, यहाँ पर विभवांतर होगा, मतलब कि यहाँ पर स्थानांतरण होगा, आवेश होगा। जब इनके बीच का अंतर जो है वो मतलब दोनों में मान लो कि बराबर हो गए, ठीक है, दोनों में क्या हो गए, बराबर आवेश हो गए, तब यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो है आवेशों का स्थानांतरण होना बंद हो जाएगा, किया गया कार्य भी शून्य हो जाएगा, ठीक है। फिर वहां पर क्या होगा, दोनों का विभव समान हो जाएगा, दोनों का क्या होगा, विभव समान हो जाएगा। अभी पहले प्लेट और दूसरे प्लेट का विभव अलग अलग है, है कि नहीं, दोनों प्लेट का विभव अलग अलग है, तो इसी को हम लोग क्या नाम दिए हैं, विभवांतर नाम दिए हैं। तभी तो क्या होता है, विभवांतर नाम दिए हैं, तो आवेश का स्थानांतरण होता है। तो आवेश के कारण अब आगे के चैप्टर में पढ़ोगे कि हम लोगों को क्या प्राप्त होती है, विद्युत धारा प्राप्त होती है। पर यहाँ पे अभी विद्युत धारा के बारे में मत सोचो, केवल समझने के लिए, क्योंकि कम से कम दसवीं में थोड़ा बहुत तो पढ़े ही हो, इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि जैसे कि हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर ये जो बैटरी है, बैटरी में क्या होता है, विभव होता है। हम लोग यहाँ पर बैटरी लगाते हैं किसी भी इक्विपमेंट से, जैसे कि यहाँ पर हम लोग हेडलाइट या फिर बल्ब से लगा करके रखे हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, एक पॉइंट जो होता है वो हमारा धन आवेश होता है, ये दूसरा पॉइंट क्या होता है, ऋण आवेश होता है। तो यहाँ पर भी ए बिंदु पर विभव वी ए और बी बिंदु पर भी क्या होगा, विभव वी बी। अब इस अंतर के कारण ही क्या होगा, यहाँ पर आवेशों का स्थानांतरण होगा, मतलब आवेश क्या करेंगे, गति करेंगे। आवेश क्या करेंगे, गति करेंगे। जैसे ही हम लोग स्विच को ऑन करेंगे आवेश का गति शुरू होगा, मतलब कि स्थितिज ऊर्जा जो है वो गतिज ऊर्जा के रूप में क्या हो जाएगी, रूपांतरित हो जाएगी, ठीक है। अब रूपांतरित हो जाएगी तो कब तक ये रूप, तब तक तो क्या होगी, ये हेडलाइट हम लोगों को क्या मिलेगी, जल के मिलेगी, हम लोगों को रोशनी मिलेगी, प्रकाश मिलेगा, उस हेडलाइट से प्रकाश मिलेगा, क्योंकि आवेशों के प्रवाह के कारण हम लोगों को विद्युत धारा प्राप्त होती है, जिसको आप लोग अगले अध्याय में पढ़ने वाले हो। तो ये कॉन्सेप्ट को भी ध्यान रखना, एक दूसरे से सारी चीजें रिलेटेड है, कम से कम स्टार्टिंग के तीन चैप्टर तो एकदम रिलेटेड है एक दूसरे से, है कि नहीं। तो स्टार्टिंग के तीन चैप्टर रिलेटेड है, जहां पे आप लोग पूरा विद्युत के बारे में पढ़ते हो, ठीक। तो विभवांतर क्लियर हो गया आप लोग को। विभवांतर, विभवांतर का डेफिनेशन भी आप लोग नोट कर सकते हो, बिल्कुल नोट कर सकते हो। ये विभवांतर का डेफिनेशन लिखा हुआ है। धन आवेश सदैव उच्च विभव से निम्न विभव की ओर प्रवाहित होता है। आवेश के प्रवाह की दिशा आवेश की मात्रा पर निर्भर नहीं करती। क्या? आवेश के प्रवाह की दिशा आवेश की मात्रा पर निर्भर नहीं करती। किस पर निर्भर करती है? उच्च विभव और निम्न विभव पर निर्भर करती है, ठीक है। वैद्युत तलों के, हाँ वही उच्च विभव निम्न विभव पर निर्भर करती है। ये उच्च विभव और निम्न विभव होता क्या है? तलों पर होता है, सतह पर होता है, है कि नहीं? अभी अभी देखा हम लोगों ने, तो सतह पर होता है। इसी विद्युत तल को विद्युत विभव या फिर हम लोग क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कहते हैं, ठीक है। तो ये पोटेंशियल शब्द बहुत मैटर करता है, इसका भी अभी मैं आप लोगों को रिलेट करके बताऊंगी, ठीक है। तल को हम लोग क्या कहते हैं, इस तल पर जो होता है उसको इस उसको हम लोग क्या कहते हैं, विभव कहते हैं, है ना, विभव कहते हैं। अब कुला, एक कुलाम परीक्षण धन आवेश को अनंत से, अब मान लो कि वही मैंने बताया ना, एक कुलाम परीक्षण आवेश मतलब कि एकांक आवेश के बारे में जो मैंने आप लोगों को बताया कि किसी एकांक आवेश को अगर हम लोग अनंत से क्या करते हैं, विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक के लेके आते हैं, मान लो कि वो क्या है, पी बिंदु है, या फिर ए बिंदु तक जैसे हम लोग लेके आए, ए बिंदु ले लेती हूँ, ठीक है। तो बिंदु तक बिना त्वरण के लाने में एक जूल का कार्य करना पड़े तो उस बिंदु पर विद्युत विभव का मान एक वोल्ट होगा। अब इसका मतलब क्या हो गया, जो हम लोगों ने पढ़ा ना, ये विभव बराबर W बटे क्यू, ठीक है। तो मान लो कि हम लोग क्या कर रहे हैं, एकांक धन आवेश को लेकर के आ रहे हैं, क्या कर रहे हैं, एकांक धन आवेश को लेकर के आ रहे हैं, ठीक है। तो एकांक धन आवेश को अगर हम लोग क्या करें कि मतलब कि आ, बिना त्वरण के लाने में जब एक जूल कार्य करना पड़ता है, मान लो कि हम लोगों को एक जूल कार्य करना पड़ रहा है, तो हम लोगों को विभव क्या प्राप्त होगा, एक वोल्ट का हम लोगों को विभव प्राप्त होगा। तो एक वोल्ट का अगर आप लोगों को डेफिनेशन दो नंबर का कभी एग्जाम में पूछ लिया तो वहां पे आप लोग लिख सकते हो, किसी विद्युत क्षेत्र में दो बिंदुओं के बीच विभवांतर, दो बिंदु हम लोगों ने ए और बी बिंदु लिया था, दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर किसी परीक्षण आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाने के लिए किए गए कार्य और परीक्षण आवेश के मान के निष्पत्ति के बराबर होता है, और यह क्या होती है, एक सदिश राशि होती है। तो भाई यहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया था V A minus V B बराबर क्या है हमारा, डब्ल्यू ए से क्यू, ए बिंदु से बी बिंदु तक ले जाने के लिए जो हम लोगों का कार्य करना पड़ा वो क्या होगा, हमारे विभवांतर के बराबर होगा। अब यहाँ पर ये सदिश राशि क्यों है, क्योंकि मैंने आप लोगों को इसके पहले ही बताई थी कि यहाँ पर, यहाँ पर क्या कर रहा है, यहाँ पर क्या हो रहा है, कि उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ जा रही है, मतलब कि यहाँ पर क्या आ गई, दिशा की बात आ गई। और जहां पर भी दिशा की बात आएगी, जहां पर भी दिशा की बात आएगी वहां पर क्या हो जाएगा आप लोगों का, वो जो राशि है वो क्या हो जाएगी, सदिश राशि हो जाएगी। क्या हो जाएगी, सदिश राशि होगी। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का विभवांतर। अभी तक के जो भी आप लोगों ने पढ़ा है उसको एक बार अगर आप लोग ऑब्जर्व करने की कोशिश करो, ठीक है, ऑब्जर्व करने की कोशिश करो, मतलब कि कार्य कब हो रहा था, जब एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक के लेकर के जा रहे थे तब, है ना। कार्य कब हो रहा था, यहाँ पर देखो, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लेकर के जा रहे थे तब, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर जो विभव है वो कैसे मिलेगा, जब हम लोग अनंत से इसको क्या करेंगे, इस ए बिंदु तक के लेकर के आएंगे तो हम लोगों को मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोगों को विभव मिलेगा जब यहाँ पर आकर के स्थिर हो जाएगी। एक प्रकार से देखा जाए तो यहाँ पर आ, मतलब एक्चुअल में हर जगह विभवांतर ही है। ठीक है, क्योंकि हर को हम लोग क्या कर रहे हैं, एक बिंदु से दूसरे बिंदु पर लेके जा रहे हैं, तो अनंत पे भी वहां पर कुछ ना कुछ क्या रहेगा, अनंत पर भी कुछ ना कुछ विभवांतर रहेगा। और फिर यहाँ पर आने के बाद उस बिंदु आवेश का विभवांतर यहाँ पर क्या हो जाएगा, वी ए हो जाएगा। ठीक है, फिर हम जब ए से बी तक के लेकर के जाएंगे तो V A minus V B मिल रहा था हम लोगों को, क्या मिल रहा था, V A minus V B मिल रहा था। मतलब जगह जगह देखा जाए तो हम लोगों को विभवांतर ही मिल रहा था। ठीक है, तो विभवांतर को समझने के लिए हम लोग पहले विभव को समझते हैं, पर देखा जाए तो एग्जिस्टेंस हमेशा विभवांतर ही जो है एग्जिस्टेंस करता है, मतलब कि उपस्थित जो है हमारे आसपास वो हमेशा विभवांतर ही उपस्थित है। ठीक है, पर वो विभवांतर हम लोगों को विभव से ही प्राप्त होता है। जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर डेरिवेशन भी किया था। ठीक है, तो डेरिवेशन जब मैं करी थी यहाँ पर ये, तो यहाँ पर हम लोगों को एक बिंदु से दूसरे बिंदु का तक ही मिल रहा था, मतलब एक से दूसरे बिंदु तक हम लोग जब लेके जा रहे थे, ठीक है, तो ये आर ए आर बी जो है इन दोनों के बीच की दूरी थी, मतलब कि यहाँ पर भी अंतर ही हो रहा था। ठीक है, तब मैंने यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर मैंने इसके बाद जो है इसको नेक्स्ट में क्या करा, एक को जो है मैंने अनंत माना, ठीक है, एक को मैंने अनंत माना, तब जाकर के मेरे को यहाँ पर क्या हुआ, विद्युत विभव हम यहाँ पर जो इसका सूत्र है वो कैलकुलेट कर पाए। तो यहाँ पर इस विद्युत विभव के सूत्र को कैलकुलेट करने के लिए हम अनंत से ए बिंदु तक के लेकर के आते हैं, ठीक है, अनंत से एक बिंदु तक के लेके आते हैं ताकि एक बटे इन्फिनाइट बराबर जीरो हो जाए और हम लोगों को सूत्र मिल पाए और इस सूत्र का इस्तेमाल करके हम लोग कैलकुलेशन कर पाए, है ना, इस सूत्र का इस्तेमाल करके हम लोग क्या कर पाए, कैलकुलेशन कर पाए। तो इस चीज को आप लोगों को अच्छे से समझना है, ठीक है, नहीं समझ में आएगा तो आप लोगों को बिल्कुल दोबारा देख लेना चाहिए, ठीक है। ये आप लोगों को याद रखना है, ये याद रखना है रिलेशन। जैसे कि इसके पहले जब हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र के बारे में पढ़ा था तो वहां पर आप लोगों को ये रिलेशन मिल रहा था, है ना। और यहाँ पर क्या है, दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यहाँ पर दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, और यहीं से हम लोगों को इनका रिलेशन भी मिल जाता है। इन दोनों के बीच के रिलेशन की बात हम लोग आ, आगे के चैप्टर्स में करेंगे, ठीक है, आगे आगे के टॉपिक्स में पढ़ेंगे, पर उससे पहले हम लोग क्विकली यहाँ पर देख लेते हैं बिंदु आवेश के कारण विभव के बारे में, ठीक है, बिंदु आवेश के कारण विभव। तो आ, बहुत ईजी है, एकदम क्विक हम लोगों को इसको देखना है, क्विक देखना है, ठीक। तो आप लोगों ने आ, इसके पहले वाले चैप्टर में जब विद्युत क्षेत्र के बारे में पढ़ा होगा तो वहां पर आप लोगों ने देखा होगा कि यहाँ पर आप लोगों ने एक धनात्मक आवेश लिया था, ठीक है। फिर आप लोग क्या कर रहे थे, अनंत से, यहाँ पर अनंत से क्या कर रहे थे, किसी परीक्षण आवेश को, परीक्षण आवेश क्यू नॉट का मतलब हमेशा परीक्षण आवेश है, हर बार मैं पूरा एक्सप्लेन करके नहीं लिखूंगी, ठीक है। इसको क्या कर रहे थे, यहाँ पर इसके पी बिंदु पर लेकर आ रहे थे। ये पी बिंदु जो थी वो क्या थी, इस धनात्मक आवेश से आर दूरी पर थी, ठीक है, धनात्मक आवेश से आर दूरी पर थी, ठीक है। तो यहाँ पर जब ये धनात्मक आवेश से आर दूरी पर थी तो पहले मान लो कि यहाँ पर अनंत से जब हम लोग इसको लेकर के आ रहे थे तो पहले से मान लो कि हम लोग इसको स्मॉल दूरी पर लेके आए होंगे। फिर इसी तरीके से बहुत सारी स्मॉल दूरी जो है हम लोगों ने तय करी होगी और बहुत सारी स्मॉल दूरियां तय करने के बाद हम लोग कहाँ पर आए होंगे, यहाँ पर इस पी बिंदु पर हम लोग आए होंगे, ठीक है, इस पी बिंदु पर हम लोग आए होंगे, जो कि किससे है, इस धनात्मक आवेश से कहाँ पर है, आर दूरी पर स्थित है, धनात्मक आवेश से आर दूरी पर स्थित है। तो इससे पहले आ, मतलब कि इससे पहले ये भी समझ लो कि ये जो परीक्षण आवेश है ये भी क्या है, धनात्मक ही है, ठीक है। अब जब ये धनात्मक परीक्षण आवेश है, ठीक है, सो यहाँ पर ये जो बल की दिशा होगी, पहले भी आप लोगों ने पढ़ा था, बल की दिशा और विद्युत क्षेत्र की दिशा एक समान होती है, और बल की दिशा अगर ये दोनों क्या है, धनात्मक आवेश है, ठीक है, तो धनात्मक आवेश के कारण क्या होगा, यहाँ पर प्रतिकर्षण होगा, और अगर प्रतिकर्षण होगा तो इन दोनों इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश दूर की तरफ होगी, इन दोनों इन दोनों बिंदु आवेशों को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश दूर की तरफ होगी, और इधर ही आप लोगों की क्या होगी, विद्युत क्षेत्र की दिशा होगी, क्योंकि F बराबर क्यू ई, ठीक है, F बराबर क्यू ई। अब यहां पर जो आप लोगों का कार्य है, ठीक है, कार्य है वो क्या करना पड़ रहा है, कार्य ये मतलब आप लोग अनंत से इस पी बिंदु पर लेकर आ रहे हो, ठीक है, तो ये जो बल की दिशा है, ठीक है, तो बल के विपरीत आप लोग लेकर के आ रहे हो, तो ये समझ जाओ कि यहाँ पर जो कार्य है वो क्या हो जाएगा, ऋणात्मक कार्य हो जाएगा, क्योंकि बल के विपरीत आप लोगों को कार्य करना पड़ रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर संरक्षी बल ही है, ठीक है, तो यहाँ पर जो कार्य है ये आप लोगों का जो है क्या हो जाएगा, कार्य जो है ऋणात्मक हो जाएगा, संरक्षी हो जाएगा। ये ऋणात्मक चिन्ह क्यों आया ये आप लोगों को समझ में आना चाहिए, क्योंकि हम लोग जो बल लग रहा है यहाँ पर, है ना, जो एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है, बाह्य बल लग रहा है, उसके विपरीत दिशा में कार्य कर रहे हैं, इसलिए हमारा कार्य यहाँ पर क्या हो गया, ऋणात्मक हो गया, ठीक। अब ऋणात्मक हो गया। अब जैसे कि हम लोग यहाँ पर अनंत से लेकर के आए तो यहाँ पर विभव अनंत वी इनफाइनाइट और यहाँ पे विभव क्या होगा, वीपी, तो ये आप लोगों का इनके बीच का जो विभवांतर होगा, जो अभी अभी हम लोगों ने विभवांतर के बारे में पढ़ा है, वो क्या हो जाएगा, वी अनंत माइनस क्या हो जाएगा, वीपी हो जाएगा, ठीक है, वी अनंत माइनस क्या हो जाएगा, वीपी हो जाएगा। अब आप लोगों को पता है कि आ, यहाँ पर आ, कार्य हो रहा है, ठीक है, तो कार्य हो रहा है मतलब यहाँ पर आ, ऊर्जा के में अंतर भी होगा। तो मान लो कि यहाँ पर इस बिंदु पर इसकी स्थितिज ऊर्जा क्या थी, वी इनफाइनाइट थी, तो यहाँ पर इस बिंदु पर इसकी स्थितिज ऊर्जा क्या हो जाएगी, यू है ये, वीपी हो जाएगी, ठीक है। तो ये जो कार्य होगा, ये जो कार्य होगा इसके विपरीत, बल के विपरीत जो कार्य होगा, ये यू इनफाइनाइट से लेकर के यूपी, तो मतलब कि इस स्थितिज ऊर्जा का अंतर भी होगा, ठीक है, इस स्थितिज ऊर्जा के अंतर को हम लोग डेल्टा यू से भी प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों को फाइनली क्या प्राप्त होता है, डेल्टा यू बराबर इस आ, कार्य के, मतलब ये डेल्टा यू मतलब ये स्थितिज ऊर्जा जो है ये किस किए गए कार्य के बराबर होगा, ठीक है, ये भी हम लोगों को प्राप्त होता है। अब इस चीज का इस्तेमाल हम लोग यहाँ पर विभव निकालने के लिए करेंगे। तो यहाँ पर जैसे ये कार्य, संरक्षी कार्य जो है वो इनफाइनाइट से लेकर के क्या है, पी बिंदु तक के लेकर आने के लिए कार्य किया जा रहा था, और किस आवेश को, परीक्षण आवेश को, तो इसलिए मैंने यहाँ पर क्यू नॉट लिख दिया। इसको मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, इसको मैं कैसे लिख सकती हूँ, ये जो है संरक्षी, जिसको हम लोग कंजर्वेटिव बोलते हैं, ठीक है, संरक्षी कंजर्वेटिव। और वैसे आ, मतलब डेरिवेशन हम लोगों ने पहले ही कर रखा है, W का मान हम लोगों ने पहले ही निकाल लिया था, यहाँ पर हम लोगों ने निकाल लिया है। आ, क्या करके निकाला है यहाँ पर हम लोगों ने, यहाँ पर हम लोगों ने समाकलन करके यहाँ पर मान निकाला है, ठीक है, ये ये हम लोगों ने पहले ही निकाल लिया था, ठीक है। तो A से B के जगह हम लोग इनफाइनाइट टू P रखेंगे, डायरेक्टली मैं यहाँ पर लिख दे रही हूँ डायरेक्टली, ठीक। ये क्या हो जाएगा यहाँ पर, कार्य क्या हो जाएगा, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट के एक बटे आर माइनस एक बटे इनफाइनाइट, ठीक है, बटे में क्या हो जाएगा क्यू नॉट, और यहां पर क्या आएगा क्यू और क्यू नॉट आएगा, क्योंकि यहां पर जो बल लगेगा, यहां पर किसके किसके बीच में बल लग रहा है, क्यू और क्यू नॉट के बीच में बल लग रहा है, स्थिर विद्युत बल जो है वो इन दोनों के बीच में लग रहा है, ठीक है। अब ये वाला हिस्सा तो हमारा क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। अब यहां से हम लोगों का क्यू नॉट और क्यू नॉट कैंसिल हो जाएगा, और फाइनली फिर हम लोगों को यहाँ पे क्या प्राप्त हो जाएगा, बिंदु आवेश के कारण विभव क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर, ठीक है। तो ये हम लोगों को विभव प्राप्त हो गया एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर, और अगर परावैद्युतांक है तो के, ठीक है। तो एक बिंदु आवेश के लिए विद्युत विभव इस तरीके से हम लोगों को प्राप्त हुआ। वैसे मैंने आप लोगों को एक बार, दो बार, तीन बार करके समझा दिया है, ठीक है। अगर हम लोगों के पास बहुत सारे आवेश है तो किसी एक बिंदु आवेश पर उस बहुत सारे आवेश के कारण विभव कैसे निकालना होगा, इसका कैलकुलेशन आज हम लोग सीखेंगे। समविभव पृष्ठ के बारे में पढ़ेंगे। तो जैसे आप लोगों ने बल रेखाएं, विद्युत क्षेत्र रेखाओं के बारे में पढ़ा था जब पहला अध्याय पढ़ा था, तो उसी तरीके से आप जो है आज जो है एक समान विभव का जो पृष्ठ बनता है उसके बारे में आज पढ़ोगे। तो सिमिलर है टॉपिक, उससे रिलेट करके बिल्कुल आज की क्लास में मैं आप लोगों को सिखाने वाली हूँ, ठीक है। सो अभी तक हम लोगों ने पहला और दूसरा अध्याय मिला के दो मेन भौतिक राशियों के बारे में पढ़ा, एक विद्युत क्षेत्र और एक विद्युत विभव, ठीक है। सो आज हम इस विद्युत क्षेत्र और विद्युत विभव में संबंध, मतलब इनके बीच का रिलेशन क्या होता है, ये भी आज हम लोग समझने वाले हैं, ठीक है। एंड विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव, तो गाइज ये टॉपिक याद कर लो, बहुत सारे जो चैप्टर टू के टॉपिक्स हैं बहुत सिमिलर है विद्युत क्षेत्र के टॉपिक से, इसलिए मैं इसको थोड़ा फास्ट जो है कवर करने वाली हूँ। आप लोगों का पूरा फोकस क्लास में होना चाहिए, ध्यान से सुनते रहना है। अक्षीय और निरक्षीय स्थिति आप लोगों ने विद्युत क्षेत्र के कारण पढ़ाई है, सिमिलर काइंड ऑफ सॉल्यूशन आप लोगों को विद्युत विभव के लिए भी मिलेगा, एक उसी के जैसा लगभग, ठीक है। सो यहाँ पे हम लोग देखेंगे अक्षीय और निरक्षीय स्थिति में, और एक जनरल पॉइंट का भी केस होता है, तो जनरल पॉइंट का केस भी मैं आप लोगों को बता दूंगी, ताकि वो आप लोग जब आ, अगर आप लोगों को क्वेश्चन घुमा के दिया, ठीक है, अगर आप लोगों को क्वेश्चन घुमा के दिया तो वहां पे आप लोग जो है उस चीज को सॉल्व कर पाओ, ठीक है। तो आवेशों के निकाय के कारण विद्युत विभव हम लोग जो है स्टार्ट करते हैं, विद्युत विभव, ठीक है। तो सबसे पहले आ, थोड़ा सा आ, बात पिछले क्लास से हम इसको कंटिन्यू करेंगे, पिछले क्लास से कंटिन्यू करेंगे। तो भाई पिछली क्लास में एक बिंदु आवेश था, इस बिंदु आवेश के पास हम लोग क्या कर रहे थे, अनंत से, यहाँ पर कोई अनंत क्षेत्र है, इस अनंत से हम लोग किसी परीक्षण आवेश को क्या कर रहे थे, यहाँ पर इस क्यू आवेश से जो है आर दूरी पर इस पी बिंदु पर क्या कर रहे थे, लेकर के आ रहे थे, किसको, इस परीक्षण आवेश मतलब कि टेस्ट चार्ज को लेकर के आ रहे थे। और उसके बाद हम लोग क्या कर रहे थे, इसके क्षेत्र में लेकर के आ रहे हैं, इस प्लस क्यू आवेश के क्षेत्र में लेकर के आ रहे हैं, और इस पी बिंदु पर विभव हम कैलकुलेट कर रहे थे। तो जब हम लोग पी बिंदु पर विभव कैलकुलेट कर रहे थे तो हम लोगों को विभव का मान निकल के आ रहा था एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर. क्या आ रहा था हम लोगों को, क्यू बटे आर. ये हम लोगों को विभव का मान आ रहा था। कब ये विभव का मान हमको कब आ रहा था, पी बिंदु पर विभव का मान आ रहा था जब हम लोग अनंत से किसी एक बिंदु आवेश को जो है क्यू आवेश के पास लेकर के आ रहे थे तब, ठीक है। अब हमको क्या पढ़ना है, अब हमको पढ़ना है अगर बहुत सारे आवेश रहे तो, जैसे कि यहाँ पर जैसे ये एक आवेश है तो मैं मान लेती हूँ कि ये हमारा क्या है, इसको मैं आ, इसको मान लेती हूँ कि ये जो है वो Q1 आवेश है, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे हमारे पास मान लो कि Q2 और इसी तरीके से ये क्या हो गया Q3, या फिर ये जो है n नंबर ऑफ आवेश, बहुत सारे आवेश रहे, मान लो कि ये आवेश कौन सा है Qn, मतलब कि n नंबर ऑफ आवेश है, बहुत सारे आवेश है। तो इन बहुत सारे आवेशों के कारण, इन बहुत सारे आवेशों के कारण इस P बिंदु पर, ये जो हमारा P बिंदु है, ठीक है, ये P बिंदु, इस P बिंदु पर हम लोगों को विभव अगर ज्ञात करना है, ठीक है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, बिल्कुल अध्यारोपण का सिद्धांत, जैसे कि हम लोगों ने अध्याय वन में, अध्याय एक में हम लोगों ने स्थिर विद्युत स्थिर विद्युत बल और विद्युत क्षेत्र पे हम लोगों ने अध्यारोपण का सिद्धांत लगाया था, जब हम लोगों को आवेशों के निकाय के कारण विद्युत बल और विद्युत क्षेत्र की गणना करनी थी। उसी तरीके से यहाँ पर भी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर भी हम लोग अध्यारोपण का सिद्धांत ही लगाएंगे, परंतु अध्यारोपण का सिद्धांत में मतलब कि यहाँ पर लगाना जो है काफी ज्यादा सरल हो जाएगा। अध्यारोपण का सिद्धांत यहाँ पर लगाना सरल हो जाएगा। क्यों सरल हो जाएगा? क्योंकि हम लोगों ने क्या पढ़ा है कि जो हमारा विभव है वो कैसी राशि है, अदिश राशि है, ठीक है। तो जब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर बहुल आवेशों के कारण, बहुत सारे आवेशों के कारण जब हम लोग यहाँ पर विद्युत विभव निकालेंगे तो अदिश राशि होने के कारण यहाँ पर हमारा जो कैलकुलेशन है वो क्या हो जाएगा, बहुत ही ईजी हो जाएगा। होता क्या है, अध्यारोपण के सिद्धांत के अनुसार बहुत सारे आवेशों के कारण इस पी बिंदु पर जो लगने वाला विभव है, इस हर एक बिंदु आवेश के कारण, इस हर एक बिंदु आवेश के कारण जो विभव है उसको अगर हम लोग क्या करेंगे, अदिश रूप में जोड़ देंगे, अदिश रूप में क्या करेंगे हम लोग, जोड़ देंगे, तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, इस पी बिंदु पर कुल विभव मिल जाएगा। इस पी बिंदु पर क्या मिल जाएगा हम लोगों को, कुल विभव। ये लो, ये क्या मिल गया, इस पी बिंदु पर हम लोगों को कुल विभव मिल गया, ठीक है। तो ये विभव हम लोगों को कैसे मिला, हर एक बिंदु आवेश के कारण हम लोगों को विभव निकालना पड़ेगा। जैसे कि ये Q1 आवेश के कारण इस पी बिंदु पर विभव V1, Q2 आवेश के कारण इस P बिंदु पर विभव जो होगा क्या होगा V2, और Q3 आवेश के कारण इस P बिंदु पर जो विभव होगा वो क्या होगा V3, और इस Qn आवेश के कारण इस P बिंदु पर जो विभव होगा वो क्या होगा Vn होगा। और सारे आवेशों को मिला करके अगर हम लोगों को इस P बिंदु पर कुल आ, कुल विभव निकालना है तो हम सबका क्या करेंगे, सबका हम लोग अदिश योग कर देंगे, ठीक है। इसलिए क्या हो जाता है, अदिश योग करना सरल हो जाता है, क्योंकि ये क्या होता है, सिंपल एक बीजगणितीय योग होता है। क्या होता है, सिंपल एक बीजगणितीय योग होता है, ठीक है। अब हम लोगों को ये V1 और V2 और V3 निकालने के लिए किसकी जरूरत पड़ेगी, यहाँ पर जरूरत किसकी पड़ेगी हम लोगों को, यहाँ पर दूरी की जरूरत पड़ेगी, ठीक है, दूरी की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर देखो आवेश और दूरी दो चीजों के समानुपाती है, पिछली क्लासेस में मैंने आप लोगों को बता दिया था। तो यहाँ पर जो Q1 आवेश है, तो मान लो कि इसकी वजह से हम लोग क्या करते हैं, R1 दूरी लेते हैं, यहाँ पर Q2 आवेश की वजह से यहाँ पे क्या करते हैं, R2 दूरी लेते हैं, यहाँ Q3 आवेश की वजह से यहाँ पे क्या करते हैं, R3 दूरी लेते हैं, और इस Qn से इस P बिंदु की जो दूरी है वो क्या लेते हैं, आर एन लेते हैं। तो समझ में आ गया, P बिंदु से सारे बिंदु आवेशों की दूरी मैंने यहाँ पर मेंशन कर दी है। अब इन दूरियों का इस्तेमाल करके हम लोग क्या निकाल सकते हैं, V1, V2, V3 और जितनी भी संख्या में हमारे पास बिंदु आवेश है उन सभी के कारण विभव निकाल करके उनको क्या करेंगे, एक साथ जोड़ देंगे, अदिश योग कर देंगे। सबको जोड़ने से हम लोगों को P बिंदु पर कुल विभव जो है बहुत सारे आवेशों के निकाय के कारण कुल विभव जो है प्राप्त हो जाएगा। चलो कर लो, फटाफट से करो, सबको पता है ना, ऑलरेडी हम लोगों ने विद्युत बल और विद्युत क्षेत्र के लिए कर रखा है। जल्दी से लिखते जाओ। V1 के कारण क्या हो जाएगा, V1 के कारण एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट Q1 बटे आर वन, ठीक है। उसके बाद V2 क्या हो जाएगा, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट Q2 बटे are to. We three क्या हो जाएगा, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू थ्री बटे आर थ्री। और इसी तरीके से हम लोग क्या लिख सकते हैं, सिमिलरली, सिमिलरली हम लोग यहाँ पर क्यू एन भी लिख सकते हैं, सॉरी वी एन भी लिख सकते हैं। वी एन बराबर एक बटे चार pi epsilon naught Q N बटे आर एन। ठीक है, हम लोगों को करना क्या है, इन सारे हर एक बिंदु आवेश के कारण जो हमको विभव प्राप्त हुआ है इनका अदिश योग करना है। तो हम लोगों को ये क्या मिल जाएगा, पी बिंदु पर कुल विभव मिल जाएगा। तो इनका जल्दी से हम लोग फटाफट से क्या कर देते हैं, अदिश योग कर देते हैं। तो ये हम लोगों को पी बिंदु पर विभव मिलेगा। जल्दी से जोड़ लो, एक बटे चार pi epsilon naught Q one बटे आर वन प्लस एक बटे चार pi epsilon naught Q two बटे R two plus dash dash क्या हो जाएगा, प्लस एक बटे चार pi epsilon naught Q N बटे आर एन। ठीक है, ये हो गया। अब हम लोगों को क्या करना है, अब ऑब्वियस ही बात है कि एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्या हो रहा है, यहाँ पे कॉमन निकल रहा है और यहाँ पे क्या आ रहा है ब्रैकेट के अंदर क्यू वन बटे R one plus Q two बटे R two plus dash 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 plus Q N बटे आर एन। एकदम ईजी है गाइस, कुछ भी नहीं रखा है, है ना, बहुत इजी है, इसीलिए बहुत फास्ट और क्विकली समझा रही हूँ। क्या करना है, इनका समेशन कर देना है। जब भी हम लोग समेशन करते हैं तो कैसे करते हैं, आप लोगों को मैंने स्थिर विद्युत बल और विद्युत क्षेत्र के लिए ऑलरेडी बताया। चलो फटाफट से कमेंट करके बताओ मेरे को क्या होगा। समेशन अगर लगाएंगे, समेशन करेंगे, सम चिन्ह लगाएंगे तो सम चिन्ह कैसे लगता है, ऐसा लगता है सम चिन्ह। अगर इस तरीके से सम चिन्ह लगा करके मैं इसको जो है शॉर्ट में लिखूँ तो कैसे लिख सकते हैं हम लोग इसको, फटाफट से जल्दी से कॉपी में लिख करके बताओ मुझे जल्दी से। एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, ये क्या हो जाएगा आप लोगों का समेशन ऑफ, समेशन ऑफ यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं I equals to one to N, और ये हो जाएगा आप लोगों का क्या, क्यू आई बटे आर आई। ठीक है, अब यहाँ पे I equals to one to N क्यों हुआ, क्यों हुआ, क्योंकि हम लोगों के पास एक से लेकर के एन संख्या तक के आवेश और उन और आवेश और पी बिंदु से सारे बिंदु आवेशों के बीच की दूरियां यहाँ पे वन से लेकर के एन तक के नंबर्स में लिखी हुई हैं। तो हम लोग उनको समेशन ऑफ सम के रूप में अगर हम लोग लिखना चाहें तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, समेशन के रूप में लिख सकते हैं। आई बराबर समेशन ऑफ आई बराबर one to N Q I बटे आर आई। इस तरीके से हम लोगों ने स्थिर विद्युत विभव विद्युत क्षेत्र के लिए भी लिखा था। अब हम लोगों ने आवेशों के निकाय के कारण विद्युत विभव पी बिंदु पर यहाँ पर निकाल लिया है, बिल्कुल बॉक्स बना के लिख लो। यही आप लोगों का क्या है, आवेशों के निकाय के कारण आप लोगों का विद्युत विभव है। ठीक है, सो हम लोगों ने यहाँ पर इस पी बिंदु पर विभव जो है वो ज्ञात कर लिया। ठीक है, बस इतना ही है। जल्दी से फटाफट से नोट कर लो, मैं साइड हो जाती हूँ, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। ओके, सो चलो देन नेक्स्ट टॉपिक में हम आ जाते हैं। क्या हमारा नेक्स्ट टॉपिक, समविभव पृष्ठ। क्या है हमारा नेक्स्ट टॉपिक, समविभव पृष्ठ।
हम्म तो भाई समविभव पृष्ठ क्या समझ पा रहे हो आप लोग, इन शब्द, इस शब्द के मतलब से क्या समझ पा रहे हो? विभव सम मतलब कि समान, मतलब इसका क्या हुआ, एक समान विभव पूरे पृष्ठ पर, मतलब कि पूरी सतह पर अगर आप लोगों का क्या रहा, मान लो कि जैसे कि आप लोगों की ये कोई सतह है, इस पूरी सतह पर एक समान विभव अगर हुआ, क्या हुआ, एक समान विभव, तो ये पृष्ठ आप लोगों का क्या कहलाएगा, समविभव पृष्ठ कहलाएगा। क्या कहलाएगा, समविभव पृष्ठ। और समविभव पृष्ठ मतलब कि क्या होता है ये तो मैं, बहुत सिंपल है, इजी है, इससे आप लोगों को बहुत ज्यादा नहीं, एक नंबर का थ्योरेटिकल क्वेश्चन आएगा और कुछ भी नहीं, इसमें कुछ भी न्यूमेरिकल नहीं है, कॉन्सेप्ट है, बिल्कुल पांच मिनट से पांच से सात मिनट में हम लोग इसको कवर कर लेंगे, ठीक है। समविभव पृष्ठ एक समान सतह होनी चाहिए, एक समान विभव होना चाहिए। इसका मतलब क्या हो गया, एक समान विभव का मतलब क्या हो गया कि इस पूरी सतह पर एक समान विभव का मतलब यह है कि मान लो कि ये आप लोगों का पहला बिंदु है, ये आप लोगों का मान लो क्या है, दूसरा बिंदु है, ठीक है। समान विभव का मतलब ये है कि इस सतह पर समान विभव का मतलब ये है कि इस पहले बिंदु पर और इस दोन-, दूसरे बिंदु पर दोनों जगह क्या होगा, विभव का मान जो है वो एक समान होगा। मतलब कि यहाँ पर भी विभव अगर पहले बिंदु पर V है तो यहाँ पर भी क्या होगा, V होगा। इसका मतलब क्या होगा, V1 one minus V two बराबर क्या होगा, शून्य। मतलब कि एक समान विभव होने के कारण इस सतह पर, इस पूरी सतह पर हर बिंदु पर एक समान विभव होने के कारण यहाँ पर इस सतह पर जो विभवांतर है, क्या है, जो विभवांतर है वो क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक है। अब ये पृष्ठ जो है वो क्या, कैसा पृष्ठ होता है, ये पृष्ठ जो होता है वो बिल्कुल काल्पनिक होता है। और ये काल्पनिक पृष्ठ हम लोगों को कैसे मिलता है, कैसे मिलता है, कौन बताएगा काल्पनिक पृष्ठ हम लोगों को कैसे मिल पाएगा, जल्दी से क्विकली कमेंट करके बताओ। तो भाई इसके पहले हम लोगों ने ये इस तरीके से काल्पनिक रेखाएं देखी थी, जिसके लिए हम लोगों ने क्या लिया था, एक धन आवेश लिया था। बिल्कुल इस तरीके से धन आवेश से बल रेखाएं जो थी इस तरीके से निकलती थी। इस धन आवेश से लंबवत बाहर की ओर जो है हम लोगों की विद्युत बल रेखाएं जो है वो बाहर की ओर लंबवत निकलती थी, ठीक है। विद्युत बल रेखाएं बाहर की ओर लंबवत, और ऋण आवेश है तो क्या होता था, अंदर की ओर जाती थी। कहाँ जाती थी, अंदर की ओर जाती थी, ठीक। अब हो क्या रहा है कि जब हम लोगों को इस बिंदु आवेश के कारण एक समान पृष्ठ मतलब समविभव पृष्ठ अगर निकालना है तो वो हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। तो वहां पे आप लोगों को ध्यान से देखना है कि ये जो बल रेखाएं हैं ना, इनके लंबवत, इनके लंबवत एक लाइंस होंगी, ठीक है। इनके लंबवत एक लाइंस होंगी। जब इन सारी लाइंस को हम लोग मिला देंगे तो वो इस तरीके से जो है शेप में आ जाएंगी, ठीक है। ये क्या है, बिल्कुल इस बल रेखाओं की या फिर विद्युत क्षेत्र रेखाओं के लंबवत है, ठीक है। तो इस तरीके से जब ये बल रेखाओं के लंबवत जब हम लोग क्या करते हैं, इन लाइंस को जो है इस तरीके से मिला देते हैं, तो एक बिंदु आवेश के कारण जो है ये हम लोगों को क्या मिलता है, समविभव रेखाएं मिलती हैं। ये क्या मिलती है, समविभव रेखाएं, जिसको हम लोग जो है अंग्रेजी में इक्विपोटेंशियल लाइंस कहते हैं। क्या कहते हैं? इक्विपोटेंशियल लाइंस। तो ये जो हमारा पृष्ठ है वो क्या कहलाता है? इक्विपोटेंशियल सरफेस कहलाता है, ठीक है। तो ये इक्विपोटेंशियल लाइंस मतलब कि समविभव रेखाओं, समविभव रेखाओं के कारण आप लोगों को यहाँ पर क्या प्राप्त होता है, ये जो पृष्ठ बनता है ये काल्पनिक पृष्ठ है, ठीक है। ये क्या है? काल्पनिक पृष्ठ है और ये काल्पनिक पृष्ठ ही आप लोगों का क्या कहलाता है? समविभव पृष्ठ कहलाता है। और इस समविभव पृष्ठ के हर बिंदु पर विभव समान होता है। विभव समान होने के कारण इनके बीच का जो विभवांतर है वो क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा। यही आप लोगों को समविभव पृष्ठ है और कुछ भी नहीं है। एक बिंदु आवेश के कारण हम लोगों ने देखा, उसी तरीके से हम लोग क्या देख सकते हैं, और भी बिंदु आवेशों के कारण यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, एक ऋण आवेश है और एक क्या है, धन आवेश है। जब एक इस तरीके से एक ऋण और एक धन आवेश है, ठीक है, तो उनके लिए बल रेखाएं तो हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ी हुई है, ठीक है। इनके लिए हम लोगों ने क्या पढ़ा है, ये ऋण और ये धन, तो इनके लिए बल रेखाएं क्या होगी, धन से शुरुआत होगी क्या होगी, ऋण पे जाकर के खत्म होगी, है ना, और धनात्मक से बाहर की ओर निकलती हैं और ऋणात्मक में क्या होती है, अंदर की ओर जाती है, इस तरीके से। अब अगर हम लोगों को क्या चाहिए, अगर हमको इनके लिए अगर समविभव पृष्ठ चाहिए या फिर हमको इनके लिए अगर समविभव रेखाएं बनाना है तो कैसे बना हुआ है यहाँ पर, बिल्कुल मतलब कि यहाँ पर जो भी रेखाएं हैं, बल रेखाएं, ठीक है, विद्युत क्षेत्र रेखाएं जो है उनके लंबवत हम लोगों को लाइन खींचना है। क्या करना है, उनके लंबवत हम लोगों को लाइन खींचना है। तो जरूरी नहीं है कि हर बार इनका जो पृष्ठ है वो वृत्तीय हो, ठीक है, जरूरी नहीं है कि ये हर बार वृत्तीय हो, जरूरी ये है कि ये हर बार जो है इन बल रेखाओं के लंबवत हो और इन बल रेखाओं के लंबवत रेखाओं को क्या करते हैं हम लोग, मिला देते हैं, एक दूसरे से मिला देते हैं, तो हम लोगों को समविभव रेखाएं मिल जाती है। ये रेखाएं ही समविभव, काल्पनिक समविभव पृष्ठ का निर्माण करती है, ठीक है, काल्पनिक समविभव पृष्ठ का निर्माण करती है। तो जैसे कि विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को कभी भी नहीं काटती है क्योंकि उनकी प्रतिच्छेदन बिंदु पर सेम विद्युत आ, मतलब कि प्रतिच्छेदन बिंदु पर जो है एक, एक मान जो है पॉसिबल नहीं है। उसी तरीके से ये समविभव रेखाएं जो है, ये जो समविभव रेखाएं हैं ये भी जो है एक दूसरे को कभी नहीं काटती है, ठीक है, ऐसा कभी नहीं होता है क्योंकि उनके प्रतिच्छेदन बिंदु पर दो अलग-अलग रेखाओं का एक मान कभी भी संभव नहीं होता, मतलब कि दो अलग-अलग समविभव पृष्ठ का विभव जो है समान नहीं होगा, ठीक है। इस, इसका मतलब ये दो पृष्ठ है, ये पहला पृष्ठ और दूसरा पृष्ठ, ठीक है। तो पहले पृष्ठ के हर बिंदु पर क्या होगा, पहले पृष्ठ के हर बिंदु पर जो है विभव समान होगा, सब जगह क्या होगा, V1 होगा। परंतु जो दूसरा पृष्ठ है, ठीक है, दूसरा पृष्ठ का जो विभव है वो पहले पृष्ठ के जैसा हो ये संभव नहीं है, इसीलिए ये कभी भी एक दूसरे को नहीं काटती हैं। क्या होती है, कभी भी एक दूसरे को नहीं काटती है, ठीक है। तो जैसे कि हम लोगों ने इसके पहले जब विभवांतर की बात करी थी तो एक ही सतह पर, एक ही पृष्ठ पर जब हम लोगों ने विभवांतर की बात करी थी तो यहाँ पे एक ही पृष्ठ पर किसी दो बिंदु पर हम लोगों के विभवांतर जो है वो शून्य होंगे, क्योंकि यहाँ पर जो वो हमारा विभव होगा वो क्या होगा, V माइनस we बराबर जीरो होगा, इसलिए एक सतह पर विभवांतर शून्य होगा। परंतु हम लोगों को कभी भी अगर किसी दो सतह का विभवांतर निकालना है तो यहाँ पर इनका विभवांतर कभी भी जीरो नहीं होगा। कभी भी इनका जो विभवांतर है V one minus V two वो कभी भी जीरो नहीं होगा, कुछ ना कुछ यहाँ पर विभवांतर आएगा, ठीक है। लेट से यहाँ पर विभवांतर आएगा क्या, V one minus V two बराबर डेल्टा वी, मतलब कुछ तो स्मॉल चेंज होगा उसमें, स्लाइटली चेंज होगा, थोड़ा सा चेंज होगा, पर कुछ ना कुछ फर्क होगा। एक मान, एक जैसा मान दो अलग अलग सतह का नहीं हो सकता, एक खुद के सतह का हर बिंदु पर मान एक जैसा होगा, ठीक है। तो दो अलग अलग बातें कही है, तो ध्यान से आपको समझना है। और हर बार यहाँ पर वृत्त प्राप्त हो ये जरूरी बिल्कुल भी नहीं है, इनका शेप जो है वो बिल्कुल बदल सकता है, ठीक है। क्योंकि हम लोगों को यहाँ पर जरूरी क्या है, जरूरी ये है कि जो हम लोग बल रेखाएं यहाँ पर बना रहे हैं उसके लंबवत होनी चाहिए समविभव रेखाओं, रे, रेखाएं जो है वो किसके लंबवत होनी चाहिए, इन बल रेखाओं के लंबवत होनी चाहिए। इसका मतलब आपका जो समविभव पृष्ठ भी होगा, काल्पनिक पृष्ठ भी होगा, वो क्या होगा, काल्पनिक पृष्ठ आप लोगों का ये बल रेखाओं के लंबवत होगा, ठीक है। कैसा होगा ये, बल रेखाओं के लंबवत होगा ये काल्पनिक पृष्ठ। क्लियर है? इतना ही इंपॉर्टेंट बात है और कुछ भी नहीं है, बस इतना ही है। सबसे पहले मैंने आप लोगों को एक बिंदु आवेश के लिए बना के बता दिया और यहाँ पे आप लोगों को दो, दो समान परिमाण के विपरीत आवेशों के लिए यहाँ पर बना हुआ दिखाया गया है और ये दो समान परमा-, प्रमाण के, प-, परिमाण के समान आवेश, मतलब कि दोनों ही क्या है, दोनों ही माइनस और माइनस आवेश है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होती है, यहाँ पे प्रतिकर्षण की घटना होती है। तो जब भी प्रतिकर्षण होता है तो यहाँ पे आप लोगों को पता है कि बीच में एक उदासीन बिंदु बन जाता है और इस तरीके से एक दूसरे से क्या होती है, ये दूर हटने लगती है, दूर हटने का प्रयास करती है, दूर हटने लगती है। इनके लिए, इनके लिए जब हम लोगों को यहाँ पर समविभव पृष्ठ यानी कि समविभव रेखाओं को मिलाने से ही हम लोगों को क्या मिलता है, समविभव पृष्ठ बनता है, ठीक है। तो इनका जो शेप है वो बिल्कुल भी वृत्त के जैसा ना होकर कुछ अलग ही है, क्योंकि, अ, पृष्ठ जो है बल रेखाओं के लंबवत होनी चाहिए और यहाँ से क्या है, दूर हटने का प्रयास करिए, शेप भी एकदम अलग सा रहा है, अलग सा मिल रहा है। ध्यान बस इतना ही रखना है कि रेखाओं के लंबवत होना चाहिए पृष्ठ, ठीक है। जो हम लोगों ने अभी ऋण और धन देखा, ठीक है, ऋण और धन दो हम लोगों ने समान परिमाण के विपरीत आवेश देखे। रियल में जब इनका मेजरमेंट करके लिया जाता है, ठीक है, तो वो ऐसा कुछ इमेज बनता है। ये जो, अ, लाइंस बनी हुई हैं ये क्या है, समविभव रेखाएं हैं और ये जो समविभव रेखाएं एक काल्पनिक पृष्ठ का निर्माण कर रही हैं वो क्या है, समविभव पृष्ठ है, ठीक है। क्या है, समविभव पृष्ठ है, ठीक है। इसी तरीके से हम लोगों ने, आ, मतलब कि, आ, इसके पहले क्या पढ़ा था, मतलब कि दो सब प्लेट्स को अगर इस तरीके से एक दूसरे के सामने जो है समानांतर रख दिया जाए, ठीक है, और एक प्लेट को यहाँ, एक प्लेट को यहाँ पे धन आवेशित किया जाए और दूसरे प्लेट को यहाँ पे क्या किया जाए, ऋण आवेशित किया जाए, ठीक है। तो इसके एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक के हम लोग अगर किसी बिंदु आवेश को क्या करते हैं, लेकर के जाते हैं, ठीक है, तो इसके लिए जो हमको विभव प्राप्त होता है, लेकर के जाते हैं तो इसके लिए जो किया गया एकांक आवेश को लेकर के जाने के लिए जो किया गया कार्य है वही क्या होता है आप लोगों का विद्युत विभव के बराबर होता है, ठीक है। W बटे वी बराबर आप लोगों को क्या मिलता है यहाँ पे, W बटे क्यू। इस तरीके से हम लोगों ने पढ़ा। अब इसको हम लोग समविभव पृष्ठ में कैसे रिलेट कर रहे हैं, तो भाई समविभव पृष्ठ में हम लोग ऐसे रिलेट कर रहे हैं, जब इसको ले जाने के लिए किया गया कार्य हम लोगों को करना पड़ता है वही आप लोगों का जो है यहाँ पर एकांक आवेश को ले जाने के लिए जो कार्य करे हैं वो विद्युत विभव कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके पहले प्लेट पर इसका विभव मान लो V1 है, इसका क्या है V2 है, ठीक है। तो इनके बीच में क्या होगा, विद्युत क्षेत्र भी होगा। तो विद्युत बल रेखाओं के बारे में हम लोगों ने पिछले चैप्टर में पढ़ लिया था कि इस तरीके से उच्च विभव से क्या हो जाती है, निम्न विभव की तरफ जाती है, उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ जाती है, ठीक है। और इनके बीच का जो विभवांतर है वो क्या होगा, जैसे कि इसका विभव V1, इसका V2, तो इसका विभवांतर क्या हो जाएगा, V1 माइनस we हो जाएगा, इसका विभवांतर V1 माइनस we बराबर V, ठीक है। V1 माइनस we बराबर V, जो किया गया कार्य V जो निकालेंगे वो विभवांतर ही होगा, ठीक है, यहाँ पे विभवांतर ही होगा। अब हम लोगों ने अभी अभी समविभव पृष्ठ के बारे में पढ़ा है, ठीक है। तो जब समविभव पृष्ठ का कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पढ़ा तो सबसे इंपॉर्टेंट बात हम लोगों ने क्या सीखी कि जो समविभव रेखाएं होंगी, समविभव रेखाएं होंगी वो क्या होंगी, विद्युत बल रेखाओं के अभिलंबवत होंगी, मतलब कि 90 डिग्री के कोण पर होंगी। तो यहाँ पर इस तरह से दो समानांतर एक समान आवेशित प्लेट्स के बीच में जो विभवांतर विद्युत क्षेत्र हम लोगों ने देखा, उसके लिए अगर हम लोग समविभव रेखाएं खींचे तो इस तरीके से वो लंबी लंबी खींचे जाएगी। ये क्या है आप लोगों के विद्युत बल रेखाओं के लंबवत है, ठीक है। तो ये सारे कॉन्सेप्ट आप लोग न्यूमेरिकल्स जब सॉल्व करोगे तो मे भी हो सकता है कि आप लोगों को काम आए, तो बिल्कुल इन कॉन्सेप्ट को याद रखना, ठीक है। और ये यहाँ पर जो इन एक ए बिंदु से बी बिंदु तक ले जाने के लिए जो किया गया कार्य है वही क्या है आप लोगों का यहाँ पर विभवांतर है, ठीक है। तो ये तो हो गया आप लोगों का समविभव पृष्ठ। तो बिल्कुल यहाँ पर परिभाषा में वही लिखा है जो मैंने आप लोगों को बताया है, जो काल्पनिक पृष्ठ होता है वही क्या कहलाता है, सम, समान विभव के बिंदुओं को मिलाने वाला जो क्या है काल्पनिक पृष्ठ होता है वही आप लोगों का समविभव पृष्ठ कहलाता है। दूसरे शब्दों में भी लिखा है वही सेम चीज है, जैसे जो भी मैंने आप लोगों को समझाया है कि सभी बिंदुओं पर क्या होते हैं, विभव जो है वो समान होते हैं, तो वो क्या कहलाता है, समविभव पृष्ठ कहलाता है, है ना। और समविभव पृष्ठ के बारे में वो जो भी सारी चीजें मैंने आप लोगों को बताई कि इसका विभवांतर जो है क्या होता है, शून्य होता है, ठीक है। और किसी एक पृष्ठ पर, यहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया ना कि क्या करना चाहिए, क्या करते हैं, किसी एक पृष्ठ पर, किसी एक पृष्ठ पर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक अगर हम लोग लेके जाते हैं तो इसका विभवांतर शून्य होता है, पर दो अलग अलग सतह पर हम लोग लेकर के जाएंगे तो क्या होगा, इनका विभवांतर शून्य नहीं होगा, ठीक है। विभवांतर शून्य होगा मतलब कि कार्य शून्य होगा, और विभवांतर शून्य नहीं होगा वाला जो केस मैंने बताया, इसका मतलब क्या होगा, वहां पर कार्य शून्य नहीं होगा। तो बिल्कुल आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बिल्कुल आप लोग आ, मतलब पढ़ सकते हो इसको, सारा कुछ मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिया है। समविभव पृष्ठ के गुण भी सारा चीज मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिया है, तो प्लीज आप लोग फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बिल्कुल सारा कुछ समझा दिया है मैंने, ठीक है। सो ये आप लोगों को जो है एक से लेकर के छह गुणों तक का आप लोगों को स्क्रीनशॉट ले लेना चाहिए, ठीक है। क्विकली हम आगे बढ़ते हैं, सारा कुछ समझा दिया है मैंने, बस ये वाला पॉइंट आप लोग यहाँ पर समकेंद्रिक गोले का मतलब ये है कि यहाँ पर मान लो कि जैसे कि हम लोगों को ये गोला बन रहा था, ठीक है, तो इनका जो केंद्र था ये सबका क्या होगा, समान होगा, ये समकेंद्रिक गोला कहलाता है। बाकी सारी चीजें एक्सप्लेन कर दी है, यहीं तक का था। बहुत स्मॉल टॉपिक है और बहुत छोटा सा ही क्वेश्चन आता है, तो बहुत ज्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है। हाँ, ये टॉपिक मतलब कि ये टॉपिक समझना है, ये भी छोटा ही टॉपिक है पर समझना है, इसको समझना जरूरी है, समविभव पृष्ठ से रिलेटेड ही है, ठीक है। आ, यहाँ पे हम लोगों ने अभी तक के दो भौतिक मेन राशि के बारे में पढ़ा, एक विद्युत क्षेत्र और एक विद्युत विभव, ठीक है। ये ई है, ये क्या है, वी है, इनके बीच में हम लोगों को रिलेशन देखना है, ठीक है। तो जब हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र के बारे में पढ़ा था तो हम लोगों को वहां पर आ, मिला था, क्या मिला था, ये जो विद्युत क्षेत्र होता है वो दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है और जो विद्युत विभव होता है वो क्या होता है, दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है। दोनों का सूत्र हम लोगों ने जो ज्ञात किया वहां से हम लोगों को ये संबंध मिला, ठीक है। इसके अलावा जो हम लोगों ने अभी अभी समविभव पृष्ठ पढ़ा तो दो अलग अलग सतहें होती है, ठीक है। तो दो अलग अलग सतह सतह अगर होंगी, ठीक है, तो यहाँ पर मान लो कि पहली सतह का विभव जो है वो क्या होगा, V1 होगा, हर बिंदु पर समान। दूसरी सतह का विभव क्या होगा, V2 होगा, हर बिंदु पर समान होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मान लो कि कोई बिंदु आवेश है, यहाँ पर आपके पहली सतह में कोई मान लो कि क्या है, बिंदु आवेश है, इस आवेश को यहाँ पर ए बिंदु से इस दूसरे सतह के बी बिंदु तक लाने के लिए अगर कार्य करना पड़ा तो यहाँ पर कार्य शून्य नहीं होता है, ठीक है। अगर एक सतह है, एक सतह है तो इस सतह के अंदर ही एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लेकर के जाने के लिए जो कार्य है, यहाँ पर का जो कार्य है वो क्या होता है, शून्य होता है। यहाँ पर कार्य जो है वो शून्य नहीं होता है, ठीक है। तो जब शून्य नहीं होता है तो इस कॉन्सेप्ट को जो अभी अभी हम लोगों ने समविभव पृष्ठ में पढ़ा, तो इसी कॉन्सेप्ट की मदद से हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, विद्युत क्षेत्र और विद्युत विभव में संबंध निकालेंगे, ठीक है। आ, इससे पहले हम लोग इन दो तरीके से संबंध निकालेंगे, एक इस तरीके से और एक इस तरीके से। तो ये जो सूत्र हम लोगों ने पढ़ा है, तो सबसे पहले तो मैं इसके आधार पर आप लोगों को संबंध बता देती हूँ, रिलेशन बता देती हूँ ग्राफ के माध्यम से, ठीक है, ग्राफ के माध्यम से। और यहाँ पर हम लोगों को संबंध मिलेगा सूत्र के माध्यम से, जहां पर विभव प्रवणता एक नई भौतिक राशि हम लोगों को मिलेगी। तो चलो वन बाय वन हम लोग कर लेते हैं, ठीक है गाइस। अभी तक की जितनी भी बातें मैंने आप लोगों को समझाई है, सब कुछ क्लियर है, यस या नो? इजी है। हम लोग एक बार क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। अभी तक जितना भी हम लोगों ने लास्ट 25 टू 27 मिनट में जो भी हम लोगों ने पढ़ा है, क्या क्या पढ़ा है, आवेशों के निकायीकरण विद्युत विभव पढ़ा है, जो कि हमारे पिछले क्लास में जो हम लोगों ने बिंदु आवेश के कारण जो विद्युत विभव पढ़ा था उस पर आधारित था पूरा पूरा। और लगभग लगभग जो हम लोगों ने पिछले चैप्टर में हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र विद्युत क्षेत्र और विद्युत बल के बारे में जो हम लोगों ने अध्यारोपण का सिद्धांत जो लागू किया था उससे रिलेटेड था। उसके बाद हम लोगों ने समविभव पृष्ठ के बारे में पढ़ा, जो विद्युत क्षेत्र रेखाओं और विद्युत क्षेत्र रेखाओं के गुण के जैसा ही टॉपिक था, पर थोड़ा अलग था। वहां पे पूरी सारी चीजें अलग है, सारी चीजें आप लोगों को मैंने नोट डाउन करवा दी है।
आपने स्क्रीनशॉट भी ले लिया है। देन अब हम लोग क्या कर रहे हैं, ये दोनों भौतिक राशियों के बारे में हम लोगों ने बहुत सारी चीजें पूरी पूरी पढ़ ली है, ठीक है। जो मेन चीजें थी वो हम लोगों ने पूरी पूरी पढ़ ली है। अब हम लोग इनके बीच में रिलेशन देखेंगे, तो चलो स्टार्ट करते हैं हम इनके बीच का रिलेशन, ठीक है। सो सबसे पहले ये तो बने रहने दो आप, ये तो बने रहने दो, आप समझने के लिए बिल्कुल नोट डाउन कर सकते हो। ये जो ये वाला हिस्सा है, ये वाले हिस्से में मैं आपको इस रिलेशन के कारण जो है इनके बीच का ग्राफ समझा देती हूँ। इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर ये समझ जाओगे तो मतलब कि मतलब इस इस तरह के जितने भी ग्राफ्स होते हैं उनको समझना इंपॉर्टेंट ही है, समझ लेना चाहिए, क्योंकि आ, मतलब आगे भी आप लोगों को इसी तरीके से बहुत सारे ग्राफ वगैरह बनाने होते हैं और कई क्वेश्चंस जो है ग्राफ से रिलेटेड भी आप लोगों को आ, नीट के एग्जाम में पूछे जाते हैं। सरल भी होते हैं, दिमाग लगाना होता है बस, और कुछ भी नहीं करना होता है। ई या वी, क्या है ये, ई या वी, और यहाँ पे क्या होगी, ये जो होगी आर, मतलब कि दूरी, ठीक है, ये हो गया। अब ये देख लो कि हमारे पास जो हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र का जो हम लोगों ने सूत्र निकाला था, तो वहां पर हम लोगों को रिलेशन क्या मिला था कि विद्युत क्षेत्र जो है दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है और विभव के केस में दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। अब अगर हम लोगों को मान लो कि इसके लिए ग्राफ ड्रॉ करना हुआ, ठीक है, ग्राफ अगर हम लोगों को क्या करना हुआ, ड्रॉ करना हुआ, तो इतना तो समझ जाओ कि ये आप लोगों का पैराबोला ही बनेगा। क्या बनेगा आप लोगों का, पैराबोला ही बनेगा। पर क्योंकि एक भौतिक राशि जो है वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती है और एक जो है दूरी के व्युत्क्रमानुपाती है सिंपली, ठीक है। तो दोनों के केस में क्या होगा कि जो ये आप लोगों का विद्युत क्षेत्र वाला है, ठीक है, ये जो विद्युत क्षेत्र वाला है ये थोड़ा सा मतलब बिल्कुल इस तरीके से क्या बनेगा, ये इस तरीके से गहरा बनेगा। ये जो है एक बार मैं फिर से ड्रॉ कर देती हूँ, यहां पर इस तरीके से ये बनेगा, ये गहरा, ठीक है। कैसा बनेगा ये, गहरा बनेगा। क्यों गहरा बन रहा है, क्योंकि ये है आप लोगों का विद्युत क्षेत्र के लिए ग्राफ, और ये विद्युत क्षेत्र के केस में क्या है, ये समानुपाती है एक बटे आर के वर्ग के, ठीक है, दूरी के वर्ग के समानुपाती है। तो अगर आप लोग क्या करोगे, किसी भी चीज का वर्ग करोगे, ठीक है, किसी भी चीज का वर्ग करोगे तो ऑब्वियस ही बात है कि उसका मान क्या होगा, ज्यादा ही होगा। तो ये तो हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग क्या करेंगे, विद्युत विभव के लिए बनाएंगे। तो कोई बना के बता सकता है क्या जल्दी से मेरे को कॉपी में कैसा बनेगा? यहाँ पे आप लोगों का विभव का जो बनेगा वो इस तरीके से बनेगा, ये वाला ग्राफ, ये है आप लोगों का किसका, ये पिंक कलर का जो मैंने बनाया है ये है विभव के केस में, ठीक है। ये सॉरी, ये केवल दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ये है आप लोगों का, ठीक है। और इसके ही आधार पर मतलब इन दोनों के, इस दोनों के रिलेशन से ही आप लोगों को आ, ये भी रिलेशन देखने को मिलता है। क्या रिलेशन देखने को मिलता है कि अगर हम लोग ई और वी का मतलब एक दूसरे से रिलेट करके सूत्र लिखे तो क्या हो जाएगा, जैसे कि ये ई समानुपाती है यहाँ पर एक बटे आर के वर्ग के, अगर मैं इसको एक, ये समीकरण एक को दो से क्या कर दूं, भाग दे दूं, तो ये हो जाएगा वी, ये क्या हो जाएगा एक बटे आर, ये आर और आर कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ से ये चल देगा इधर और एक आर यहाँ पे बचा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा we by are. इसका मतलब आप लोगों को यहाँ से विद्युत क्षेत्र बराबर क्या मिल जाएगा, we by are. ठीक है, ये जो we by are मिला है तो दूरी को आप लोग क्या करते हो, दूरी को कभी कभी आप लोग एल भी लेते हो। ठीक है, तो आगे के टॉपिक्स पढ़ोगे तो वहां पे ये चीज काम आएगी। दूरी अगर L है तो विद्युत क्षेत्र बराबर विद्युत विभव बटे L। ठीक है, तो ये सूत्र आप लोगों को आगे काम आएगा। ये दो टॉपिक्स पढ़ने के बाद ये रिलेशन हम लोगों को मिला है, तो इसको बिल्कुल आप लोगों को दिमाग में रखना है, ध्यान में रखना है। ये रिलेशन आप लोगों को आगे काम आएगा बिल्कुल। इन रिलेशन से ये ग्राफ मिला और ये वाला हिस्सा भी हम लोगों को यहाँ पर मिला। ठीक है, अब इसका दूसरा पार्ट हम लोग देखेंगे। ये समविभव पृष्ठ के सतह के अनुसार जो हम लोगों को विद्युत क्षेत्र और विद्युत विभव में संबंध मिलता है, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं, एक सतह ड्रॉ कर लेते हैं और दूसरी सतह भी ड्रॉ कर लेते हैं। दूसरा सतह मैं जो है यहाँ पर दूसरे कलर से ड्रॉ कर लेती हूँ। ठीक है, ये तो दो सतह मैंने यहाँ पर बना दी। ठीक है, जो पिंक वाली सतह है और वो जो ग्रीन वाली सतह है, यहाँ पर दोनों ही सतह के लिए जो हमारा विभव का मान होगा वो क्या होगा, अलग अलग होगा। ठीक है, अलग अलग होगा। जैसे कि मान लो कि अगर यहाँ पर विभव का मान क्या है, इस ग्रीन वाले के लिए V है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं क्या करूंगी, इस ग्रीन वाले से कोई बिंदु आवेश को क्या करूंगी, यहाँ पर कोई बिंदु आवेश क्या है मेरे पास, Q है, है ना, A बिंदु पर रखा हुआ है, तो इसको मैं क्या करूंगी, A बिंदु से लेकर के इस दूसरे वाली सतह पर लेकर के जाऊंगी, किसी B बिंदु पर लेके जाऊंगी। तो यहाँ पर मुझे क्या होगा, A बिंदु से B बिंदु पर लेकर के जाने के लिए यहाँ पर कुछ ना कुछ कार्य करना पड़ेगा। ठीक है, कार्य करना पड़ेगा और यहाँ पर क्या आएगा, कुछ ना कुछ विभव में अंतर भी आएगा। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक के जाने में क्या होगा, कुछ ना कुछ विभव में अंतर भी आएगा। तो यहाँ पे मान लो कि विभव में अंतर जो आ रहा है वो V plus delta V हो जा रहा है, मतलब कि जो पहले हमारा विभव था ग्रीन वाले पृष्ठ पर उससे थोड़ा ज्यादा है ना। मान लो कि जैसे वहां पर विभव आपका पांच वोल्ट था, तो दूसरे पृष्ठ में मान लो कि आपका क्या है, छह वोल्ट है, तो यहाँ पे क्या है, स्मॉल डिफरेंस है, स्मॉल चेंज है। ठीक है, तो इस स्मॉल चेंज को मैंने डेल्टा वी से प्रदर्शित किया है। तो मैं क्या करूंगी, इस पांच वोल्ट में अगर मैं क्या करूंगी, छोटी सी राशि को जो है जोड़ दूंगी तो क्या हो जाएगा, इसका विभव V plus delta V हो जाएगा। बस यही लिखा हुआ है। ठीक है, आप V1 और V2 भी ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पर आप लोगों को रिलेशन निकालना है तो क्या डिफरेंस आ रहा है वो डिफरेंस निकालने के लिए इस डेल्टा वी की आप लोगों को क्या जरूरत पड़ेगी। ठीक है, ये हो गया। अब यहां तक के लेकर के गए, अब इसके बाद क्या करेंगे, यहां पर दूसरी दूरी पर लेकर के गए तो आ, यहां पर हमको करना क्या है, यहां पर हमको जो है हाँ कार्य निकालना है। ठीक है, तो कार्य के लिए हम लोगों ने क्या पढ़ा है, कार्य के लिए हम लोगों ने पढ़ा है कि एक बिंदु से दूसरे बिंदु पर जब हम लोग लेकर के जाते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर विभवांतर अगर वी ए और वी बी है तो इनका जो विभवांतर है वो क्या होता है, किए गए कार्य के बराबर होता है। क्या होता है, किए गए कार्य के बराबर होता है।
ए से बी तक के लेकर के जाने के लिए किए गए कार्य के बराबर होता है। अगर एकांक आवेश हो तो, अगर एकांक आवेश ना हो तो उस आवेश के परिमाण का हम लोग क्या करते हैं, किए गए कार्य से जो है भाग दे देते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर अगर हम लोगों को सेम इसी तरीके से अगर विभवांतर निकालना है तो यहाँ पर इस केस में हमारा विभवांतर क्या हो जाएगा, V plus delta V minus V, ठीक है, V plus delta V minus V। और यहाँ पे जो इनके लिए जो किया गया कार्य है उसको आप क्या लिख सकते हो, यहाँ पर किया गया कार्य जो है उसको आप लोग डब्ल्यू लिख लो, सिंपली डब्ल्यू लिख लो, ए से बी तक के लेके जाने के लिए। और यहाँ पर जो आवेश है, मान लो कि ये क्या है आप लोगों का क्यू नॉट है, आवेश जो है वो क्यू नॉट है, एक टेस्ट चार्ज है, परीक्षण आवेश है। हर जगह हम लोग क्या करते हैं, परीक्षण आवेश लेते हैं, क्योंकि हम लोगों को क्या करना होता है, मतलब ट्राई करके देखते हैं, वहां पे हम लोग सारा कैलकुलेशंस करके देख रहे हैं कि कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, ठीक है। तो ये सब, तो यहाँ पर सबसे पहली बात तो क्या होगा, यहाँ पर ये जो v है और ये जो है वो कट जाएगा, और यहाँ पर जो हम लोगों का विभवांतर है, ठीक है, वो विभवांतर क्या हो जाएगा हम लोगों का, डेल्टा v हो जाएगा, मतलब कि जो स्मॉल चेंज हमारा हो रहा है वो, ठीक। अब यहाँ पर जो किया गया कार्य है, ठीक है, क्या डब्ल्यू ए बी, मतलब ए से बी तक के लेकर के जाने के लिए किया गया कार्य है। तो कार्य निकालने के लिए मैंने आप लोगों को इसके पहले वाली क्लास में बताया था बल गुणा विस्थापन के बारे में। किसके बारे में बताया था, बल गुणा विस्थापन के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर जाहिर सी बात है कि छोटा सा कार्य हो रहा है, है ना, छोटा सा कार्य हो रहा है क्योंकि विभवांतर में छोटा सा ही चेंज हो रहा है। तो मान लो कि यहाँ से ए से बी की जो दूरी है इसको हम लोग क्या मान लेते हैं, डी एक्स मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, डी एक्स, मतलब कि यहाँ पर जो विस्थापन है उसको स्मॉल चेंज, थोड़ा सा विस्थापन डी एक्स मान लेते हैं। तो यहाँ पर अगर हम लोगों को कार्य निकालना है तो बल गुणा विस्थापन करना पड़ेगा, ठीक है। कार्य निकालना है तो बल गुणा विस्थापन, क्योंकि यहाँ पर कार्य कब होता है, जब एक्सटर्नल फोर्स लगाया जाता है, मतलब ए से बी तक के ले जाने के लिए कुछ ना कुछ क्या लगाया जाएगा, बल लगा जाए, बल लगाया जाएगा, ठीक है। ध्यान से देखते जाना, ध्यान से, क्योंकि ये आप लोगों की ncert की बुक में ऐसा लिखा हुआ है कि अगर देखोगे तो एकदम डायरेक्टली आप लोगों को समझ में नहीं आएगा, ठीक है। अब हम लोगों ने यहाँ पर जब आ, मतलब कि इसके लिए जब पढ़ा था, है ना, तो इसके लिए जब मैंने आप लोगों को पिछली क्लास में बताया था, या फिर आप लोगों ने इलेवेंथ क्लास में भी पढ़ा है, जब इलेवेंथ क्लास में आप लोगों ने पढ़ा है तो क्या पढ़ा है, यहाँ पर देखो, ये अगर आप लोगों को इलेवेंथ का याद नहीं रहेगा ना तो आप लोग इसको समझ नहीं पाओगे, बुक में इतना डायरेक्टली दिया हुआ है, ठीक है। अगर बल जो है थीटा के कोण पर लग रहा है और ये विस्थापन आप लोगों का क्या है, ये विस्थापन आप लोगों का डी एक्स है, तो यहाँ से अगर आप लोग कार्य का सूत्र लिखोगे तो क्या हो जाएगा, ये F D X cos, F D X cos theta, ठीक है, क्या हो जाएगा, F D X cos theta हो जाएगा। थीटा ये वाला कोण है जिस दिशा में जो है थीटा कोण पर बल लग रहा है वो, ठीक है। तो यहाँ पर ए से बी तक के ले जाने के लिए अगर हम लोगों को क्या निकालना हो, अगर हम लोगों को कार्य निकालना हो, ठीक है, तो ये कार्य जो है ये जो है बिल्कुल हमारा 180 डिग्री पे हो रहा है, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर ये आवेश है, ठीक है, यहाँ पर ये आवेश है, इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, मतलब कि इसको बिल्कुल हम लोग यहाँ से यहाँ तक के लेके जा रहे हैं, मतलब एक सीधी लाइन में लेकर के जा रहे हैं, पूरे हम लोग क्या कर रहे हैं 180 के कोण पर के लेके जा रहे हैं। तो यहाँ पे मैं कार्य लिख देती हूँ आप लोगों का डायरेक्टली, ये हो जाएगा आप लोगों का क्या, F D X cos 180, ठीक है। अब कॉस 180 का मान होता है क्या, माइनस माइनस वन होता है, ठीक है। तो यहां से ये आप लोगों का क्या हो जाएगा, माइनस एफ डी एक्स, ठीक है, माइनस एफ डी एक्स। और विद्युत आवेश के केस में हम लोगों ने बल क्या पढ़ा है, विद्युत आवेश के केस में हम लोगों ने बल बराबर पढ़ा है क्यू ई, ठीक है। पिछले चैप्टर में आप लोगों को मैंने बताया था बल बराबर क्यू ई, तो इस बल का मान को हम लोग रख देते हैं। यहाँ पे हम क्यू नॉट ई लेंगे क्योंकि हम लोग परीक्षण आवेश लिए हुए हैं। ये हो जाएगा क्यू नॉट ई और ये हो गया क्या, डी एक्स हो गया। ये आप लोगों का क्या हो गया, ए से बी तक के किया, ए से बी बिंदु तक ले जाने में, एक परीक्षण आवेश को ले जाने में किया गया कार्य हो गया, ठीक है। अब इस मान को क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर पुट कर देंगे, अगर यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है, तो रख के देखते हैं क्या होता है। ये क्या हो जाएगा, माइनस क्यू नॉट ई और ये हो जाएगा क्या, डी एक्स बटे क्यू नॉट. तो यहां से क्या होगा, क्यू नॉट और क्यू नॉट कैंसिल हो जाएगा और यहां से हम लोगों को क्या मिल जाएगा, माइनस ई डी एक्स, ठीक है। डेल एक्स या डी एक्स कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। ये डेल एक्स या डी एक्स मतलब कि जब भी हम लोग इस तरीके से डेल डी या डेल्टा लिखते हैं, इन सब का मतलब एक ही होता है। तो यहाँ पे डेल्टा एक्स लिखो चाहे डी एक्स लिखो, एक ही मतलब है। जैसे कि मैंने यहाँ पर डी एक्स लिख दिया था, तो इसको हम लोग क्या कर लेते हैं, डी एक्स ही लिख लेते हैं, ठीक है, डी एक्स ही लिख लेते हैं। और, और यहाँ पर क्या हो जाएगा फिर, अब, अब यहाँ पर आप लोगों को किसका मान मिल जाएगा, यहाँ पे आप लोगों को ई का मान मिल जाएगा, ई बराबर माइनस डेल्टा वी बटे डी एक्स, ठीक है। ये जो नई भौतिक राशि आप लोगों को यहाँ पर मिली है, ये इसका नाम है क्या, विभव प्रवणता। इसका नाम क्या है, विभव प्रवणता, ठीक है। इसकी परिभाषा भी आपको नोट करवा दूंगी। यहाँ पर आ, जो विभव प्रवणता है वो बिल्कुल आपके जो इस, विभवांतर में जो मतलब कि विभव में जो स्मॉल चेंज हो रहा है, मतलब कि जो विभवांतर है और जितनी छोटी सी जो दूरी तय कर रहा है उसका अनुपात ही है। और ये ऋण चिन्ह ये प्रदर्शित करता है कि ये जो विभव प्रवणता है वो विद्युत क्षेत्र के विपरीत दिशा में होता है। विपरीत दिशा का मतलब क्या हो गया कि जो विद्युत क्षेत्र की दिशा है वो उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ होती है। इसका मतलब कि यहाँ पर जो हम लोगों को विभव प्रवणता मिल रहा है, ठीक है, तो इसकी दिशा इस ऋण चिन्ह के कारण उल्टी होगी, मतलब कि ये जो है वो निम्न से लेकर के किस तरफ होगी, निम्न विभव से उच्च विभव की तरफ होगी। इसीलिए जो है इसका जो चिन्ह होता है वो कैसा होता है, ऋणात्मक चिन्ह होता है। तो ये मैंने आप लोगों को विभव प्रवणता के बारे में बता दिया, विद्युत क्षेत्र और विद्युत विभव में संबंध बता दिया, बस इतना ही संबंध था, ठीक है। अब यहाँ से अगर आप लोगों को ये विभव मतलब कि यहाँ पर ये we calculate करना हो, ठीक है, ये क्या मतलब यहाँ पे मैं लिख रही हूँ, ठीक है, अगर आप लोगों को क्या करना हो, ये we calculate करना हो तो क्या कर सकते हो आप, इसको इधर लेकर के जा सकते हो, ठीक है।
मतलब कि ये जो हमारे पास था डेल्टा वी बराबर माइनस ई डी एक्स, यही था हमारे पास। अगर हमको क्या करना हुआ, विभव कैलकुलेट करना हुआ, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, दोनों तरफ हम लोग समाकलन कर सकते हैं। तो इस तरीके से क्या हो जाएगा, डी एक्स के रिस्पेक्ट में समाकलन हो जाएगा, तो हम लोगों को यहाँ पर क्या मिल जाएगा, विभव का मान हो जाएगा। और ये जो विभव प्रवणता जो होती है, ये कैसी राशि होती है, ये आप लोगों की सदिश राशि होती है। छोटी छोटी जो भी पॉइंट्स मैंने आप लोगों को बताया है, सुन सुन के आप लोगों को बिल्कुल नोट करते जाना है। ये कैसी राशि राशि होती है आप लोगों की, सदिश राशि होती है। चलो मैं साइड हो जाती हूँ, फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो फटाफट से क्विकली। विद्युत क्षेत्र तथा विद्युत विभव में संबंध यहीं पर कंप्लीट हो जाता है। अब जल्दी से हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक में आ जाते हैं। ये है हमारा विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव। ये आप लोगों ने ये टॉपिक विद्युत द्विध्रुव के बारे में जो है विद्युत क्षेत्र वाले टॉपिक में भी पढ़ा है। विद्युत द्विध्रुव के कारण हम लोगों ने पिछले क्लास में, पिछले चैप्टर में विद्युत क्षेत्र पढ़ा था। इस चैप्टर में हम लोग विद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत विभव पढ़ेंगे, ठीक है। इस चैप्टर में क्या पढ़ेंगे, विद्युत द्विध्रुव के कारण हम लोग विद्युत विभव पढ़ेंगे। तो भाई सबसे पहले आप लोगों को विद्युत द्विध्रुव और विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का तो आप लोगों को कॉन्सेप्ट मैं बिल्कुल याद दिला देती हूँ। समान परिमाण के विपरीत आवेश, है ना, समान परिमाण के विपरीत विपरीत आवेश जब एक दूसरे से बहुत ही क्या हो, न्यूनतम दूरी पर हो, वो न्यूनतम दूरी हम लोग क्या लेते हैं, टू ए लेते हैं, ठीक है। तो इसके लिए ये क्या कहलाते हैं आप लोगों का द्विध्रुव आघूर्ण, ये विद्युत द्विध्रुव कहलाता है आप लोगों का, क्या कहलाता है, ये विद्युत द्विध्रुव कहलाता है। अब इनके बीच का अगर हम लोगों को आघूर्ण कैलकुलेट करना हो तो विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण को हम लोग इस तरीके से पी अक्षर से प्रदर्शित करते हैं, जो कि इन आवेश के परिमाण और इनकी बीच की दूरी के क्या होता है, गुणनफल के बराबर होता है। ये हमारा क्या होता है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण होता है। और इस विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण जो ये विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण जो है वो हम लोगों को ये विद्युत द्विध्रुव के कारण जब हम लोगों को विभव कैलकुलेट करना होता है तो वहां पे ये आप लोगों का काम आता है, ठीक है। विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव कैलकुलेट करने के लिए काम आता है। तो जब भी हम लोगों को इस तरीके से विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव या विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना हो, दोनों ही केसेस में हमारे पास क्या होता है, एक अक्षीय और निरक्षीय स्थिति होता है, ठीक है। क्या होता है, एक अक्षीय स्थिति और एक निरक्षीय स्थिति। मतलब कि ये मान लो कि आप लोगों का क्या है, ये आप लोगों का मान लो विद्युत द्विध्रुव है, ठीक है। इनके बीच की जो है स्मॉल दूरी है। तो अक्षीय स्थिति का मतलब जैसे कि ये आप लोगों का क्या है, एक्स अक्ष है, ये वाला हिस्सा आप लोगों का क्या है, वाई अक्ष है। तो अक्षीय स्थिति का मतलब क्या होगा, जब हम लोगों को एक्स अक्ष के किसी बिंदु पर, एक्स अक्ष के किसी बिंदु पर इन दोनों इन दोनों द्विध्रुव, मतलब कि ये दो द्विध्रुव तो नहीं है, एक ही द्विध्रुव है, एक द्विध्रुव में हमारे पास दो समान परिमाण के विपरीत आवेश है। तो इन दो समान परिमाण के विपरीत आवेशों के कारण जब हम लोगों को इनके अक्ष के किसी बिंदु पर अगर हम लोगों को विद्युत क्षेत्र या विद्युत विभव कैलकुलेट करना हो तो वो अक्षीय स्थिति कहलाती है। तो विद्युत क्षेत्र हम लोगों ने ऑलरेडी कैलकुलेट कर लिया है, विद्युत विभव आज हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे। इस अक्षीय स्थिति के लिए हम लोगों को क्या कैलकुलेट करना है, विद्युत विभव, इसको जो है एक्सियल पॉइंट भी बोलते हैं, तो इसको इसलिए हम लोग वी ए से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों की अक्षीय स्थिति कहलाएगी। अब अगर हम लोगों को मान लो क्या करना हो कि इस द्विध्रुव के कारण, इस द्विध्रुव के कारण मतलब कि दो समान परिमाण के विपरीत आवेशों के कारण अगर हम लोगों के इसके निरक्ष पर, निरक्ष पर मतलब कि यहाँ पर जो हम लोगों का वाई अक्ष है, इस वाई अक्ष के किसी भी बिंदु पर अगर हम लोगों को क्या करना हो, इन दो बिंदु आवेशों के कारण द्वि, इन दो बिंदु आवेशों के कारण हम लोगों को विभव कैलकुलेट करना हो, ठीक है, तो ये विभव हम लोग कैलकुलेट करेंगे अभी, इसको बोलते हैं वीई, ठीक है, वीई बोलते हैं इसको। आ, ये तो हो गया आप लोगों का क्या, अक्षीय और निरक्षीय स्थिति। और मान लो, मान लो कि अगर क्या हुआ, मान लो कि अगर अक्ष में भी ना हुआ, निरक्ष में भी ना हुआ, बीच के किसी बिंदु पर हुआ, अक्ष में भी ना हुआ, निरक्ष में भी ना हुआ, बीच के किसी बिंदु पर हुआ, ठीक है, तो अगर अब हम लोगों को इन दो द्विध्रुवों के कारण इस पी बिंदु पर अगर कैलकुलेट करना हुआ विभव, ठीक है, वीपी लिख देती हूँ, इस पी बिंदु पर अगर विभव कैलकुलेट करना हुआ तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, कैसे करेंगे, कोई सोच सकता है? अक्षीय और निरक्षीय तो मैं बता दूंगी, सिमिलर काइंड है, ऑलरेडी हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र में पढ़ा भी हुआ है, तो बहुत क्विकली हम लोग उसको कर लेंगे, आ, हम लोग टेन मिनट्स में उसको कर लेंगे, ठीक है। बट जब हम लोग इस जनरल पॉइंट पर अगर हम लोगों को कैलकुलेट करना हुआ विद्युत विभव, तो ये थोड़ा सा कठिन हो जाता है, ठीक है, क्योंकि जाहिर सी बात है ये जो होता है हम लोगों का आ, केंद्र होता है, ये केंद्र जो होता है द्विध्रुव के बीच का केंद्र होता है, और सारी दूरियां जो होती है केंद्र से आर दूरी पर हम लेते हैं जनरली। दूरी आप कुछ भी ले सकते हो, आर ले सकते हो, एक्स ले सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है, अलग अलग पुस्तकों में आप लोगों को अलग अलग मिलेगा, पर मैं हमेशा आर दूरी ही लेती हूँ, ठीक है। तो पी बिंदु से मान लो कि आर दूरी पर है, केंद्र से आर दूरी पर है ये पी बिंदु। अब इस पर हम लोगों को इस द्विध्रुव के कारण अगर विभव कैलकुलेट करना है, ठीक है, तो अगर आप लोगों को यहाँ पर ज्यामिति दी हुई, ज्यामिति दी हुई अगर मतलब कि मतलब क्या है इसका मतलब, यहाँ अगर आप लोगों को आर का मान दिया हो, अगर आप लोगों को ज्यामिति पता हो कि कितने सेंटीमीटर की दूरी पर है, यहाँ पे एक्स अक्ष से कितने सेंटीमीटर की दूरी पर है और इस वाई अक्ष से कितने सेंटीमीटर की दूरी पर है, अगर ये ज्यामिति आप लोगों को गिवन होगी, ठीक है, तो आप लोग सिंपली जो आवेशों के निकाय के कारण विद्युत विभव पढ़े हो ना, तो आवेशों के निकाय के कारण, जैसे ये आप लोगों का धनात्मक आवेश के कारण विभव, ये ऋणात्मक आवेश के कारण विभव, इन दोनों को क्या कर दोगे, जोड़ दोगे। जोड़ोगे तो उसके लिए आप लोगों को क्या हो चाहिए होगी, ये वाली दूरी चाहिए होगी। कौन सी वाली दूरी, ये वाली दूरी चाहिए होगी, ये दूरी और ये दूरी, ठीक है। तो अगर ये आप लोगों को येलो कलर से जो मैंने ड्रॉ किया है, ये R1 और R2, ये वाली अगर दूरियां अगर आप लोगों को पता हो, तो सिंपली आप लोग आवेशों के निकाय के कारण, इस धनात्मक आवेश के कारण विभव और इस ऋणात्मक आवेश के कारण विभव निकाल करके सिंपली आप लोग ऐड करके कैलकुलेट कर सकते हो, अगर आप लोगों को ज्यामिति दी हो तो, ठीक है। यहाँ पर भी कैलकुलेट कर सकते हो अगर आप लोगों को क्या दी हो, ज्यामिति दी हो, मतलब कि अगर आप लोगों को मतलब पूरा दिया हो कितने सेंटीमीटर पर है क्या है, इस निरक्षीय स्थिति पर भी कैलकुलेट कर सकते हो। पर नॉर्मली जब आप लोगों को नहीं पता है, दूरियां नहीं पता है, तो उसके लिए हम लोग जो है जनरल पॉइंट के केस में हम लोग सूत्र निकालेंगे, ठीक है, तो वो सूत्र से आप लोग कैलकुलेट कर पाओगे, ठीक। तो चलो वन बाई वन हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग अक्षीय स्थिति के लिए देखेंगे, फिर हम लोग देखेंगे निरक्षीय स्थिति के लिए, देन हम लोग देखेंगे किसके लिए, जनरल पॉइंट के लिए इस विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव।
तो अब हम लोगों को अगर अक्षीय स्थिति के लिए क्या पढ़ना है, अक्षीय स्थिति के अक्षीय स्थिति में विद्युत द्विध्रुव के कारण जब हम लोगों को विभव ज्ञात करना है तो आप लोगों ने जैसा कि विद्युत क्षेत्र में पढ़ा था सेम वैसे ही फटाफट से डायग्राम बनाते जाओ। अभी अभी मैंने जैसे आप लोगों को समझाया है, क्या बताया कि इस तरीके से आप लोगों के पास द्विध्रुव होंगे जो समान परिमाण के, परंतु क्या होंगे, विपरीत आवेश जो एक दूसरे से क्या होंगे, बहुत ही न्यूनतम दूरी पर होंगे, जिनके बीच में क्या होगा, एक केंद्र बिंदु ओ होगा, और केंद्र से जो प्रत्येक आवेश की जो दूरी है वो क्या होगी, ए होगी। जो भी मैं बोल रही हूँ उसको थ्योरी के रूप में आप लोगों को, अगर आप लोगों के बोर्ड्स एग्जाम में आता है तो वहां पर सारी थ्योरी आप लोगों को लिखनी है, ठीक है। अभी सुनते जाओ, सुन के लिखते जाना, बुक पढ़ने की आदत डालो, सेल्फ स्टडी करने की आदत डालोगे, बुक पढ़ोगे तभी आप लोग जो है उसको अच्छे से लिख पाओगे, ध्यान से सुनोगे तभी आप लोग अच्छे से लिख पाओगे। जितने बार भी आप लोगों ने अगर पढ़ा होगा, फिर भी अगर आप लोग ये क्लास देख रहे हैं तो वापस से आप लोगों को क्या करना है, इसको लिख लिख करके प्रैक्टिस करना है। और अक्षीय स्थिति के केस में अगर इस विद्युत द्विध्रुव के कारण अगर हम लोगों को विभव निकालना है तो जो हम लोग जो बिंदु लेंगे वो बिंदु हम लोग कहाँ लेंगे, एक्स अक्ष पे हम लोग बिंदु लेंगे, कोई बिंदु पी लेते हैं, ठीक है, क्या लेते हैं, पी लेते हैं। इस पी बिंदु पर अगर हम लोगों को क्या करना है, इस पी बिंदु पर इस द्विध्रुव के कारण अगर हम लोगों को विभव ज्ञात करना है, ठीक है, तो पी बिंदु पर जो हमारा कुल विभव होगा वो क्या होगा, इस धनात्मक आवेश के कारण जो विभव है और उस जो ऋणात्मक आवेश के कारण जो विभव है, इन दोनों का अदिश योग होगा। क्या होगा, इन दोनों का अदिश योग होगा। अब अगर हम लोगों को क्या चाहिए, इस धनात्मक आवेश के, इस धनात्मक आवेश के कारण अगर हम लोगों को इस पी बिंदु पर विभव चाहिए तो हम लोगों को यहाँ पे क्या लिखना होगा, धनात्मक आवेश के कारण पी बिंदु पर विभव, तो ये क्या हो जाएगा, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट और क्यू बटे यहाँ पे हम लोगों को क्या चाहिए होगी, इस धनात्मक आवेश से दूरी चाहिए होगी। चलो तो जल्दी देखते हैं कि इस धनात्मक आवेश से दूरी होगी क्या। जब भी हम लोग इस केंद्र बिंदु से कोई पी, पी बिंदु अक्ष पर लेते हैं तो हमेशा इसको जनरली हम लोग आर कंसिडर करते हैं। क्या कंसिडर करते हैं, आर कंसिडर करते हैं। किसी किसी बुक में एल कंसिडर किया होता है, किसी बुक में एक्स कंसिडर किया होता है। मैं जनरली आर कंसिडर करती हूँ, आप जो चाहो वो कंसिडर कर सकते हो, ठीक है। तो जब मैं धनात्मक आवेश के कारण इस पी बिंदु पर विभव लिख रही हूँ तो मेरे को इस धनात्मक आवेश से दूरी चाहिए इस पी बिंदु की। तो ये धनात्मक आवेश से दूरी निकालने के लिए क्या हो जाएगा कि अगर हम इस केंद्र से इस धनात्मक आवेश की ये वाली जो हमारी दूरी है इसको क्या करें, इस आर से माइनस कर दे तो हम लोगों को क्या मिल जाएगी, इस धनात्मक आवेश से इस पी बिंदु की दूरी मिल जाएगी, जो हम लोग क्या लिख सकते हैं, आर माइनस ए। मतलब कि यहाँ पर हम लोगों को धनात्मक आवेश के कारण विभव का जब सूत्र लिखना है तो दूरी की जगह हम लोगों को क्या लिखना पड़ेगा, आर माइनस ए लिखना पड़ेगा। ठीक इसी प्रकार से हम लोगों को करना क्या होगा, सेम ऐसे ही हम लोगों को जब हम लोगों को इस ऋणात्मक आवेश के कारण विभव लिखना है, ठीक है, तो ऋणात्मक आवेश के कारण विभव लिखने के लिए आवेश का परिमाण तो वही हो जाएगा, परंतु जब हम लोगों को दूरी लिखनी होगी तो इस ऋणात्मक आवेश से इस पी बिंदु की जो दूरी हो जाएगी वो इस आर दूरी को और इस ए दूरी को अगर हम जोड़ेंगे तो हम लोगों को दूरी मिल जाएगी क्या, आर प्लस ए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग इस ऋणात्मक आवेश के कारण जब विद्युत विभव निकाल रहे हैं तो उसके लिए क्या कर सकते हैं हम लोग, यहाँ पर इसको लिख सकते हैं क्या, आर प्लस ए लिख सकते हैं। पर ध्यान रखना है यहाँ पे कि यहाँ पर जो आप लोगों का परिमाण है वो क्या है, समान परिमाण है परंतु विपरीत आवेश है, तो चिन्ह भी आप लोगों को यहाँ पर लेना होगा, ठीक है। तो जब आप लोग चिन्ह लोगे और इसको जोड़ोगे तो क्या हो गया, ये आप लोगों का समीकरण एक हो गया, ये समीकरण दो हो गया, ठीक है। अब हम लोगों को क्या करना है, अगर इस पी बिंदु पर इन द्विध्रुव के कारण कुल विभव निकालना है तो इस समीकरण एक और समीकरण दो को हम लोग क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो समीकरण एक व दो को क्या जोड़ने पर, ठीक है, एक और दो को क्या करेंगे हम लोग, जोड़ देंगे। हम लोगों को जोड़ने पर क्या मिल जाएगा, अक्षीय स्थिति में हम लोगों को P बिंदु पर कुल विभव निकल जाएगा। तो इस तरीके से होगा आप लोगों का। अब इसका वैल्यू रख देंगे जो भी हम लोगों को समीकरण एक और दो से मिला, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर क्या था, आर माइनस ए, यहां पर क्या हो जाएगा, माइनस एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, तो क्यू आर प्लस ए, ठीक है। तो माइनस क्यों हुआ यहाँ पे समझ में आया, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पर चिन्ह सहित लिया था। तो P बिंदु पर जो विभव है वो क्या हो जाएगा, अगर हम लोग इनको सॉल्व करेंगे तो सबसे पहली बात Q बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट हम लोगों को क्या मिल रहा है, एक जैसा मिल रहा है, तो कॉमन निकालेंगे। ब्रैकेट में हमारे पास क्या बच जाएगा, एक बटे आर माइनस ए माइनस एक बटे आर प्लस ए। अब इस ब्रैकेट को अगर आप लोग सॉल्व करोगे तो सिंपली आप लोगों को क्या करना है, बीज गणित से सॉल्व करना है, ठीक है। तो ये यहाँ पे क्या रहेगा, क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट जैसा है वैसा ही रहेगा। इसको सॉल्व करोगे तो नीचे आप लोगों का आ जाएगा आर का वर्ग माइनस ए का वर्ग, तो बिल्कुल बीज गणित से आया है आप लोगों का A plus B A minus B के सूत्र से। और यहाँ पे क्या हो गया, आर प्लस ए, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस आर माइनस ए, ठीक है। तो जब ब्रैकेट सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, माइनस आर और प्लस ए हो जाएगा। तो बिल्कुल मैं साइड में लिख देती हूँ यहाँ पे, ये क्या हो जाएगा, वी पी बराबर क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, क्या हो गया, R plus A minus R plus A बटे आर का वर्ग माइनस ए का वर्ग। तो यहाँ पे आप लोगों का क्या हो जाएगा, ये आर और आर कैंसिल हो जाएगा, ये आप लोगों का आ जाएगा टू ए क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो हिस्सा है आर का वर्ग और माइनस ए का वर्ग, ठीक है, आर का वर्ग माइनस ए का वर्ग, तो याद करो आप लोगों ने जब विद्युत क्षेत्र का केस पढ़ा था तो वहां पर भी आप लोगों ने क्या किया था, वहां पर भी आप लोगों ने इस ए स्क्वायर को क्या किया था, नेग्लेक्ट किया था, मतलब कि जीरो मान लिया था। तो हम लोग इसको जीरो क्यों मान लेते हैं, क्योंकि ये जो हमारा द्विध्रुव है इनके जो बीच की जो दूरी होती है ना, रियल में बहुत ज्यादा छोटी होती है, रियल में क्या होती है, बहुत ज्यादा छोटी होती है। तो जो ये ए का मान होता है ना, इस ए का मान होता है वो क्या होता है, बहुत छोटा होता है। और किसी भी छोटी राशि का अगर हम लोग क्या करते हैं, वर्ग करते हैं, तो वो क्या हो जाता है, और छोटा हो जाता है, इतना छोटा हो जाता है कि इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, नेग्लेक्ट कर सकते हैं। इसलिए जब भी हम लोग यहाँ पर सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे क्या करते हैं हम लोग, इस ए स्क्वायर को हम लोग क्या करते हैं, नेग्लेक्ट कर देते हैं। और नेग्लेक्ट करने की वजह से यहाँ पर हमारा जो सूत्र है वो क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये नीचे में आ जाएगा क्या, आर स्क्वायर, ये आ जाएगा पी बिंदु पर कुल विभव विद्युत द्विध्रुव के कारण, ठीक है।
अब यहाँ पर ये जो टू ए क्यू है, सबसे पहले मैंने आप लोगों को बताया था विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण के बारे में, तो बिल्कुल ये विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण है, यस विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण ही है, मान रख देते हैं। ये क्या हो जाएगा, कुल विभव पी बिंदु पर कुल विभव बराबर पी बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट और आर का वर्ग। तो ये आप लोगों का फाइनल सूत्र आ गया किसके लिए, फाइनल सूत्र आ गया आप लोगों का द्विध्रुव आघूर्ण के कारण अक्षीय स्थिति में इस पी बिंदु पर विभव, ठीक है, अक्षीय स्थिति में इस पी बिंदु पर विभव के लिए क्या आया हमारा सूत्र, वीपी बराबर पी बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर का वर्ग, ठीक है। और इसी अक्षीय स्थिति के लिए जब हम लोगों ने क्या किया था, विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट किया था, तो विद्युत क्षेत्र के केस में हम लोगों को ये जो सूत्र मिला था, ठीक है, वो क्या मिला था, विद्युत क्षेत्र के केस में हम लोगों को टू पी अपॉन क्या मिला था, ये चार pi epsilon naught R cube मिला था, ठीक है। सो यहाँ पर, यहाँ पर जो हम लोगों को आ, विभव के लिए रिलेशन मिला दूरी के साथ, वो मिला हम लोगों को क्या, आर के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती, जबकि हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र के केस में यही रिलेशन क्या प्राप्त किया था, ये रिलेशन हम लोगों ने प्राप्त किया था आर का क्यूब के व्युत्क्रम के समानुपाती, ठीक है। तो ये अंतर था। और यहाँ पर दोनों ही राशियां क्या है, दोनों ही राशियां विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण के समानुपाती है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण के समानुपाती है। तो बिल्कुल कंपैरिजन करते हुए पढ़ना है ताकि आप लोगों को पूरे कॉन्सेप्ट याद रखे। अब हमको क्या आ, करना है, निरक्षीय स्थिति के लिए देखना है। निरक्षीय स्थिति के केस में क्या है, सिंपली सेम वही द्विध्रुव आघूर्ण जो एक दूसरे से क्या है बहुत ही न्यूनतम दूरी पर है और इनके बीच जो है वो आ, मतलब कि केंद्र जो है वो क्या है, ओ है, इनकी जो दूरी है वो क्या है, बहुत ही न्यूनतम है, समान परिमाण के परंतु क्या है, विपरीत आवेश है, ठीक है। तो अक्षीय स्थिति में इस तरीके से केंद्र से ये दूरी मैं लेती हूँ आर, और ये जो हमारा बिंदु है वो क्या है, ये पी बिंदु है। अब इस पी बिंदु पर हम लोगों को क्या करना है, इस पी बिंदु पर हम लोगों को विभव ज्ञात करना है। तो मान लेते हैं कि ये दूरी R1 और ये दूरी क्या होगी R2। पर आप लोग देख सकते हो कि दोनों ही दूरियां क्या होंगी, समान होंगी, दोनों ही दूरियां क्या होंगी, समान होंगी, ठीक है। तो अब अगर हम लोगों को इस पी बिंदु पर अगर कुल विभव चाहिए तो सेम वैसे ही जैसे कि हम लोगों ने इसके पहले किया, इस धनात्मक आवेश के कारण पी बिंदु पर विभव और इस ऋणात्मक आवेश के कारण इस पी बिंदु पर विभव, इनको क्या करेंगे हम लोग, इनको क्या करेंगे, अदिश योग कर देंगे तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, पी बिंदु पर कुल विभव मिल जाएगा, ठीक है, पी बिंदु पर कुल विभव मिल जाएगा। अब जैसे कि हम लोग क्या करेंगे, इस धनात्मक आवेश के कारण इस पी बिंदु पर विभव के लिए अगर हम लोग क्या करेंगे, सूत्र लिखेंगे तो एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, ये क्या हो जाएगा, क्यू बटे आर वन, ठीक है। और यहाँ पर ऋणात्मक आवेश के कारण जब सूत्र लिखेंगे तो एक बटे चार pi epsilon naught minus Q बटे आर टू, ठीक है। और यहाँ पर क्योंकि ये विभव का केस है तो इसमें केवल आर वन और are to है, वर्ग तो है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा कैलकुलेशन जो है वो इजी हो जाएगा। जब विद्युत क्षेत्र का कैलकुलेट किए थे तो वहां पे वर्ग होता था, तो कैलकुलेशन हमारा टफ हो गया था, वहां पे हम लोगों ने पाइथागोरस प्रमेय का इस्तेमाल किया था, ठीक है। यहाँ पे सिंपली ये जो आपका आर वन और are to है, ये क्या है, आर वन बराबर क्या है, are to है, एक दूसरे के बराबर है ये जो दूरियां हैं, ठीक है। तो जब हम लोग क्या करेंगे, इनका दोनों का क्या करेंगे, अदिश योग करेंगे अध्यारोपण के सिद्धांत से अदिश योग करेंगे तो होगा क्या, P बिंदु पर हम लोगों को कुल विभव प्राप्त होगा, और P बिंदु पर जब कुल विभव प्राप्त होगा तो चलो करके देखते हैं, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, और यहाँ पे क्या है, Q बटे आर वन, ठीक है, Q बटे आर वन माइनस एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, ये क्या है, Q बटे are to, ठीक है, Q बटे are to, क्योंकि आर वन और are to बराबर है, है ना, क्योंकि आर वन और are to बराबर है तो ये क्या हो जाएंगे, पूरे के पूरे एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, और यहाँ पर हम लोगों को निरक्षीय स्थिति में जो P बिंदु पर विभव है वो क्या प्राप्त हो जाएगा, शून्य प्राप्त हो जाएगा। क्या प्राप्त हो जाएगा हम लोगों को, शून्य प्राप्त हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर कंक्लूजन क्या निकलता है, कंक्लूजन ये निकलता है कि अगर विद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति में हम लोगों को विभव कैलकुलेट करना है तो विभव हमारा क्या होगा, शून्य होगा। पर अगर विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना है तो विद्युत क्षेत्र शून्य नहीं होता है, क्योंकि हम लोगों को विद्युत क्षेत्र का फॉर्मूला क्या मिला था, विद्युत क्षेत्र का फॉर्मूला हम लोगों को निरक्षीय स्थिति में P बटे चार pi epsilon naught R cube, इस तरीके से हम लोगों को क्या मिला था, फॉर्मूला मिला था निरक्षीय स्थिति के लिए। और यहाँ पर हम लोगों को विभव का क्या मिला, विभव का मान हम लोगों को शून्य नहीं मिला, सॉरी शून्य ही मिला। और ये आपका कंक्लूजन निकलता है, ठीक है। तो कंक्लूजन यहाँ पे फटाफट से लिख लो कि निरक्षीय स्थिति के लिए द्विध्रुव आघूर्ण के कारण विद्युत विभव होगा वो क्या होगा, शून्य होगा, और विद्युत क्षेत्र जो है बिल्कुल उपस्थित रहेगा, विद्युत क्षेत्र का मान शून्य नहीं होगा, ठीक है। सॉरी यहाँ पे जो है, यहाँ पे लिख सकती हूँ विद्युत क्षेत्र विभव का मान शून्य होगा और विद्युत क्षेत्र का मान जो है शून्य नहीं होगा, ठीक है। ये जो साइन है वो क्या है, not equals to zero, मतलब इसका मतलब क्या हो गया कि विद्युत क्षेत्र का मान शून्य कभी भी नहीं होगा, कुछ ना कुछ यहाँ पे विद्युत क्षेत्र उपस्थित होगा, परंतु जो विद्युत विभव का मान है वो क्या होगा हमारा, शून्य हो जाएगा। तो ये हम लोगों ने क्या किया, ये हम लोगों ने अक्षीय स्थिति के लिए और निरक्षीय स्थिति के लिए विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव ज्ञात कर लिया, अक्षीय स्थिति के लिए ज्ञात कर लिया, है ना, और किसके लिए ज्ञात कर लिया, यहाँ पर निरक्षीय स्थिति के लिए, अक्षीय स्थिति के लिए और निरक्षीय। अब हम लोगों को क्या देखना है, इस जनरल पॉइंट के केस में देखना है, ठीक है। तो ये जनरल पॉइंट का केस थोड़ा सा आप लोगों को समझना पड़ेगा। यहाँ पर आप लोगों को ये जो आर वन और are to दूरी निकालनी होगी, ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स होता है। चलो फटाफट से कवर कर लेते हैं उसको हम लोग, जल्दी से क्विकली कवर कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। जनरल पॉइंट के केस में लिख लो, सबसे पहले हेडिंग डाल लो यहाँ पे, ठीक है। जनरल पॉइंट के केस में जनरल पॉइंट के लिए विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव लिख देती हूं मैं। जनरल पॉइंट के लिए विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव। तो सबसे पहले फटाफट डायग्राम बना लो। माइनस क्यू प्लस क्यू, दोनों के बीच की दूरी क्या है, टू ए, केंद्र ओ है। अब इस केंद्र से हम लोग क्या करते हैं, केंद्र से आर दूरी पर कोई बिंदु पी लेते हैं, जनरल पॉइंट, ठीक है। और धनात्मक आवेश से इसकी जो दूरी है वो क्या हो जाएगी, आर वन, और यहाँ पर ऋणात्मक आवेश से जो दूरी है, धनात्मक आवेश से जो इसकी पी बिंदु की दूरी है वो हम लोगों ने ले ली आर वन, और ऋणात्मक आवेश से जो पी बिंदु की दूरी है इसको हम लोगों ने क्या ले लिया, are to ले लिया। और केंद्र से इस पी बिंदु की दूरी क्या होगी, आर होगी, ठीक है। केंद्र से पी बिंदु की दूरी आर होगी। अब हम लोगों को करना क्या है, इस पी बिंदु पर विभव निकालना है। तो क्या करना होगा, धनात्मक आवेश के कारण विभव और ऋणात्मक आवेश के कारण विभव का क्या करना पड़ेगा, अदिश योग करना पड़ेगा। पर यहाँ पर जब हम लोग अदिश योग करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर हम लोगों को आर वन दूरी और are to दूरी निकालनी ज्यादा जरूरी है। आर वन दूरी और are to निकाल दूरी निकालनी ज्यादा जरूरी है। अब यहाँ पर इस आर वन और are to दूरी को निकालने के लिए हम लोगों को ज्यामिति का इस्तेमाल करना है। क्या करना है, हम लोगों को ज्यामिति का इस्तेमाल करना है। तो जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर इसको पी बिंदु माना है, ठीक है, इसको क्या करा है हम लोगों ने पी बिंदु माना है। यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर इसको हम लोग कर लेते हैं ए, हम लोग धनात्मक आवेश की बिंदु को ए मान लेते हैं, ऋणात्मक आवेश की बिंदु को क्या मान लेते हैं, बी मान लेते हैं, ठीक है। अब ये आर वन और are to दूरी हमें ज्ञात कैसे होगी, तो इसको ज्ञात करने के लिए सबसे पहले आप लोग यहाँ पर ध्यान से देखना, करना क्या है कि ये वाला जो केंद्र से जो दूरी है ना आर, इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग थोड़ा सा आगे एक्सटेंड करेंगे। बिल्कुल मैं ये ग्रीन कलर से लाइन खींच रही हूँ, ठीक है, आगे एक्सटेंड करेंगे। ज्यामिति है, थोड़ा ध्यान से देखना, आर वन और are to दूरी को हम लोग निकाल कैसे रहे हैं। आगे हम लोगों ने इस केंद्र से जो दूरी है उसको एक्सटेंड किया और क्या करेंगे, यहाँ पर ये, ये जो बी बिंदु है, ठीक है, ये वाला क्या है आप लोगों का बी बिंदु है, यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, इस लाइन पर लंबवत रेखा खींचेंगे। क्या करेंगे, लंबवत रेखा खींचेंगे, ठीक है। जब हम लोग क्या करते हैं, ये लंबवत रेखा खींचते हैं तो ये जो ग्रीन कलर की लाइन है और ये जो आपके पिंक कलर की लाइन है, ये आर दूरी है, ठीक है, और ये जो आप लोगों का क्या है, ये are to है। ये लंबवत हम लोगों ने क्या किया, ये लंबवत हम लोगों ने लाइन खींची। बिल्कुल ध्यान से देखते जाओ, कलर डिफरेंस करके मैं इसीलिए बना रही हूँ ताकि आप लोगों को जो है यहाँ पर डिफरेंस पता चल पाए, ठीक है। तो ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा, ये आर वन दूरी और ये दूरी, ये भी क्या होगी, आर वन दूरी के बराबर ही होगी। और ये आर वन दूरी हम लोगों को ग्रीन और पिंक कलर की लाइन को मिलाने से बन रही है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि यहाँ पर एक बिंदु मैं ले लेती हूँ, क्या बिंदु ले लेती हूँ, यहाँ पर मैं एक बिंदु ले लेती हूँ सी, ठीक है, इसको मैं ले लेती हूँ क्या, सी बिंदु, ठीक है। ये बिंदु हो गया क्या, सी, ये बिंदु, और ये वाला जो बिंदु था ऑलरेडी पहले से ओ था, तो इसका मतलब आर वन बराबर आप लोगों का क्या हो गया, आर वन बराबर ये पी बिंदु है, ये ए बिंदु है, ठीक है। तो आर वन बराबर ए पी है ना, आर वन बराबर क्या है ये, सॉरी बी पी, सॉरी ये are to बराबर ना, ये are to वाले के लिए कर रहे हैं, यहाँ पे are to लिख लो, ठीक है, ये गलती से आर वन लिखा गया है। Are to बराबर ये क्या हो गया आपका, ये बी है, बी पी प्लस ये क्या होगा, ओ पी। इतना समझ में आया कि नहीं, क्लियर है कि नहीं? सबसे पहले हम लोगों ने ऋणात्मक आवेश के लिए दूरी देख ली कि अगर हम लोगों को मान लो कि ये R2 दूरी निकालनी है तो इस R2 दूरी को निकालने के लिए हमको क्या करना होगा कि इस द्विध्रुव के केंद्र से जो इस P बिंदु की दूरी है R, ये वाली लाइन को हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा आगे एक्सटेंड किए हैं, मैंने ग्रीन कलर से एक्सटेंड किया है, ठीक है। इस ग्रीन कलर की लाइन में ही हमने क्या किया है, ये जो बी बिंदु मैंने लिया है तो इसके लंबवत इस बी बिंदु से मैंने इस आर लाइन के आर वाली जो रेखा है इसके आर वाली रेखा के लंबवत एक लाइन खींच दी, ठीक है। यहाँ पर ये जो बिंदु है कटान बिंदु, उसको मैंने क्या कर लिया, सी मान लिया, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो, यहाँ पर ये जो सीपी की दूरी है, ये सीपी की जो दूरी है वो क्या होगी, सीपी की जो दूरी है are to दूरी के बराबर होगी। और ये जो सीपी दूरी है वो जो है आप लोगों की किस, किसको किसको मिलाने से बन रही है, यहाँ पर सीओ, सीओ, ठीक है, ये दोनों, ये ग्रीन कलर और यहाँ पे जो ओ बिंदु है तो ये और ये, ये वाला हिस्सा, ठीक है, सी ओ और ओ पी को मिलाने से बन रहा है, ठीक है। अब सही लिखा है, बिल्कुल हाँ अब सही लिखा है। इसी तरीके से हम लोगों को आर वन की ज्यामिति निकालनी होगी, तो यहाँ पर आर वन की ज्यामिति निकालने के लिए फिर से मैं यहाँ पर लंबवत रेखा खींचूंगी। तो इस बार जो लंबवत रेखा खींचूंगी वो लंबवत रेखा भी मैं क्या करूंगी, यहाँ पर इस आर, आर वाला जो लाइन खींचा है ना इसी के लंबवत लूंगी मैं। इसको मान लेती हूँ कि यहाँ पर जो कटान बिंदु है उसको डी मान लेती हूँ, ठीक है। किसके लंबवत खींचा है मैंने, यहाँ पर, यहाँ पर जो हमारा आर है, है ना, इसके लंबवत ही खींचा है, क्योंकि अगर हम लोगों को यहाँ पे नेक्स्ट दूरी निकालनी है तो उसके लिए भी हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, सेम यही प्रोसीजर निकालना करना पड़ेगा, ये सही सेम यही प्रोसेस करना पड़ेगा। तो यहाँ पर अगर आप लोग आर वन दूरी देखोगे, ठीक है, आर वन दूरी, सॉरी, हाँ, आर वन दूरी अगर देखोगे तो ये दूरी जो हो गई वो आप लोगों की क्या हो जाएगी, जो हमारा ओपी है, है ना, जो हमारा क्या है यहाँ पे, ये केंद्र से लेकर के इस पी बिंदु की दूरी है, इस ओपी को अगर क्या करोगे आप माइनस करोगे किससे, ओडी से, ठीक है, मतलब इस छोटी दूरी से अगर आप माइनस करोगे तो क्या हो जाएगी, ये वाली दूरी और ये वाली दूरी जो है वो बराबर हो जाएगी। कौन सी दूरी है ये, ओ डी, ये तो ओ डी लिखा हुआ है, कौन सी दूरी है वो, डी पी, ठीक है। ये ज्यामिति अगर आप लोग समझ गए ना तो सारा कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। ये क्लियर है कि नहीं, ये समझ में आया कि नहीं? ये वाला जो डायग्राम है, इस वाले डायग्राम के हिस्से को मैं बिल्कुल यहाँ, क्योंकि मुझे पता है कि यहाँ पर थोड़ा बच्चे लोग को यहाँ पर थोड़ा समझना डिफिकल्ट होता है। यहाँ पे जैसे कि ये आप लोगों का बिंदु आवेश है, दो बिंदु आवेश, एक ऋण एक धन, ठीक है, ये इसके बीच की दूरी है, ये क्या है, इसके बीच की दूरी है। अब यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पर जो हम लोगों को यहाँ से केंद्र से ये दूरी मिल रही थी, ये वाली दूरी, इसको हम लोगों ने आगे एक्सटेंड कर दिया। आगे एक्सटेंड करने के बाद यहाँ पर मैंने जो है इस आर, इस आर के लंबवत, मतलब आर वाली जो रेखा है इसके लंबवत, इस यहाँ से ये बी है हमारा, ये वाला हिस्सा हमारा ए है, इसके लंबवत मैंने लाइन खींच दिया, इसको मैंने क्या मान लिया, सी बिंदु मान लिया, ठीक है। ठीक इसी प्रकार से मैंने क्या किया था यहाँ पर, यहाँ पर जब मैंने, मेरे को क्या करना था, यहाँ पर जब इस ये वाला लाइन निकालना था कि ए, ए के कारण निकालना था, तो इसको मैंने डी मान लिया, ठीक है। एक बार इसको मैं ड्रॉ कर देती हूँ। ये आपका क्या है, यहाँ पे आर वन है और ये क्या है, ये वाला हिस्सा आपका क्या है, are to है, और ये वाला हिस्सा आपका क्या है, आर है। तो यहाँ पे अब हुआ क्या है, ध्यान से देखो इसको, ये जो आर वन वाला हिस्सा है, ये वाला जो पिंक लाइन वाला हिस्सा है, इसके क्या हो गया, बराबर हो गया, हुआ कि नहीं? तो ये क्या है, पी बिंदु, मतलब कि आर वन वाला हिस्सा, मतलब कि ए पी बराबर क्या है आप लोगों का, ए पी बराबर है किसके, डी पी के, ठीक है। ये क्या है आप लोगों का आर वन, और are to में अगर हम लोग देखें तो are to में क्या है, बी पी है, बी पी बराबर है किसके, सी पी के, ठीक है, बी पी बराबर है किसके, सी पी के। और जो अभी हम लोगों ने लंबवत रेखाएं खींच के यहाँ पर ज्यामितियां निकाली हैं, लंबवत रेखाएं खींच के जो ज्यामितियां निकाली हैं, तो उनके अनुसार यहाँ पर जो आप लोगों का आर वन लिखाएगा वो आर वन क्या लिखाएगा, आर वन सॉरी आर, हाँ आर वन है वो क्या लिखा जाएगा यहाँ पर, यहाँ पे ये आप लोगों का क्या है, ओ, तो ये हो जाएगा आप लोगों का क्या, O P, O P, O P minus क्या हो जाएगा, डी पी, ठीक है, माइनस क्या हो जाएगा, ओ पी, नहीं O P minus D P करने के बजाय हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर क्या है आप लोगों का डी बिंदु है ना, तो ये क्या हो जाएगा ओ डी प्लस क्या हो जाएगा, O D plus D P, ठीक। अब इसी तरीके से are to लिखोगे तो are to बराबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, are to बराबर यहाँ हो जाएगा ओ सी, ठीक है, ये वाला हिस्सा ओ सी प्लस क्या हो जाएगा, ओ सी प्लस ओ पी, ठीक है, ओ सी प्लस ओ पी हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोगों को क्या करनी है यहाँ पे, इस तरीके से हम लोगों को ज्यामितियां निकालनी है, ठीक है। अब देखो ध्यान से समझते जाना, यहाँ पर ये जो हम लोगों ने ज्यामितियां निकाली, ठीक है, तो ये ज्यामितियों के लिए हम लोगों को ये वाला जो हिस्सा है, और ये वाला जो हिस्सा, ये हम लोगों को कैलकुलेट करना होगा, ये हमारा कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। मैं एक बार फिर से ड्रॉ करके आपको दूसरे कलर से, हाँ ब्लू कलर से दिखा देती हूँ। ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा हमारा ज्ञात हो जाएगा, क्योंकि हम लोगों को ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा पता है। क्या है हमारा, ये जो ब्लू कलर से मैंने ड्रॉ किया है ये वाला हिस्सा हमारा क्या है, ए है, है कि नहीं, ए के बराबर है, ये यही वाले हिस्से है ना, ये हिस्सा क्या है हमारा, ए है, और इस साइड का भी हमारा क्या है, इस साइड का ये वाला हिस्सा क्या है हमारा, ए है। इसको जूम आउट करके मैं फिर से ड्रॉ कर देती हूँ ताकि आप लोगों को एकदम क्लैरिटी से यहाँ पर समझ में आ जाए, ठीक है। आ, यहाँ पर मैं इसको फिर से ड्रॉ कर देती हूँ, यहाँ पे मैं ड्रॉ कर देती हूँ, ठीक है। ये हेडिंग काट लो, ये हमारा हो चुका है, बिल्कुल स्पेस थोड़ा कम हो गया। ये हमारा द्विध्रुव है, इसको मैंने जूम करके ड्रॉ कर लिया, ठीक है। इसको क्या किया मैंने, जूम करके ड्रॉ कर लिया। जूम जब किया मैंने, ये वाला बिंदु मैंने बी लिया है, ये वाला मैंने क्या लिया है, ए लिया है। ये हमारा क्या है, केंद्र बिंदु, ये दूरियां हमारी क्या है, ए है, और ये क्या है, ए है। और अभी हम लोगों को निकालना क्या है, ये हम लोगों ने यहाँ वाली लाइन को एक्सटेंड करके इसके लंबवत लाइन खींचा था, है ना। यहाँ वाली लाइन को एक्सटेंड करके ये वाला बिंदु हम लोगों ने सी माना था, और यहाँ वाली लाइन में हम लोगों ने इसके लंबवत खींचा था, इसको हम लोगों ने क्या माना था, डी। ये वाला डायग्राम हम लोगों ने देखा, ठीक है, ये वाला डायग्राम हम लोगों ने देखा। ये हम लोगों को पता है क्या, ओ ए पता है हम लोगों को, और ओ ए पता है, और क्या पता है हम लोगों को, ओ बी पता है। ये क्या है, ए के बराबर है। हमको चाहिए क्या है यहाँ पे, हमको यहाँ पे जो दूरियां चाहिए वो क्या क्या चाहिए हम लोगों को, ओ सी चाहिए यहाँ पर, और क्या चाहिए, ओ डी चाहिए, ठीक है। तो कैसे निकलेगा ये, कैसे निकलेगा, तो ये मान लेते हैं कि ये वाला कोण क्या है, थीटा। तो एकांतर कोण से ये वाला कोण भी क्या हो जाएगा, थीटा। थीटा कोण मान लेते हैं कि क्योंकि वहां पे अगर हम लोग लंबवत रेखा खींच रहे हैं तो हम लोगों के पास थीटा का मान भी कहीं ना कहीं से मिल ही जाएगा, क्योंकि हम लोगों को ये निकालना है, ओ सी और ओ डी निकालना है। तो इसके लिए हम लोग अगर कॉस थीटा निकाले, ठीक है, तो कॉस थीटा बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पर, आधार बटे कर्ण, ठीक है। तो ये वाला जो आप लोगों का हिस्सा है ये क्या है आप लोगों का, आधार है। इस त्रिभुज के लिए, कौन से त्रिभुज के लिए, O B C, O B C त्रिभुज के लिए आधार क्या है, ओ बी सी त्रिभुज, त्रिभुज ओ बी सी में आधार क्या है आप लोगों का। देखो भाई, इसके लिए आप लोगों की ज्यामिति अच्छी होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि पूरा गणित मैं नहीं पढ़ाऊंगी, फिर भी ये हिस्सा मेरे को डायरेक्ट बता देना था, बट फिर भी मैं बता रही हूँ पूरा पूरा, ठीक। तो ध्यान से देखना, आधार बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा आप लोगों का, ओ सी हो जाएगा, ठीक है। तो ये आधार ही हम लोगों को कैलकुलेट करना है, तो इसके अनुसार यहाँ पे इस, इस त्रिभुज में कॉस थीटा क्या हो जाएगा, ओ सी बटे कर्ण क्या है, ओ बी, ठीक है। तो ओ बी आप लोगों को पता है क्या, ओ सी आप लोगों को निकालना है, ओ बी पता है क्या आप लोगों को, ए, तो यहां से आप लोगों को ओ सी क्या मिल जाएगा, ए कॉस थीटा। हाय राम अब हल्का लगा है ना, हाय राम अब हल्का लगा। क्या कर रहे हैं कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था। जब ए के फॉर्म में और कॉस थीटा के फॉर्म में आया तब कहीं जा करके हम लोगों को कुछ दिमाग में क्लियर हुआ कि ये सब हम लोग कर क्यों रहे थे। ये ए कॉस थीटा ये वाली दूरी आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक है। और उसी तरीके से आप लोगों को यहाँ पर इस वाले त्रिभुज में निकालना है, तो ये वाला त्रिभुज कौन सा होगा, ये वाला त्रिभुज आप लोगों का, ये त्रिभुज होगा आप लोगों का। यहाँ पर मैं लिख देती हूँ त्रिभुज, त्रिभुज कौन सा है, ओ ओ ए डी, ठीक है, ओ ए डी। अब यहाँ पर थीटा कोण है, ठीक है, ये वाला हिस्सा आप लोगों को यहाँ पे निकालना है, ओ डी निकालना है, तो कैसे निकालोगे, ये वाला हिस्सा भी सिमिलरली क्या हो जाएगा, ये आप लोगों का आधार हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा आप लोगों का, ये आपका कर्ण हो जाएगा, ठीक है, इसी तरीके से। और ये आप लोगों का क्या हो जाएगा, लंब हो जाएगा, क्योंकि लंबवत रेखा खींची थी, मतलब कि ये आपका क्या हो गया, लंब हो गया। ठीक उसी तरीके से यहाँ पे क्या हो जाएगा, कॉस थीटा बराबर, कॉस थीटा बराबर ओ डी बटे ओ ए। तो ओ ए का मान हम लोगों को पता है, ओ डी का हम लोगों को ज्ञात करना था, ठीक है। तो यहां से आप लोगों का क्या आ जाएगा, ओ डी का मान आ जाएगा ओ डी बराबर ए कॉस थीटा, ठीक। तो यहाँ पर इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो दोनों चीजें हैं इनका मान हमारे पास क्या आ गया, ए कॉस थीटा, और इसका मान क्या आ गया, ए कॉस थीटा। क्लियर है यहां तक के सभी को क्लियर है? अब बहुत इजी हो गया। यहां पर आप लोगों को क्या मिल गया, ओ सी और ओ डी का मान मिल गया, ठीक है। मतलब कि यहां पर जो आप लोगों को ये लिखना था, ठीक है, ये वाला हिस्सा जो लिखना था इसको मैं मिटा देती हूँ यहाँ पे आप लोगों के लिए। वहां पे जो मैंने लिखा है उसको आप लोग लिख लो। यहाँ पे क्या लिखोगे, ओ डी प्लस डी पी, ठीक। तो यहाँ पर आप लोगों का सिंपल हो जाएगा, इसको थोड़ा सा छोटा लिख लेते हैं हम लोग, आर वन ये तो लिख लिया हम लोगों ने, आर वन बराबर ओ डी प्लस डी पी, ठीक है, are to बराबर ओ सी प्लस ओ पी। एक सेकेंड फिर से देख लेती हूँ मैं क्या किया था हम लोगों ने। यहाँ पे आर वन बराबर क्या लिखा हम लोगों ने, डी पी, है ना, आर वन बराबर डी पी प्लस ओ डी, ठीक है। अब are to बराबर हम लोगों ने क्या लिखा, ये ओ सी, अच्छा यहाँ पे तो माइनस आएगा ना, मतलब मैंने जो पहले लिखा था वही सही लिखा था, ठीक है। तो यहाँ पर करेक्ट कर लेना बिल्कुल। आर वन बराबर क्या हो जाएगा आप लोगों का, ओ पी माइनस ओ डी, ठीक है, आर वन बराबर ओ पी माइनस ओ डी, और are to बराबर क्या हो जाएगा, ओ सी O C plus O P, ठीक है। अब यहाँ पर जो ओ पी है, ओ पी बराबर क्या है हमारे पास, आर है, ठीक है। तो इसको मैं मिटा रही हूँ यहाँ पर से बिल्कुल, ठीक है, ये सारी चीजें मैं मिटा रही हूँ। यहाँ पे क्या है, ओ पी बराबर हमारी क्या है, आर है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर और माइनस ओ डी, ओ डी अभी अभी हम लोगों ने क्या निकाला, ए कॉस थीटा, और ओ सी भी हम लोगों ने क्या निकाला, ए कॉस थीटा। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, A cos theta R minus A cos theta, और ये are to हो जाएगा क्या, R plus A cos theta. तो ये आर वन और are to का मान अगर आप लोगों को आ गया तो यहाँ पे आप लोगों को विभव का मान लिखना बहुत ही सरल है। तो यहाँ पे पी बिंदु पर दोनों बिंदु आवेशों के कारण जो विभव होगा यहाँ से, ठीक है, वो मैं आप लोगों के लिए लिख देती हूँ। क्या हो जाएगा, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे धनात्मक आवेश के कारण दूरी क्या है, आर वन प्लस एक बटे चार pi epsilon naught minus Q बटे ऋणात्मक आवेश के दूरी कारण दूरी क्या है, are to है। आर वन और are to की दूरी हम लोगों ने निकाल ली है, अब टेंशन नहीं है। तो सबसे पहले तो एक बट क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन को नॉट को मैं क्या करती हूँ, यहाँ पे बाहर निकाल लेती हूँ, बाहर निकाल लेती हूँ, ठीक है। ब्रैकेट में हमारे पास क्या बचा, एक बटे आर वन माइनस एक बटे are to बचा। आर वन are to का मान हम लोगों ने ऑलरेडी निकाल लिया है, तो यहाँ पे हम लोग क्या रख लेते हैं, वैल्यू पुट कर लेते हैं, क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, और ये क्या हो जाएगा ब्रैकेट में एक बटे R minus A cos theta, है कि नहीं, और यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस एक बटे R minus A cos theta. भाई अब इसको आप लोगों को क्या करना है, ये आप लोगों को सॉल्व करना है। यहाँ पे पूरा कैलकुलेशन है आप लोगों का, ठीक है, कैलकुलेशन है। अब इसको आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, खुद से करना पड़ेगा सॉल्व। मैं आप लोगों को यहाँ पे डायरेक्ट फॉर्मूला लिखवा देती हूँ, डायरेक्ट फॉर्मूला लिखवा देती हूँ, आंसर लिखवा देती हूँ। कुछ नहीं है, सिंपल है, है ना, सिंपल है। क्या करोगे आप लोग, इन दोनों हिस्सा, ये वाला जो हिस्सा है इसका और इसका क्या करोगे आप लोग, एलसीएम लोगे। एलसीएम लेने के बाद इसको इधर और इसको इधर लिखोगे, ठीक है। अब ये जब आप लोग लिख लोगे तो यहाँ पर आप लोगों का जो फाइनल सॉल्यूशन है वो क्या आएगा, वो मैं आप लोगों का यहाँ पर लिख देती हूँ। फाइनल सॉल्यूशन आप लोगों का आएगा, यहाँ पे आप लोगों का फाइनल सॉल्यूशन आएगा एक बटे चार pi epsilon naught P cos theta बटे क्या आएगा आप लोगों का यहाँ पे, पी कॉस थीटा बटे आर का वर्ग, ठीक है। और ये आएगा आप लोगों का किसमें, माइनस में। तो भाई ये आपको खुद से सॉल्व करना है, ठीक है। चलो तो यहाँ तक हमारा जो हुआ वो क्या हो गया हम लोगों का, जनरल पॉइंट के केस के लिए हम लोगों ने क्या निकाल लिया, जनरल पॉइंट के केस के लिए भी हम लोगों ने यहाँ पर विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव का सूत्र निकाल लिया। तो इसको बिल्कुल मैं समराइज करके लिख देती हूँ, यहाँ पर ही लिख देती हूँ जो सबसे पहले मैंने आप लोगों को बताया था यहाँ पे, ठीक है। तो ये वाला, ये वाले हिस्से में अगर मैं लिख दूंगी तो आप लोगों को अच्छे से याद रह जाएगा, ठीक है। तो अक्षीय स्थिति में जो निकाला उसको मैंने लिखा, मैं लिख देती हूँ वी ए। क्या निकाला हम लोगों ने, पी बटे द्विध्रुव आघूर्ण बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट और आर का वर्ग, ठीक है। फिर निरक्षीय स्थिति मतलब कि वी ई के केस में हम लोगों ने क्या निकाला, विद्युत विभव जो होता है विद्युत द्विध्रुव के कारण क्या होता है, शून्य होता है। और आप लोगों का जो जनरल पॉइंट का केस है, ठीक है, ये जनरल पॉइंट का केस जो है इसमें आप लोगों ने क्या निकाला, पी कॉस थीटा बटे चार pi epsilon naught R cube, sorry R का वर्ग, ठीक है। ये क्या है, आर का वर्ग। तो ये हम लोगों ने तीन केसेस देखे, विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया, ठीक है, समराइज भी कर दिया मैंने बिल्कुल। आज की क्लास में बस आप लोगों को इतना ही पढ़ना था। समझ में आया कि नहीं भाई? थोड़ा सा ये वाला हिस्सा कॉम्प्लिकेटेड था तो इसको आप लोग जो है अच्छे से समझ लेना। अगर ना समझ में आए तो ये वाला हिस्सा आप लोग अच्छे से देख लेना, स्क्रीनशॉट ले लो। ये वाला हिस्सा आप लोगों को मैंने एकदम से दोबारा रिपीट कर करके समझाया है, मैंने आप लोगों को बिल्कुल दो बार तीन बार डायग्राम बना के बताया है, अच्छे से पढ़ के आना। सबसे पहले हमारा टॉपिक होगा एक समान विद्युत क्षेत्र में रखे द्विध्रुव के कारण आघूर्ण, ठीक है। तो मैं आप लोगों का स्थितिज ऊर्जा का टॉपिक तो क्विकली स्टार्ट करूंगी, पर स्टार्ट करने से पहले मैं ये टॉपिक इसलिए कवर करवा रही हूँ क्योंकि ये टॉपिक आप लोगों का जो है वो काम आएगा जब आप लोग यहाँ पर क्या करोगे, द्विध्रुव के कारण जब स्थितिज ऊर्जा जो है पढ़ोगे, ठीक है। तो ये टॉपिक आप लोगों को समझना बहुत जरूरी है। वैसे ये फर्स्ट चैप्टर से रिलेटेड टॉपिक है, बट बिल्कुल मैं आप लोगों को यहाँ पर इस सेकेंड चैप्टर में इसको इसलिए कवर करवा रही हूं क्योंकि ये दोनों टॉपिक्स यहाँ पर एक दूसरे से रिलेटेड है, ठीक है, एक दूसरे से रिलेटेड है, तो एक साथ पढ़ाने में मुझे भी आसानी होगी और आप लोगों को भी समझ में आएगा क्योंकि हम लोग कंपैरिजन करके पढ़ पाएंगे, ठीक है। विद्युत स्थितिज ऊर्जा और बाह्य क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा तो मैं आप लोगों को समझा ही दूंगी जब हम लोग बाह्य क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग एक बिंदु आवेश के कारण देखेंगे, फिर हम लोग क्या करेंगे, दो बिंदु आवेश के कारण स्थितिज ऊर्जा देखेंगे, फिर हम लोग क्या करेंगे, बहुत सारे बिंदु आवेशों के कारण देखेंगे स्थितिज ऊर्जा। तो इस तरीके से अनेक आवेशों के कारण स्थितिज ऊर्जा, जैसे कि हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र, विद्युत विभव, है ना, कैलकुलेट किया एक बिंदु आवेश के कारण, दो बिंदु आवेश के कारण, बहुत सारे आवेश के कारण, तो उसी तरीके से हम लोगों को यहाँ पे स्थितिज ऊर्जा कैलकुलेट करना है। देन सबसे लास्ट में, क्लास के सबसे लास्ट में हम लोग विद्युत विभव से रिलेटेड कुछ रियल एग्जाम्पल्स देखेंगे। देखो भाई, लाइफ के रिलेटेड रियल एग्जाम्पल्स देखना भी बहुत जरूरी है, ठीक है। अब जब ये रियल एग्जाम्पल्स आप लोग देखते रहोगे तो अब आप लोगों को मजा आएगा पढ़ने में, समझ में आएगा कि आप लोग पढ़ क्यों रहे हो, ठीक है। जब आप लोगों को समझ में आएगा कि पढ़ क्यों रहे हो, तब आप लोगों को क्या होगा, पढ़ने में इंटरेस्ट आएगा, ठीक है। पढ़ने में इंटरेस्ट लाना है तभी आप लोगों का क्या बढ़ पाएगा, पढ़ने में इंटरेस्ट लाने से आप लोगों का फोकस बढ़ पाएगा। अगर आप लोग फोकस्ड होके क्लास देखोगे तभी आप लोग जो है अच्छे से पढ़ पाओगे। तो बिल्कुल आप लोगों का एकदम सिंगल फोकस रहना चाहिए। मैं हमेशा बताती हूँ, एंड अगर आप लोगों को अपने एग्जाम में सक्सेसफुल होना है तो आप लोगों को मेजर करते रहना है कि आप लोगों ने कितना कर लिया है, किस टॉपिक को आप लोगों ने कितना परसेंट प्रिपेयर कर लिया है, कितने उसके न्यूमेरिकल क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लिए हैं। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को टॉपिक्स पढ़ा रही हूँ। लास्ट लेक्चर में मैं आप लोगों को न्यूमेरिकल्स भी करवाऊंगी। ये आज जो आप लोगों का स्थिर विभव का जो लेक्चर्स है आज खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट लेक्चर से हम लोग धारिता के कॉन्सेप्ट्स पढ़ेंगे एंड फिर लास्ट लेक्चर में मैं आप लोगों को जो है इन स्थिर विद्युत और विभव तथा धारिता से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करवाऊंगी। सारी प्रैक्टिसेस आप लोगों को खुद से करते रहनी है, सेल्फ स्टडी आप लोगों को बुक से बिल्कुल जो है करते रहना है। चलो भाई फाइनली स्टार्ट कर लेते हैं। विद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत द्विध्रुव के कारण जो हम लोगों ने विभव जो कैलकुलेट किया था, ठीक है, विभव जो कैलकुलेट किया था, ठीक है, आ, उसी तरीके से यहाँ पर हम लोगों को करना क्या है, उसी तरीके से हम लोगों को, हाँ भाई, उसी तरीके से जो विद्युत द्विध्रुव के कारण हम लोगों ने विभव कैलकुलेट किया था, स्थितिज ऊर्जा का भी हम लोगों को क्या करना है, बाह्य क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा विद्युत द्विध्रुव के कारण हम लोगों को कैलकुलेट करनी है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आप लोगों को रिवाइज करवा देती हूँ। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव में हम लोगों ने अक्षीय स्थिति और निरक्षीय स्थिति और हम लोगों ने क्या देखा था, जनरल पॉइंट के केस के लिए देखा था, ठीक है, क्या देखा था, जनरल पॉइंट के केस के लिए देखा था, ठीक है। आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा हम लोग क्विकली रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है, रिकैप कर लेते हैं। हम लोग पिछले लेक्चर में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था, रिकैप कर लो फटाफट से, ठीक है। सो हम लोगों ने फॉर्मूलाज देखे थे तीनों के केस के लिए। हम लोगों ने किसी पी बिंदु पर विभव निकाला था, तो अक्षीय स्थिति में विभव हम लोगों को क्या मिला था, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर का वर्ग। और निरक्षीय स्थिति में किसी पी बिंदु पर जो विभव हो रहा था उसका मान हम लोगों को क्या मिल रहा था, शून्य मिल रहा था। और जनरल पॉइंट के केस में जो हम लोगों को विभव का सूत्र मिल रहा था वो माइनस पी कॉस थीटा बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर का वर्ग। ये हम लोगों को क्या मिल रहा था, जनरल पॉइंट के केस में सूत्र मिल रहा था। तो ये हम लोगों ने पिछली क्लास में कवर किया था। आज की क्लास में हम लोग क्या पढ़ेंगे, एक समान विद्युत क्षेत्र में रखे विद्युत द्विध्रुव पर आघूर्ण पढ़ेंगे। देखो ये हम लोगों ने द्विध्रुव पर विभव पढ़ा था, साथ ही साथ यहाँ पर मैं साथ ही साथ अक्षीय और निरक्षीय स्थिति के लिए विद्युत क्षेत्र का भी सूत्र लिख सक देती हूँ। बार बार इसलिए लिखती हूँ ताकि आप लोगों को रिवाइज होता रहे, ठीक है। किसी भी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र पर सॉरी किसी भी बिंदु पर विद्युत द्विध्रुव के कारण जो विभव का हम लोगों को सूत्र मिल रहा था ये था चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर का क्यूब मिल रहा था, ठीक है। ये अक्षीय स्थिति के केस में, निरक्षीय स्थिति के केस में यहाँ पे विभव तो शून्य था, पर हमारा विद्युत क्षेत्र जो है वो क्या रहेगा, उपस्थित रहेगा। ये मिल रहा था पी बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, ये आर क्यूब मिल रहा था। और यहाँ पर यहाँ पर आप लोगों ने जनरल पॉइंट का भी केस देखा होगा, वहां पर आप लोगों को जो है आ, सूत्र मिलता है सेम यही लगता है आप लोगों का, क्या पी बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर का क्यूब होगा यहाँ पे, जैसे यहाँ पर आर का वर्ग है, पर यहाँ पर जैसे कॉस थीटा है ना, तो वहां पे क्या होता है, वर्गमूल three cos theta plus one, ठीक है। ये जनरल पॉइंट के केस में आप लोगों को विद्युत क्षेत्र का जो है वो सूत्र मिलता है। तो आप लोगों को थोड़ा बहुत सेल्फ स्टडी करना है, बुक से करना है। मोस्टली 90-95% चीज़ें मैं यहाँ पे आप लोगों को क्लास में बता देती हूँ, पर थोड़ा बहुत मेहनत आप लोगों को खुद से भी करते जाना है, ठीक है। तो ये तो हम लोगों ने पिछली क्लास में पढ़ा था और पिछली क्लास से रिलेटेड पिछले चैप्टर का सूत्र भी मैंने आप लोगों को रिवाइज करवा दिया। क्विकली स्टार्ट करते हैं हम लोग, एक समान विद्युत क्षेत्र में रखे विद्युत द्विध्रुव पर आघूर्ण, ठीक है। अब विद्युत द्विध्रुव पर आघूर्ण एक समान विद्युत क्षेत्र में रखे, मतलब कि जो हम लोगों ने अभी निरक्षीय स्थिति और अक्षीय स्थिति पढ़ा उससे थोड़ा हटकर है यहाँ पर। तो ये क्या है भाई, ये द्वि विद्युत द्विध्रुव पर आघूर्ण क्या है, ये क्या है, तो इसको हम लोग समझते हैं। ये थोड़ा नया कॉन्सेप्ट है। देखो अभी हम लोगों ने क्या रखा था, इस तरीके से हम लोग द्विध्रुव ले रहे थे समान परिमाण के, जो इस तरीके से रखा हुआ था, ठीक है। और ये जो है वो किस पर रखा हुआ था, एक्स अक्ष पर रखा हुआ था, ठीक है। कहाँ पर रखा हुआ था, एक्स अक्ष पर रखा हुआ था। अब इनके कारण क्या होगा उत्पन्न, इनके कारण विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा। मान लो कि कोई एक समान विद्युत क्षेत्र में हम लोग क्या करते हैं, इस तरीके से किसी द्विध्रुव आघूर्ण को रखते हैं। तो जब इस तरीके से हम लोग एक्स अक्ष में रखते हैं, ठीक है, तो यहां पर जो है इन द्विध्रुव आघूर्ण पर जो है, इन द्विध्रुव आघूर्ण पर, मतलब कि ये एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा हुआ है इस तरीके से अक्षीय स्थिति पर, तो यहाँ पर जो है कोई भी आघूर्ण जो है, यहाँ पर कोई भी बल आघूर्ण, ये जो है द्विध्रुव पर आघूर्ण मतलब कि बल आघूर्ण की बात कर रहा है, तो यहाँ पर जो है कोई भी बल आघूर्ण क्रिएट नहीं होगा, मतलब कि यहाँ पर कोई भी बल आघूर्ण उत्पन्न नहीं होगा। इसीलिए अभी तक जो हम लोगों ने पढ़ा वहां पर हम लोगों ने बिल्कुल भी किसी भी प्रकार के बल आघूर्ण की चर्चा नहीं करी, बल आघूर्ण की बात नहीं करी, ठीक है। ये बल आघूर्ण जो होता है ये उत्पन्न कब होता है, जो ये अक्ष पर ना होकर ये इस तरीके से अगर इसी विद्युत क्षेत्र, मतलब इसी एक समान विद्युत क्षेत्र में अगर इस तरीके से कहीं पर तिरछा कोई द्विध्रुव रखा हो, किसी थीटा कोण पर द्विध्रुव रखा हो, तब ये बल आघूर्ण जो है इसका ये जो है रोल में आता है, ये जो है आ, हमारे मतलब कि हमारे सिलेबस में आएगा, हम लोगों को पढ़ने के लिए आएगा। तो आप लोग बोलोगे कि अरे यार मैम अभी तक ही सही था, जब तक कि वो इस तरीके से सीधी लाइन में रखा हुआ था, अब थीटा कोण पे रख के हमारा सिलेबस आप और बढ़ा दिए, तो क्या करे भाई, आपको तो पढ़ना पड़ेगा। यहाँ पर बाह्य क्षेत्र में विद्युत द्विध्रुव के कारण स्थितिज ऊर्जा कैलकुलेट करनी है, तो यहाँ पर आप लोगों को बल आघूर्ण का सूत्र निकालना पड़ेगा। बल आघूर्ण के सूत्र से ही आप लोग क्या कर पाओगे, बाह्य क्षेत्र पर रखे विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण के कारण, विद्युत द्विध्रुव के कारण आप लोग क्या करोगे, स्थितिज ऊर्जा कैलकुलेट कर पाओगे, ठीक है। तो ये बल आघूर्ण होता कहाँ है, क्या है भाई, ये बल आघूर्ण आता कहाँ से है, कैसे आता है, ठीक है। तो देखो आप लोग यहाँ पर इसका मतलब समझ पा रहे हो, शब्द का मतलब यहाँ पर बल शब्द है, ठीक है। तो बल आघूर्ण को जो है हम लोग टाउ से प्रदर्शित करते हैं, इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, टाउ, ठीक है। अंग्रेजी में बोलते हैं टाउ और टॉर्क बोलते हैं अंग्रेजी में, क्या बोलते हैं, टॉर्क, ठीक है। तो ये टाउ या टॉर्क या जो बल आघूर्ण है ये जो उत्पन्न होता है वो एक तरह के बल के कारण होता है। ये कौन सा बल है भाई, अब यहाँ पर कौन सा बल लगने लगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने आप लोगों को बताया कि जब विद्युत द्विध्रुव जो है इस तरीके से अगर किसी थीटा कोण पर रखा रहेगा तब जाकर के ये बल आघूर्ण जो है वो रोल में आएगा, ठीक है, उसका रोल आएगा, अदरवाइज उसका कोई भी रोल नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्यों आता है, तो यहाँ पर ये जो कैसे आता है इसको समझने के लिए मैं फिर से आप लोगों को ये डायग्राम बना के बता रही हूँ। तो स्टेप बाय स्टेप मैं बना रही हूँ, आप लोग भी मेरे साथ बनाते जाओ। ये मैंने क्या बनाया, एक समान विद्युत क्षेत्र बनाया। क्या बनाया, एक समान विद्युत क्षेत्र। अब इस एक समान विद्युत क्षेत्र में मैंने क्या करा, इस तरीके से मैंने जो है ये थीटा कोण पर, ठीक है, थीटा कोण पर मैंने क्या रखा, ये विद्युत द्विध्रुव को रखा मैंने, ठीक है, विद्युत द्विध्रुव, ये माइनस आवेश, ये प्लस आवेश, ठीक है, माइनस आवेश, ये प्लस आवेश, ठीक है। तो होता क्या है, सबसे पहले इसका केंद्र बिंदु ले लेती हूँ मैं। केंद्र बिंदु जैसे कि हमेशा भी हम लोग लेते आ रहे थे, ओ बिंदु, और इनके बीच की दूरी क्या है, इनके बीच की दूरी है वो क्या है, टू ए, जैसे कि हम हमेशा से लेते हुए आ रहे हैं, ठीक है। अब ये एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा हुआ है, परंतु यहाँ पर एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा हुआ तो है, परंतु ये विद्युत क्षेत्र की दिशा में नहीं रखा हुआ है, ठीक है। क्या बोला मैंने, ध्यान से सुनो, एक समान विद्युत क्षेत्र में तो रखा हुआ है पर एक समान विद्युत क्षेत्र की दिशा में नहीं रखा हुआ है। देखो ये वाला जो हमने सीखा था यहाँ पर, ये क्या थी, हमारे विद्युत क्षेत्र की दिशा थी, मतलब एक्स अक्ष की तरफ में हमारा क्या था, विद्युत क्षेत्र का दिशा था। तो यहाँ पर जो हम लोगों को द्वि द्विध्रुव आघूर्ण मिला था, तो सबसे पहले जब मैंने आप लोगों को द्विध्रुव आघूर्ण के बारे में बताया था तो ये भी बताया था कि द्विध्रुव आघूर्ण जो है, द्विध्रुव आघूर्ण जो है, ठीक है, द्विध्रुव आघूर्ण यहाँ से आप लोगों का माइनस से प्लस की दिशा की ओर होता है, ठीक है, माइनस से प्लस की ओर होता है। और यहाँ पर एक समान विद्युत क्षेत्र में इस तरीके से हमारे पास द्विध्रुव आघूर्ण रखा हुआ था, ये द्विध्रुव द्विध्रुव रखा हुआ था, ये जो द्विध्रुव है ना, ये जो द्विध्रुव है ना, ये क्या है आपका द्विध्रुव, ध्यान से सुनना, हाँ, ये जो द्विध्रुव है ना, ये आप लोगों का क्या है, अलाइंड है। अलाइंड का मतलब क्या हुआ, इस विद्युत क्षेत्र की रेखा की दिशा में है, ठीक है। द्विध्रुव यहाँ पे लिख देती हूं मैं, ध्यान से समझना इसको। द्विध्रुव जो है क्षेत्र की दिशा में है, किस कौन से क्षेत्र की दिशा में, विद्युत क्षेत्र की दिशा में है, ठीक है। तो क्योंकि ये विद्युत क्षेत्र की दिशा में है तो ये ऑलरेडी क्या है, विद्युत क्षेत्र के समानांतर है, यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की दिशा में अलाइंड है, ठीक है। तो इसी वजह से यहाँ पर जो है कोई भी बल, यहाँ पर कोई भी बल आघूर्ण कार्य नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा बल आघूर्ण, क्यों नहीं आएगा यहाँ पर, क्योंकि जब इस तरीके से दिशा में होता है तो इसको कोई भी जो है यहाँ पर कोई भी बल नहीं लगता है जो इसको विद्युत क्षेत्र में लाने का प्रयास करे। परंतु जब हम लोग क्या करते हैं, इसको इस तरीके से थीटा कोण पर इस तरीके से तिरछा अगर हम लोग रख देते हैं, ठीक है, तो होता क्या है, यहाँ पर ये, यहाँ पर इनके ध्रुवों पर, इनके ध्रुवों पर, ध्रुव क्या है यहाँ पे जो आ, मतलब प्लस आवेश और माइनस आवेश के जो कोने हैं, ठीक है, ये क्या है, दो ध्रुव है, इसीलिए तो हम लोग इनको क्या बोलते हैं, विद्युत द्विध्रुव बोलते हैं। और इनके ध्रुवों पर क्या होता है, इनके ध्रुवों पर इस इस पर आवेश के कारण, इस आवेश के कारण और इस विद्युत क्षेत्र के कारण जो है एक तरह का बल कार्य करने लगता है। तो बल बराबर विद्युत आवेश के केस में हम लोगों ने पढ़ा था क्या, आवेश गुणा विद्युत क्षेत्र। क्या पढ़ा था, आवेश गुणा विद्युत क्षेत्र। तो जब ये कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पढ़ा था F बराबर क्यू ई, तो वहां पर हम लोगों ने ये भी देखा था कि जो विद्युत क्षेत्र होता है वो क्या होता है, स्थिर विद्युत बल की दिशा में होना चाहिए। तो यहाँ पर क्या था कि ये जो विद्युत क्षेत्र था वो इस द्विध्रुव के कारण जो हमारा स्थिर विद्युत बल था उनकी दिशा में था, ठीक है, उनकी दिशा में था, तो इसीलिए वहां पर कोई भी बल कार्य नहीं कर रहा था उनको दिशा में लाने के लिए। पर यहाँ पर क्या है, तिरछा है, इस तरीके से इंक्लाइंड है। तो होगा क्या, इन ये जो किनारे हैं, ये जो विद्युत द्विध्रुव के जो किनारे हैं, ध्रुव हैं, जो क्या है, जो ध्रुव है, तो इन ध्रुवों पर एक तरह का बल कार्य करेगा। इस बल का कार्य क्या होगा, इस बल का कार्य क्या होगा, ये बल जो है इन आवेशों को क्या करेगा, इस विद्युत क्षेत्र की दिशा में लाने का प्रयास करेगा। क्या करेगा, यहाँ पे इन आवेशों को जो है विद्युत क्षेत्र की दिशा में लाने का प्रयास करेगा, जो कि अभी नहीं है। तो यहाँ पे हो क्या रहा है, आवेशों को, मतलब इस विद्युत द्विध्रुव को, विद्युत द्विध्रुव को, इन ध्रुवों को क्या कर रहा है, इन ध्रुवों को विद्युत क्षेत्र की दिशा में जो लाने का प्रयास हो रहा है, यही यहाँ पे जो है वो बल कहला रहा है। और इस बल का जो नाम दिया जाता है वो क्या नाम दिया जाता है, प्रत्यानयन बल। तो आप लोगों ने प्रत्यानयन बल जो है इलेवेंथ क्लास में भी पढ़ा होगा कि जहां पर भी क्या करते हैं, अलाइंड करने का प्रयास किया जाता है, ठीक है, तो वो प्रयासरत बल ही क्या कहलाता है, प्रत्यानयन बल कहलाता है। और इस प्रत्यानयन बल के कारण हम लोगों को यहाँ पर एक नई भौतिक राशि मिलती है, बल आघूर्ण। क्या मिलती है यहाँ पे, बल आघूर्ण, जिसको हम लोग क्या करते हैं, टाउ से प्रदर्शित करते हैं, जिसको अंग्रेजी में टॉर्क बोलते हैं। और ये बल आघूर्ण की मदद से ही हम लोग क्या करते हैं, बाह्य क्षेत्र में द्विध्रुव के कारण स्थितिज ऊर्जा कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। तो स्थितिज ऊर्जा कैलकुलेट करने के लिए उसके बारे में तो बाद में पढ़ेंगे, पर पहले हम लोगों को जो अगला टॉपिक हमारा स्थितिज ऊर्जा पढ़ना है उसके लिए जो चाहिए रिक्वायर्ड चीज है उसको हम लोग जल्दी से यहाँ पर क्विकली समझ लेते हैं। बहुत छोटा सा है, स्मॉल, फटाफट से मैं बता देती हूँ। मेन जो थ्योरी समझाना था वो मैंने आप लोगों को समझा दिया है, ठीक है। अब होगा क्या, फिर से यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए जो है क्विकली यहाँ पर डायग्राम बना देती हूँ, डायग्राम बना देती हूँ क्विकली आप लोगों के लिए। ये आप लोगों का क्या रखा हुआ है, विद्युत क्षेत्र रखा हुआ है। अब इस विद्युत क्षेत्र में अगर आप लोगों के क्या है, अगर आप लोगों के पास क्या है, कोई द्विध्रुव है, ठीक है, ये इसका केंद्र बिंदु है, ठीक है। अब ये जो है यहाँ पर इस क्षैतिज रेखा से क्या है, थीटा थीटा कोण पर है, और ये क्या है आप लोगों के विद्युत क्षेत्र की दिशा है। और यहाँ पर ये ध्रुवों के पास हमारे पास क्या लग रहा है, ध्रुवों के पास हमारा प्रत्यानयन बल लग रहा है। तो धनात्मक आवेश के पास जो प्रत्यानयन बल होगा वो क्या होगा, धनात्मक क्यू ई होगा। ऋणात्मक आवेश के पास जो प्रत्यानयन बल होगा ये क्या होगा आप लोगों का, ये जो होगा वो माइनस क्यू क्यू ई होगा, क्योंकि ये एक धनात्मक आवेश पर लग रहा है, एक ऋणात्मक आवेश पर लग रहा है। दोनों ही क्या करेंगे, जैसे कि मान लो कि ये क्या रखा है, पेन रखा है, दोनों ही क्या करेंगे, इस द्विध्रुव को इस तरीके से क्या करेंगे, इस द्विध्रुव को इस तरीके से इस विद्युत क्षेत्र की दिशा में लाने का प्रयास करेंगे, ये प्रत्यानयन बल होगा।
ठीक है, अब इस प्रत्यानयन बल के कारण यहाँ पर ये देख लो, मतलब कि ये दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे को यहाँ पर जो है आ, मतलब विद्युत क्षेत्र की दिशा में लाने का प्रयास तो करेंगे, है ना। तो ये तो आप लोगों को प्रत्यानयन बल तो मिल गया, परंतु यहाँ पर अगर आप लोगों को क्या निकालना हो, बल आघूर्ण निकालना हो, क्या निकालना हो, बल आघूर्ण टाउ निकालना हो, तो बल आघूर्ण टाउ निकालने के लिए कैसे निकालेंगे, जैसे कि हम लोग द्विध्रुव आघूर्ण निकाले थे ना, वैसे ही हम लोगों का क्या निकलेगा यहाँ पे, बल आघूर्ण निकलेगा। ठीक है, तो बल आघूर्ण द्विध्रुव आघूर्ण था तो वहां पे हम लोगों ने क्या लिया था, आवेश का परिमाण और उन दोनों के बीच की दूरी। क्या लिया था हम लोगों ने, आवेश का परिमाण और उन दोनों के बीच की दूरी। यहाँ पर हम लोग क्या लेंगे, यहाँ पर हम लोग क्योंकि ये बल आघूर्ण है तो यहाँ पे हम लोग बल का, यहाँ पे हम लोग क्या लेंगे, किसी एक बल का परिमाण लेंगे, यहाँ पे हम लोग बल का परिमाण लेंगे और क्या लेंगे, इन दोनों के बीच की दूरी, मतलब कि यहाँ पर जो प्रयासरत बल है इनके बीच की दूरी, तो मतलब ये वाली दूरी हम लोगों को यहाँ पे कैलकुलेट करनी पड़ेगी। क्या करनी पड़ेगी, ये वाली दूरी हम लोगों को यहाँ पे आ, ये वाली नहीं, ये दूरी कैलकुलेट करनी पड़ेगी। क्या करनी पड़ेगी, ये दूरी कैलकुलेट करनी पड़ेगी। क्यों ये दूरी, ये वाली दूरी क्यों, क्योंकि देखो यहाँ पे जैसे कि ये द्विध्रुव आघूर्ण रखा हुआ है, ठीक है, अब ये क्या है, विद्युत क्षेत्र की दिशा है, तो जब ये क्या होगा, ये वाला जो हिस्सा है वो यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा, और ये वाला जो हिस्सा है वो कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा। तो होगा क्या, जो प्रयासरत बल यहाँ पर लग रहा है, ठीक है, प्रत्यानयन बल जो लग रहा है उसका काम क्या हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, उसका काम पूरा हो जाएगा। तो मान लो कि ये जो है पहले क्या है, थीटा कोण पर रखा है, थीटा नॉट से थीटा वन। अब ये क्या कर रहा है, इसको थीटा थीटा नॉट कोण से, मतलब प्रारंभिक कोण से इस कोण पर लाने के लिए प्रयास कर रहा है, प्रारंभिक कोण से क्या कर रहा है, इस कोण पर लाने के लिए प्रयास कर रहा है। तो हम लोगों को यहाँ पे बल आघूर्ण निकालना पड़ेगा। तो ये वाली जो दूरी है ना, ये वाली दूरी ये कैसे कैलकुलेट होगी, क्योंकि देखो ये वाले हिस्से का मान हम लोगों को पता है ए, ठीक है। तो अगर हम लोग यहाँ पर यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, कॉस थीटा, यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, कोण, ये जो कोण है हमारा, ठीक है, ये हमारा थीटा है, ये वाली दूरी हमारी ए है। अगर ये दूरी हम लोगों को निकालनी है तो हम लोगों को क्या निकालना पड़ेगा, साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, साइन थीटा बराबर आपका लंब बटे कर्ण हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, लंब जो है वो आपका, ये वाली दूरी आपकी क्या हो जाएगी, लंब हो जाएगी, ठीक है। तो मान लो ये वाली दूरी को हम लोग d लिख लेते हैं, ठीक है, d लिख लेते हैं दूरी को, और लंब बटे कर्ण, कर्ण जो हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा, तो ये वाली जो दूरी d हम लोगों को निकालनी है वो क्या आ जाएगी, ए साइन थीटा आ जाएगी। क्या आ जाएगी, ए साइन थीटा आ जाएगी। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बल आघूर्ण बताया, तो बल आघूर्ण के लिए यहाँ पे हम लोगों को किसी एक बल का परिमाण और क्या लिखना है, यहाँ पर बल का परिमाण और क्या लिखना है, लंबवत दूरी लिखनी है। क्या लिखनी है, लंबवत दूरी लिखनी है। तो यहाँ पर जो दूरी हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, ए साइन थीटा, ठीक है, ये दूरी क्या हो जाएगी, ए साइन थीटा। तो यहाँ पे हम लोग बल का परिमाण रख देते हैं, टाउ बराबर क्या हो जाएगा, क्यू ई, क्यू ई गुणा क्या हो जाएगा, ए साइन थीटा, ठीक है। लिख लो फटाफट से, टाउ बराबर क्या हो जाएगा, क्यू ई, क्यू ई into A sine theta. ठीक है, अब अगर हम लोगों को क्या करना, ये हम लोगों का क्या है, धनात्मक आवेश के लिए निकल गया, ठीक है, धनात्मक आवेश के लिए निकल गया, ठीक है। अगर हम लोगों को इस ऋणात्मक आवेश के लिए निकालना हो, ठीक है, ये वाला टाउ हम लोगों को निकाल लिया, ये क्या है, धनात्मक आवेश के कारण। अगर हम लोगों को ऋणात्मक आवेश के कारण निकालना हुआ तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ये हम लोग लिख लेते हैं धनात्मक आवेश के कारण, ऋणात्मक आवेश के कारण भी यही हो जाएगा, क्योंकि हम लोगों को यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ क्या लेना है, बल का परिमाण लेना है, ठीक है। और यहाँ से जो ये वाली दूरी हो जाएगी, ये वाली दूरी भी आप लोगों की क्या हो जाएगी, ए साइन थीटा ही हो जाएगी, ठीक है। सेम वैसी ही दूरी आप लोगों को कैलकुलेट करना है, क्योंकि एकांतर कोण से ये वाला कोण आपका थीटा हो जाएगा, और जैसे हम लोगों ने पहले दूरी निकाला सेम वैसे ही आप लोगों का यहाँ पे क्या निकल जाएगा, दूरी निकल जाएगा, ये क्या हो जाएगा, ए साइन थीटा, ठीक है। अब अब ये धनात्मक और ऋणात्मक, तभी तो जाकर के यहाँ पर टोटल इस द्विध्रुव के कारण हम लोगों को कुल बल आघूर्ण निकल पाएगा। तो यहाँ पे नेट बल आघूर्ण, नेट बल आघूर्ण मतलब कुल बल आघूर्ण जो होगा वो इस धनात्मक आवेश के कारण बल आघूर्ण और इस ऋणात्मक आवेश के बल आघूर्ण को जब हम लोग जोड़ेंगे तब हम लोगों को मिलेगा। तो ये क्या है हमारा Q E A sine theta plus Q E A sine theta, ठीक है। अब हम लोगों को इनको जोड़ने से क्या मिल जाएगा, हम लोगों को यहाँ पर ये मिल जाएगा कुल बल आघूर्ण बराबर two Q A E sine theta, ठीक है। अब ये वाला हिस्सा तो मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया है, द्विध्रुव आघूर्ण तो आप लोगों ने पढ़ा ही है। ये वाला हिस्सा और कुछ नहीं बल्कि आप लोगों का क्या है, ये वाला हिस्सा आप लोगों का द्विध्रुव आघूर्ण ही है। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, पी ई साइन थीटा। क्या लिख सकते हैं हम लोग, पी ई साइन थीटा लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये दोनों जो हैं, ये दोनों हमारी जो बल, हमारा जो द्विध्रुव आघूर्ण और जो विद्युत क्षेत्र है, दोनों ही क्या है, हमारी सदिश राशियां हैं। इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, टाउ बराबर ये हो जाएगा पी क्रॉस ई। ये पी क्रॉस ई कैसे हुआ, क्योंकि आप लोगों ने यहाँ पर आ, मतलब आप लोगों ने पढ़ा होगा जब भी साइन थीटा आता है तो वहां पर क्या होता है, दो सदिश राशियों का क्रॉस प्रोडक्ट होता है। जब भी साइन थीटा आता है तो दो सदिश राशियों का क्रॉस प्रोडक्ट होता है, ठीक है। तो वही क्रॉस प्रोडक्ट हम लोगों ने यहाँ पर कर दिया, तो ये हम लोगों को क्या मिल गया, ये हम लोगों को मिल गया जो एक समान विद्युत क्षेत्र में है ना, एक समान विद्युत क्षेत्र में रखे द्विध्रुव के कारण जो हम लोगों को बल आघूर्ण का सूत्र है वो क्या मिल गया, टाउ बराबर पी क्रॉस ई, ठीक है। या फिर क्या लिख सकते हैं हम लोग इसको, टाउ बराबर पी ई साइन थीटा। ये अदिश रूप में है, ये सदिश रूप में है, ठीक है। यही चीज हम लोगों को काम आएगा, ठीक है। तो जो चीज, जिस चीज की हम लोगों को जरूरत थी वो हम लोगों ने पढ़ लिया यहाँ पर। जल्दी से हम लोग अब विद्युत स्थितिज ऊर्जा के कॉन्सेप्ट को भी समझ लेते हैं, ठीक है। क्या समझ लेते हैं, विद्युत स्थितिज ऊर्जा बहुत ईजी है, बहुत आसान है, इसमें कुछ भी नहीं रखा है। जैसे कि हम लोगों ने क्या पढ़ा था इस तरीके से, आ, मतलब शुरुआत से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं। विभवांतर का कॉन्सेप्ट याद कर लो। विभवांतर का जब कॉन्सेप्ट आप लोगों ने पढ़ा था विभवांतर का कॉन्सेप्ट आप लोगों ने पढ़ा था तो क्या पढ़ा था, इस ए बिंदु से इस बी बिंदु तक के किसी बिंदु आवेश को ले जाने के लिए जो किया गया कार्य है, ठीक है, अगर आप लोगों का आवेश जो है वो एकांक आवेश है तो यहाँ पे किया गया कार्य ही क्या होता है, विद्युत विभव, विभव के बराबर होता है या दोनों बिंदुओं के विभवांतर के बराबर होता है, ठीक है, दोनों बिंदुओं के विभवांतर के बराबर होता है या फिर इनके बीच के विभव के बराबर होता है। इसका मतलब क्या हो रहा था कि इस बिंदु पर विभव इसका वी ए और इस बिंदु पर इसका विभव वी बी, तो इनके बीच का जो विभवांतर है V A minus V B बराबर क्या होगा, वी होगा, और इनके बीच का जो किया गया कार्य है वो क्या होगा, विद्युत विभव के बराबर ही होगा। अगर इस क्यू आवेश का कोई परिमाण है तो क्या हो गया, W बराबर आप लोगों का क्या मिल रहा था, क्यू वी मिल रहा था, क्या मिल रहा था, W बराबर क्यू ई। और यहाँ पर अगर विभवांतर के रूप में अगर हम लोग लिख रहे थे तो A से B तक के ले जाने के लिए जो किया गया कार्य है वो क्या हो रहा था, V A minus V B हो रहा था, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर इस प्लेट का जो विभव वी ए है, ठीक है, इस प्लेट का विभव क्या है, वी बी है, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, तो इस वजह से यहाँ पर इनकी स्थितिज ऊर्जा भी होगी। क्यों ऊर्जा स्थितिज होगी, क्योंकि यहाँ पर आवेश को हम लोगों ने क्या कर दिया है, आवेश को इन दोनों प्लेटों में हम लोगों ने संचित करके रखा है, सुरक्षित करके रखा है, ठीक है। तो क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पर आवेश को सुरक्षित करके रखा है इसलिए क्या होगा, यहाँ पर इस बिंदु पर इसकी जो है, इस बिंदु पर इसकी जो है क्या होगी, इस बिंदु पर कुछ ना कुछ ऊर्जा होगी। क्या होगी, कुछ ना कुछ ऊर्जा होगी। तो यहाँ पर इस ए बिंदु पर जो ऊर्जा है उसको हम लोग क्या करते हैं, यू ए से प्रदर्शित करते हैं, और यहाँ पर इस बी बिंदु पर जो ऊर्जा है उसको हम लोग क्या करते हैं, यू बी से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो यही आप लोगों की क्या कहला रही है, यहाँ पे विस्तृत विद्युत स्थितिज ऊर्जा कहला रही है, ठीक है। और जो कार्य करने की क्षमता है, कार्य करने की जो क्षमता है वही आप लोगों की क्या कहलाती है, ऊर्जा कहलाती है। मतलब कि जो हम लोग क्या करते हैं, कार्य का कैलकुलेशन करते हैं, वही काम आता है हम लोगों को कब, ऊर्जा का कैलकुलेशन करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर जो आप लोगों ने ये कार्य निकाला है, ठीक है, कार्य निकाला है, यही क्या होगी, यही आप लोगों की स्थितिज ऊर्जा होगी। और इस ए से बी बिंदु तक के लिए अगर हम लोग इस तरीके से कार्य लिखे, ठीक है, तो ये आप लोगों का क्या हो जाएगा, U A minus U B बराबर Q V A minus V B. यही आप लोगों की क्या है, जो किया गया कार्य है वही आप लोगों की स्थितिज ऊर्जा है। इसका मतलब कुछ नया नहीं पढ़ना है हम लोगों को, कार्य कैलकुलेट करना हम लोग ऑलरेडी सीख चुके हैं। कार्य कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे हम लोगों को स्थितिज ऊर्जा भी मिल जाएगी। बस हाँ, मतलब कि थोड़े कॉन्सेप्ट को और मतलब एक्स, हम लोगों को एक्सप्लेनेशन को यहाँ पर देखना है कि कैसे होगा, क्या होगा, लिख लिख के प्रैक्टिस करनी है आप लोगों को। तो ये तो हो गई आप लोगों की स्थितिज ऊर्जा, बस इतना ही है आप लोगों का विद्युत स्थितिज ऊर्जा में। अब हम लोग आगे देखेंगे, क्या देखेंगे, बाह्य क्षेत्र में, क्या देखेंगे हम लोग, बाह्य क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा देखेंगे। देन हम लोग देखेंगे द्विध्रुव के कारण बाह्य क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा, ठीक है। तो वन बाय वन देख लेते हैं। सबसे पहले तो ये डेफिनेशन नोट कर लो, बिंदु आवेशों से मिलकर बने किसी निकाय की विद्युत स्थितिज ऊर्जा उसके द्वारा किए गए कार्य के बराबर होता है, ठीक है। कार्य के बराबर होता है मतलब कि हम लोगों को स्थितिज ऊर्जा जो हम पढ़ रहे हैं तो कार्य का जो कैलकुलेशन किए हैं वही हम लोगों को करना है। जैसे कि अगर हम लोग क्या करें, उन आवेशों को अनंत से ला करके किसी निकाय को बनाने में किया जा रहा है, ठीक है, मतलब कि कार्य, जैसे कि अब अनंत से ला करके, मतलब कि जो बिंदु आवेश के लिए मैंने पढ़ाया था ना कि इस प्लस क्यू आवेश के विद्युत क्षेत्र में कहीं अनंत से हम लोग लेकर के आ रहे थे, इससे पी दूरी पर लेकर के, सॉरी इससे इससे आर दूरी पर किसी पी बिंदु पर हम लोग क्या कर रहे थे, यहाँ पर आवेश को लाने के लिए कार्य कर रहे थे। अब जैसे कि मैं मान लो कि इसके लिए मैं बढ़िया सा एग्जाम्पल दे देती हूँ। अब आप लोगों में से बहुत सारे बच्चों का मन तो पढ़ाई लिखाई में लगता नहीं, जो सीरियस बच्चे होते हैं वो सीरियसली कमेंट करते हैं और सीरियसली क्लास में पढ़ाई करते हैं, फालतू का टाइम पास नहीं करते, फालतू की बकवास नहीं करते। कौन बकवास करता है कौन नहीं करता है मैं सबको जानती हूँ, ठीक है। अब होगा क्या, जो मान लो कि सीरियसली पढ़ाई कर रहा है वो तो क्लासरूम में आकर के चुपचाप पढ़ाई करेगा, और जो फालतू की बकवास कर रहा है उनको क्या करूंगी मैं, कान पकड़ के, बिल्कुल कान खींच के क्या करूंगी, उनका जो जो भी फालतू बातें कर रहे हैं, इधर उधर घूम रहे हैं, उनको क्या करूंगी, क्लासरूम में लेकर के आऊंगी, बैठाऊंगी। मतलब कि उनको अनंत से मैं क्लासरूम तक लाने के लिए क्या करूंगी, कुछ ना कुछ मेहनत करूंगी, वही मेरा क्या कहलाएगा, कार्य कहलाएगा। और वही यहाँ पर इस केस में, ठीक है, मान लो कि वो बदमाश बच्चे ही हमारे क्या है, विद्युत आवेश है, तो उन विद्युत आवेशों को मैं अनंत से लेकर के कहाँ लेकर के आ रही हूँ, क्लासरूम में अपने प्रभाव क्षेत्र में लेकर के आ रही हूँ, जहाँ पर मैं टीचिंग कर रही हूँ, और वहां पर लाने तक के लिए जो मेरे को कार्य करना पड़ा, ठीक है, है ना, कार्य करना पड़ा, तो उस कार्य का कैलकुलेशन ही जो है वो क्या है, विद्युत स्थितिज ऊर्जा के बराबर होगा, ठीक है। वही क्या होगा, विद्युत स्थितिज ऊर्जा के बराबर होगा, ठीक। सभी को क्लियर है, है ना, सभी को क्लियर है। अब हम लोगों को क्या पढ़ना है, बाह्य क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा। क्या पढ़ना है, बाह्य क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा। बाह्य क्षेत्र का मतलब क्या हो गया कि मान लो कि अगर आप लोगों के पास कोई एक समान विद्युत क्षेत्र है, जिसके लिए अभी हम हम लोगों ने क्या देखा, जिसके लिए अभी अभी हम लोगों ने टॉर्क का फॉर्मूला देखा, ठीक है, तो इसी क्षेत्र के लिए अगर हम लोगों को स्थितिज ऊर्जा कैलकुलेट करना हुआ हो, जैसे कि मान स्थितिज ऊर्जा कैलकुलेट करना हुआ तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, तो इसका कैलकुलेशन अभी हम लोग सीखेंगे। जैसे कि हम लोग कार्य का कैलकुलेशन कर रहे थे, W बराबर क्यू ई, है ना, क्यू वी, ठीक है, तो कोई सिंगल एक आवेश है तो उसके लिए हम लोगों के लिए स्थितिज ऊर्जा जो कैलकुलेट करना हुआ तो वो तो सेम ऐसे ही कैलकुलेट करना होगा, वो तो किसी एक बिंदु आवेश के कारण हुआ, ठीक है, किसके कारण, एक बिंदु आवेश। जैसे कि यहाँ पर मान लो कि ये क्या है, एक कोई सिंगल बिंदु आवेश है, मान लो कि क्या है, दो बिंदु आवेश है, एक आप लोगों के पास क्या है क्यू वन और एक क्या है क्यू टू, और होगा क्या, मान लो कि ये जो Q2 है वो मान लो कि ये Q2 जो है ये आप लोगों का अच्छा, मतलब कि ये मेरा अच्छा बच्चा है, ये मेरा अच्छा बच्चा है, अच्छा स्टूडेंट है जो ऑलरेडी सिंसियरली पढ़ाई करता है, ठीक है, और चुपचाप क्लासेस देखता है, इधर उधर की फालतू बकवास नहीं करता है। आप लोगों की फालतू बकवास मुझे बहुत अच्छे से पता है, मेरे को फालतू बकवास करने वाले बच्चे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अगर आप चाहते हो कि आप मेरे फेवरेट बच्चे बनो, ठीक है, तो बिल्कुल आप इस अच्छे बच्चे की तरह क्लास में चुपचाप ध्यान से पढ़ा करो, पढ़ाई किया करो, लिख लिख करके प्रैक्टिस किया करो, ठीक है। ये टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा काम आएगा आप लोगों को, ठीक है। सो इस तरीके से अगर मान लो कि दो आवेश रहे तो होगा क्या कि ये एक आवेश तो यहाँ पर पहले से था, ये एक आवेश यहाँ पर क्या था, इस क्लासरूम में, मेरे क्लासरूम में पहले से था। इस Q1 आवेश को मैंने क्या किया है, अनंत से लेकर के इस क्लासरूम तक के क्या करा है, लेकर के आया है, ठीक है। तो इसके लिए अगर मेरे को यहाँ पर स्थितिज ऊर्जा कैलकुलेट करनी पड़ेगी तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, Q2 आवेश तो पहले से था, Q1 आवेश को अनंत से, ठीक है, अनंत से Q1 के पोजीशन, मतलब जिस पोजीशन में अभी ये है उस पोजीशन तक लाने में जो किया गया कार्य है वो कैलकुलेट करेंगे तो हम लोगों को यहाँ पर दो बिंदु आवेशों के कारण स्थितिज ऊर्जा ज्ञात हो जाएगी। ये आपका सेकंड होगा पार्ट। अब थर्ड पार्ट कौन सा होगा, थर्ड पार्ट वो होगा कि जब यहाँ पर मान लो कि एक दो से ज्यादा आवेश है, ठीक है, दो से ज्यादा आवेश, तो Q1, Q2 और Q3, तो मिनिमम हम लोग तीन बिंदु आवेश ही लेंगे, ठीक है। मिनिमम हम लोग क्या लेंगे, तीन बिंदु आवेश ही लेंगे, क्योंकि बहुत ज्यादा बिंदु आवेश लेंगे तो उसके लिए बहुत ज्यादा कैलकुलेशन हो जाएगा। यहाँ पे आप लोगों को कॉन्सेप्ट को हमको समझाना है सिंपली, ठीक है। तो इस तरीके से जब बहुत सारे आवेश होंगे तो इनके लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, स्थितिज ऊर्जा कैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो ये कैलकुलेशंस हम देखेंगे। चलो फटाफट से हम देख लेते हैं। सबसे पहले क्या देख लेते हैं, एक बिंदु आवेश की स्थितिज ऊर्जा देख लेते हैं। क्या देख लेते हैं, एक बिंदु आवेश के कारण स्थितिज ऊर्जा। तो ये बहुत ज्यादा सिंपल है, मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया है। एक बिंदु आवेश के कारण हम लोगों ने किया गया कार्य ऑलरेडी देख लिया है, है ना। विभव और आवेश के परिमाण के गुणनफल के बराबर होता है। कोई भी एक अकेला आवेश है, ठीक है, उसको हम लोग क्या करते हैं, अनंत से किसी बिंदु तक अगर लेकर के आते हैं, मान लो कि हम कहाँ तक लाते हैं, पी बिंदु तक के लेकर के आते हैं, तो उसको लाने में क्या किया जाता है, कार्य किया जाता है। तो ये कार्य ही क्या कहलाती है, स्थितिज ऊर्जा कहलाती है। तो यहाँ पर जो स्थितिज ऊर्जा होती है इस किए गए कार्य के ही बराबर होती है, बिल्कुल वही लिखा है, सिंपली वही लिखा है। तो अगर हमको इसको कैलकुलेट करना हुआ तो हमको क्या करना पड़ता है, आवेश का परिमाण और उस बिंदु पर विभव, मतलब किस बिंदु पर विभव, पी बिंदु पर विभव, अगर इनका हम गुणनफल कर दे तो हम लोगों को एक बिंदु आवेश के कारण स्थितिज ऊर्जा ज्ञात हो जाएगी। एज सिंपल, बहुत ज्यादा सिंपल है, ठीक है, बहुत ज्यादा सिंपल है। हाँ, अब जब हम दो बिंदु आवेश के कारण जब स्थितिज ऊर्जा पढ़ते हैं तो यहाँ पे मैंने क्या बताया था कि हमारे पास दो बिंदु आवेश है Q1 और Q2।
ठीक है, ये जो है एक दूसरे से कितनी दूरी पर है, आर दूरी पर है। अगर मान लो कि इनके बीच में परावैद्युतांक रखा हो, ठीक है, वैसे तो परावैद्युतांक के बारे में मैं आप लोगों को डिटेल में नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाऊंगी, फिलहाल के लिए आप इसको थ्योरी में देख लो, समझने की कोशिश मत करो, क्योंकि नेक्स्ट लेक्चर में जब मैं आप लोगों को परावैद्युतांक समझाऊंगी तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो बस इतना समझ जाओ कि मान लो कि दो बिंदु आवेश एक क्यू वन और क्यू टू एक दूसरे से आर दूरी पर है। ठीक है, तो इनकी हम लोगों को अगर क्या ज्ञात करनी है, विद्युत स्थितिज ऊर्जा, मतलब कि अगर हम लोगों को यू ज्ञात करना है, ठीक है, तो उसके लिए क्या होगा कि आवेश Q2, ठीक है, तो जैसे कि यहाँ पर क्या लिया है, जो आवेश Q2 है वो कहीं अनंत पर है, Q1 जो है आप लोगों के मतलब कि चित्र के अनुसार, यहाँ पर जो मैंने आप लोगों को इसके पहले का चित्र बना के बताया था ना, ये वाला, ये वाला, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने क्या किया था, यहाँ पर Q1 को मूल जगह में लिया था, तो मान लो कि आवेश Q2 जो है, आवेश Q2, सॉरी यहाँ पे जो है मैंने Q2 को अपने जगह में लिया था, अच्छा स्टूडेंट, वहां पर थ्योरी में Q1 को अच्छा स्टूडेंट ले लिया है, तो चलो बदमाश बच्चे भी अब अच्छे स्टूडेंट बन रहे हैं, इसका मतलब कोई बात नहीं, मैं इस थ्योरी के अकॉर्डिंग यहाँ पे डायग्राम बना के बता देती हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर मान लो कि क्या है आप लोगों का Q2 जो है यहाँ पर कहीं पर अनंत पे है आवेश, और Q1 जो है मान लो कि मेरे क्लासरूम में एक अच्छा बच्चा बैठा हुआ है। अब मान लो कि मेरे को क्या करना पड़ेगा, इस Q2 आवेश को इस Q1 आवेश से R दूरी पर लेकर के आना है। ठीक है, R दूरी में लेके आने के बाद यहाँ पर स्थितिज ऊर्जा हम लोगों को ज्ञात करनी है, तो ये हम लोगों को कार्य कैलकुलेट करने से मिलेगा। तो इसके लिए हम लोगों को कैसे कैलकुलेट करना होगा, इसके लिए हम लोग जो इस Q2 को यहाँ पर इसके मूल मतलब कि इस मूल आवेश के मतलब कि इस Q1 आवेश से R दूरी पर जब लेकर के आते हैं तो जो हम लोगों को यहाँ पे कार्य करना पड़ता है, है ना, आर दूरी पर लेकर के आने के लिए जो हम लोगों को कार्य कैलकुलेट करना पड़ता है, इस कार्य के कैलकुलेशन से हम लोगों को स्थितिज ऊर्जा प्राप्त हो जाता है। सिंपल है, उसके लिए आप लोगों को सूत्र क्या लगाना है, आवेश Q2 का परिमाण। ठीक है, मतलब कि जिस बिंदु आवेश को हम लोग अनंत से लेकर के आ रहे हैं उसका हम लोगों को क्या लेना है, परिमाण लेना है, Q2 का परिमाण। ठीक है, और जिस आवेश को क्या कर रहे हैं, जिस आवेश को हम लोग अनंत से लेकर के आ रहे हैं, कहां पर ला रहे हैं, इस Q1 से R दूरी पर ला रहे हैं। क्या कर रहे हैं, इस Q1 से R दूरी पर ले ला रहे हैं। तो हम लोगों को कार्य किसका ज्ञात करना पड़ेगा, इस Q1 से जो R दूरी पर हम लोग लेकर के आ रहे हैं वो कार्य हम लोगों को यहाँ पे कैलकुलेट करना पड़ेगा। ठीक है, तो इनका गुणनफल जो है हम लोगों को क्या दे देगा, दो बिंदु आवेशों के कारण हम लोगों को यहाँ पर स्थितिज ऊर्जा प्राप्त हो जाएगी। ठीक है, ये थ्योरी तो हम लोगों ने देख लिया, इसके लिए मैं जल्दी से आप लोगों को क्या बता देती हूँ, डेरिवेशन बता देती हूँ। जैसे कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यू लिखा हुआ है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, यहाँ पर Q1 आवेश हमारे पास पहले से लगा है, ये हमारा मूल आवेश है, ठीक है। ये क्या है, हमारा मूल आवेश है। हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ किसी अनंत से किसी Q आवेश को इस Q1 से R दूरी पर लेकर के आ रहे हैं, ठीक है। तो ये हम लोग लेकर के आए, तो यहाँ पर जो हम लोगों को कार्य करना पड़ा, ठीक है, तो इन दोनों के लिए हम लोगों को स्थितिज ऊर्जा निकालनी है। तो यहाँ पे हम लोगों को इस Q2 आवेश का परिमाण लेना है और इसके लिए जो हम लोगों ने कार्य किया इसका कार्य हम लोगों को लिखना है। तो कार्य कैसे लिखेंगे, कार्य बराबर हम लोगों का क्या हो जाएगा, Q, Q into V। कार्य बराबर हमारा क्या होता है, Q into V। तो यहाँ पर हम लोग अगर यहाँ पे लिखेंगे Q into V लिखेंगे तो यहाँ पे हम लोगों को विभव लिखना पड़ेगा। किसके लिए विभव लिखना पड़ेगा, किसके लिए लिखेंगे हम लोग यहाँ पर विभव लिखेंगे, इस Q2 आवेश के लिए विभव लिखेंगे। किसके लिए लिखेंगे, इस Q2 आवेश के लिए विभव लिखेंगे, ठीक है। तो ये विभव यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर ये, यहाँ पर जो विभव है वो विभव क्या होगा, ये विभव आप लोगों को लिखना पड़ेगा एक बटे चार pi epsilon naught Q one बटे आर, ठीक है, Q1 बटे आर। ये विभव हम लोगों को किसका लिखना है, इसका लिखना है। इसका विभव हम लोग क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि हम लोग इन दोनों को क्या कर रहे हैं, आर दूरी पर पास में लेकर के आ रहे हैं, Q1 से आर दूरी पर लेकर के आ रहे हैं, ठीक है। तो इसके लिए जो किया गया कार्य हम लोग लिखेंगे तो उसके लिए हम लोग जो विभव लिखेंगे वहां पर हम लोग Q1 बटे आर लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ये मान रख देती हूँ, मान रख देती हूँ, तो ये क्या हो जाएगा आप लोगों का, क्या हो जाएगा ये Q2 और ये हो जाएगा आप लोगों का एक बटे चार pi epsilon naught Q one बटे आर, ठीक है। अब अगर इसको मैं मिक्स करके लिख दूं तो ये क्या हो जाएगा, Q1 Q2 बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट और आर, ठीक है। ये आप लोगों का क्या आ गया, स्थितिज ऊर्जा आ गई इन दो बिंदु आवेशों के कारण स्थितिज ऊर्जा, ठीक है। अब क्योंकि कार्य का मात्रक भी क्या होता है, जूल होता है, इसलिए हम लोग स्थितिज ऊर्जा का मात्रक भी यहाँ पर क्या लिखते हैं, जूल लिखते हैं। ये दो बिंदु आवेशों के कारण बाह्य क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा हम लोगों को ज्ञात हो गई, ठीक है। तो एक बिंदु आवेश के कारण तो क्या हुआ था, क्यू वी था, दो बिंदु आवेश के कारण Q one Q two upon चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं क्या, तीन बिंदु आवेशों के कारण। तो तीन बिंदु आवेशों के कारण मतलब कि अनेक आवेशों के निकाय के कारण, मतलब दो से अधिक अगर आवेश रहा, ठीक है, तो दो से अधिक आवेश के कारण बने निकाय के कारण स्थितिज ऊर्जा अगर हम लोगों को ज्ञात करनी है तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, जितने भी जोड़े हैं उनके अलग अलग स्थितिज ऊर्जा ज्ञात कर लेंगे। कैसे, जैसे कि अभी हम लोगों ने Q1 और Q2 का ज्ञात किया है ना, तो Q1 और Q2 का ज्ञात किया। मान लो कि यहाँ पर तीसरा आवेश क्या है, Q3 है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, दो दो जोड़े के लिए हम लोग ज्ञात करेंगे और उन सब का क्या कर देंगे, योग कर देंगे, जोड़ देंगे, ठीक है। तो जैसे कि अगर हम लोग तीन आवेश के निकाय के कारण यहाँ पर निकालते हैं स्थितिज ऊर्जा, तो कुल स्थितिज ऊर्जा क्या होगी कि इनके दो दो के जोड़े के कारण जो निकाले हैं उसको हम लोग क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो जैसे कि यहाँ पर मैं क्या करूंगी, इसके कारण वन और टू के कारण, वन और टू के कारण अगर निकालूंगी तो ये वन टू हो जाएगा, और टू और, और क्या निकालूंगी, टू और थ्री के कारण निकालूंगी स्थितिज ऊर्जा, तो ये क्या हो जाएगा, टू और थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो इनके बीच की दूरी मैं आर वन टू और यहाँ पे क्या ले लूंगी, are to three ले लूंगी, are to three, ठीक है। और हम लोगों को इनके बीच और क्या निकालना पड़ेगा, तीसरा जोड़ा हमारा क्या बनेगा, वन और थ्री का बनेगा तीसरा जोड़ा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर वन थ्री या आर थ्री वन, जो लिखना चाहो आप लिख सकते हो। इसकी बीच की दूरी हम लोग क्या लिख लेंगे, आर थ्री वन लिख लेंगे। तो इस तरीके से इन तीनों को हम लोग जोड़ देंगे, one two plus two three plus three one को जोड़ देंगे तो हम लोगों को यहाँ पर तीन आवेशों के कारण स्थितिज ऊर्जा मिल जाएगी। और इसी से अगर एन संख्या में अगर रहे तो हम लोगों को उनके सारे के सबके दो दो के जोड़े बनाने पड़ेंगे, तो वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, सिर्फ इतना ही समझना है। तो ये कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो बिल्कुल मैं आप लोगों को यहाँ पे डायग्राम से समझा देती हूँ। जैसे कि मान लो कि ये हमारा क्या है, क्यू वन आवेश, ये क्यू टू आवेश, और ये मान लो आप लोगों का क्या है, क्यू थ्री आवेश है। इनके बीच की दूरी हम लोग क्या ले लेंगे, ये आर वन टू, ये are to three और ये क्या है, आर थ्री वन, ठीक है। ध्यान से देखना, ठीक है, ध्यान से देखना। तो अगर तुम लोग इन दोनों के बीच में वन टू के बीच में लिखोगे तो अभी अभी तो मैंने बताया तुम लोगों को, वन टू के बीच में लिखोगे तो क्या लिखोगे, वन टू के बीच में क्यू वन क्यू टू बटे चार पाई एप्सिलॉन not, और दूरी क्या लिखोगे, आर वन टू, ठीक है, आर वन टू। और वैसे ही टू थ्री के बीच में लिखोगे तो क्या हो जाएगा, क्यू टू क्यू थ्री बटे चार pi epsilon naught R two three, ठीक। ऐसे ही अगर आप लोग क्या लिखोगे, थ्री वन के बीच में रखोगे तो क्या हो जाएगा, क्यू थ्री क्यू वन बटे क्या हो जाएगा ये चार pi epsilon naught R three one, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों का हो जाएगा। अब कुल स्थितिज ऊर्जा हो जाएगी तो क्या करेंगे, अलग अलग दो दो के जोड़े के लिए निकालने के बाद इन सब का हम लोग क्या कर देंगे, योग कर देंगे, जोड़ देंगे इनको, ठीक है। तो इस तरीके से जोड़ देते हैं, ठीक, जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, इन सारे फॉर्मूले में हमारा जो है क्या कॉमन निकल रहा है, यहाँ पे हमारा एक बटे चार पाई एप्सिलॉन not जो है वो क्या निकल रहा है, कॉमन निकल रहा है। और यहाँ पे ब्रैकेट में हमारा क्या बच रहा है, Q one into Q two बटे क्या बच रहा है, आर वन टू, फिर क्या बच रहा है, Q two into Q three बटे आर टू थ्री, और क्या बच रहा है, plus Q three into Q one बटे क्या बच रहा है, आर थ्री वन। तो इस तरीके से हमारा जो है ये बच रहा है, है ना। अब जब ये बच रहा है यहाँ पर, तो सबसे पहले तो मैं इसको जो है बिल्कुल यहाँ पर लिख देती हूँ सेपरेट करके, ये वाला हिस्सा मैं मिटा रही हूँ, ठीक है, ये वाला हिस्सा मिटा रही हूँ।
यहाँ पे थोड़ा जगह बना लेते हैं। ये थ्री वन मैं आप लोगों का यहाँ पर लिख देती हूँ, क्यू थ्री क्यू वन बटे चार pi epsilon naught R three one, ठीक है। थोड़ा स्पेस मेंटेन कर लेते हैं यहाँ पर। ये क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ पर ये वाला हिस्सा, ये खींच दिया मैंने लाइन, ठीक है। ये वाला हिस्सा जो मैंने लिखा है इसको मैं एक बार फिर से लिख देती हूँ ताकि आप लोगों को क्लैरिटी अच्छे से रहे, कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। ये हो जाएगा Q one Q R Q one Q two बटे आर वन टू प्लस क्या हो जाएगा क्यू टू क्यू थ्री बटे R two three plus Q three Q one बटे आर थ्री वन, ठीक है। ये हो गया। अब हमको क्या करना है, अब इनको हम लोग समेशन करके लिखेंगे, जैसे आवेशों के निकाय के कारण विद्युत विभव देखे थे हम लोग, है ना, तो समेशन करके लिखेंगे। पर यहाँ पे हम लोगों के पास दो भौतिक राशि, मतलब कि दो आवेश है, है ना, दो आवेश है, तो हमारे को यहाँ पे दो बार समेशन लगाना पड़ेगा। तो ये कैसे हो जाएगा, ध्यान से देखना, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। अगर परावैद्युतांक है तो कैपिटल के आएगा। परावैद्युतांक क्या होता है ये हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, तो उसको बस समझ लो, ठीक है। यहाँ पे समेशन दो कैसे लगाऊंगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे दो दो आवेश है, ठीक है। तो एक तो सबसे पहले क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक जो समेशन लगेगा वो लगेगा आप लोगों का क्या, आई बराबर एक से लेकर के एन तक के, दूसरा लगेगा जे बराबर दो से लेकर के एन तक के, हम्म, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो है एक होगा क्या क्यू आई और एक होगा क्या क्यू जे बटे क्या हो जाएगा आर आई जे, ठीक है, आर आई जे। अब ये समेशन कैसे लगा है तो इसको ध्यान से समझना। जैसे कि यहाँ पे Q1 है, Q2 है, Q3 है, स्टार्टिंग में Q1 है, Q2 है, Q3 है, ठीक है। तो ये जो स्टार्टिंग में हम लोगों ने QI लिखा है तो यहाँ पे I में क्या होगा, वन से लेकर के एन तक के जा रहा है। कहाँ से जा रहा है, वन से लेकर के एन तक के जा रहा है। फिर, फिर अगला वाला जो है नेक्स्ट वाला, यहाँ पे क्या है Q2, Q3 और Q1, Q2, Q3 और Q1, ठीक है। तो क्योंकि आ, मतलब हम लोगों को सबको दो दो के जोड़े लेने हैं, तो यहाँ पर हमारा शुरू कहाँ से हुआ, टू से शुरू हुआ, तो ये कहाँ से जाएगा आप लोगों का, टू से लेकर के एन तक जाएगा। और यहाँ पे जो दूरी है R one two, R two three, R three one, ठीक है। तो ये जो वन टू थ्री है तो वो क्या है, आई बराबर वन टू थ्री। तो जब जब यहाँ पर आवेश वन रहेगा तो ये वाला हिस्सा स्टार्टिंग का वन, ये टू, ये टू, ये थ्री, ये थ्री, ये वाला हिस्सा सेकेंड वाला ये टू, तो यहाँ पे ये वाला हिस्सा भी टू और ये वाला हिस्सा थ्री, तो यहाँ पे ये वाला हिस्सा थ्री और ये वाला हिस्सा वन, तो ये वाला हिस्सा वन। तो इसको हम लोग ने क्या लिखा है, क्यू जे इधर ऊपर लिखा है और यहाँ पे आर वन जे यहाँ पे नीचे में लिखा है। तो इस तरीके से हम लोगों ने स्थितिज ऊर्जा जो है अनेक आवेशों के कारण विद्युत स्थितिज ऊर्जा का एक समराइज्ड समेशन के फॉर्म में यहाँ पर सूत्र निकाल लिया है। बिल्कुल इसको नोट कर लो, बिल्कुल बॉक्स बना लो।
ठीक है, चलो तो ये क्या निकल गया आप लोगों का, बाह्य क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा हम लोग अनेक बिंदु आवेशों के कारण देख लिए। तो हम लोगों ने क्या क्या देखा, हम लोगों ने हम लोगों ने सबसे पहले एक बिंदु आवेश के कारण देखा, फिर हमने क्या देखा, दो आवेशों के कारण देखा, फिर हमने क्या देखा, अनेक आवेशों की स्थितिज ऊर्जा देखी। ठीक है, अब हम लोगों को क्या देखना है, बाह्य क्षेत्र में द्विध्रुव के कारण स्थितिज ऊर्जा देखनी है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोगों ने बल आघूर्ण कैलकुलेट करा था, बल आघूर्ण बल आघूर्ण कैलकुलेट किया था, टाउ बराबर पी ई क्रॉस ई बराबर क्या कैलकुलेट किया था, पी ई साइन थीटा। ठीक है, अब जैसे कि अगर हम लोगों को यहाँ पे स्थितिज ऊर्जा निकालनी है, द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा निकालनी है बाह्य क्षेत्र में, मतलब एक्चुअली में आप लोगों को करना क्या है, कार्य कैलकुलेट करना है। करना क्या है आप लोगों को, कार्य कैलकुलेट करना है। तो कार्य कैलकुलेट करने के लिए हम लोगों को क्या चाहिए होता है, बल गुणा विस्थापन चाहिए होता है। ठीक है, बल गुणा विस्थापन चाहिए होता है। तो इस तरीके से हम लोगों को यहाँ पर स्थिर विद्युत विभव के केस में हम लोगों को कार्य कैलकुलेट होता है। पर यहाँ पर जब हम लोगों को इस स्थितिज ऊर्जा के लिए, मतलब इस विद्युत द्विध्रुव के लिए जब स्थितिज ऊर्जा निकालनी है, तो इस विद्युत द्विध्रुव के लिए हमारे पास बल बल ना होकर के क्या है, बल आघूर्ण है। ठीक है, तो यहाँ पर जो किया गया कार्य होता है वो क्या होता है, यहाँ पे टाउ होता है, और यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो क्या हो रहा है, कोणीय विस्थापन हो रहा है। जैसे कि मैंने आप लोगों को चित्र बना के बताया था कि एक समान विद्युत क्षेत्र में क्या रखा हुआ था, एक समान विद्युत क्षेत्र में एक द्विध्रुव जो रखा हुआ था इस तरीके से थीटा कोण पर रखा हुआ था। यहाँ पे क्या कर रहे थे ये लोग, प्रत्यानयन बल लगा रहे थे, विद्युत क्षेत्र में आने की दिशा में प्रयास कर रहे थे। तो यहाँ पे ध्रुवों पर जो प्रत्यानयन बल था वो धनात्मक आवेश पर क्या था, धन क्यू ई, तो यहाँ पे ऋणात्मक आवेश पर क्या था, माइनस क्यू ई। इस तरीके से ये क्या कर रहा था, प्रत्यानयन बल लगा रहा था। तो यहाँ पे जो विस्थापन हो रहा था, ये विस्थापन कैसा हो रहा था, कोणीय विस्थापन हो रहा था। ठीक है, तो यहाँ पर जो कोणीय विस्थापन हो रहा है, इस कोणीय विस्थापन को हम लोग क्या लिखेंगे, डी थीटा लिखेंगे। ठीक है, डी थीटा लिखेंगे। तो यहाँ पर जो दूरी जो हम लेते हैं कार्य जब हम लोगों को कैलकुलेट करना होता है, तो यहाँ पर हम लोग दूरी की जगह में हम लोग क्या करेंगे, मतलब हम लोगों का रेखीय विस्थापन के जगह हम लोग यहाँ पर कोणीय विस्थापन लेंगे। ठीक है, कोणीय विस्थापन ले लिए और यहाँ पे हम लोगों ने बल की जगह बल आघूर्ण लिया, और ये जो बल आघूर्ण है ये क्या रहेगा आप लोगों का, थीटा के फॉर्म में रहेगा। मतलब जैसे कि एफ ऑफ एक्स लिखते हो ना, मतलब कि एफ ऑफ एक्स मतलब कि एक्स का फलन है। ठीक है, संबंध और फलन आप लोग बहुत पढ़ते हो। ठीक है, एफ ऑफ एक्स लिखते हो तो एक्स का फलन है, तो वैसे ही यहाँ पर ये जो टाउ है वो क्या है, थीटा का फलन है। और यहाँ पर जो कोणीय विस्थापन होता है, तो जैसे कि मान लो कि प्रारंभिक मान लो कि प्रारंभिक कोण जो है वो क्या है, प्रारंभिक कोण थीटा नॉट है, और बल आघूर्ण लगा करके ये मान लो कि थीटा वन तक के क्या हो रहा है, विस्थापन कर रहा है, तो इसका रेंज क्या हो जाएगा, थीटा नॉट से लेकर के थीटा वन तक का हो जाएगा। ठीक है, अब ये जब किया गया कार्य हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे तो हम लोगों को क्या निकल जाएगी, यही हमारी क्या हो जाएगी, द्विध्रुव की हमारी स्थितिज ऊर्जा हो जाएगी।
क्या हो जाएगी, यही हमारी द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा हो जाएगी। और ये स्थितिज ऊर्जा भी क्योंकि यहाँ पर हमारा कोणीय विस्थापन हो रहा है तो थीटा के फॉर्म में होगा। कैसा होगा, थीटा के फॉर्म में होगा। समझ में आया बल आघूर्ण हम क्यों पढ़े थे? दोनों ही इंपॉर्टेंट सूत्र है, ये वाला सूत्र भी इंपॉर्टेंट है और जो स्थितिज ऊर्जा का सूत्र अभी हम निकालेंगे ये भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट सूत्र है। इससे रिलेटेड आप लोगों को क्वेश्चंस बिल्कुल नीट के एग्जाम में पूछे जाते हैं, डेरिवेशंस आते हैं आप लोगों के बोर्ड्स के एग्जाम में, ठीक है। तो डेरिवेशंस और न्यूमेरिकल्स दोनों ही आप लोगों को बनने चाहिए, ठीक, ओके। तो भाई अब हम लोगों को नेक्स्ट क्या करना है, हम लोगों को यहाँ पे क्या मिल गया कि जो हम लोगों की बाह्य क्षेत्र में द्विध्रुव के कारण जो हमारी स्थितिज ऊर्जा है, ठीक है, वो हम लोगों की इस तरीके से लिख सकते हैं हम लोग। ये हम लोगों ने क्या किया, फाइंड आउट किया। अब हम लोगों को यहाँ पे क्या करना है, बल आघूर्ण का मान रखना है, ठीक है, बल आघूर्ण का मान रखना है। तो जाहिर सी बात है बल आघूर्ण का मान हम लोगों को थीटा के फॉर्म में यहाँ पर रखना है। तो क्या हो जाएगा, ये हमारा थीटा नॉट से लेकर के थीटा वन तक का, और ये क्या मिला था हम लोगों को, पी ई साइन थीटा मिला था। क्या मिला था, पी ई साइन थीटा और डी थीटा के रिस्पेक्ट में। तो यहाँ पर जो ये द्विध्रुव आघूर्ण और विद्युत क्षेत्र का क्या होगा, कुछ आंकिक मान होगा। तो इनको हम लोग क्या कर लेंगे, इनको हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, समाकलन के चिन्ह से यहाँ पर बाहर ला सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, पी ई, और यहाँ पर समाकलन किसका हो जाएगा, डी थीटा के रिस्पेक्ट में हो जाएगा, साइन थीटा का समाकलन थीटा नॉट से लेकर के थीटा वन के रेंज में, ठीक है। साइन थीटा का इंटीग्रेशन क्या होता है भाई, साइन थीटा का समाकलन क्या होता है, क्या होता है साइन थीटा का समाकलन, क्या होता है साइन थीटा का समाकलन, तो भाई माइनस कॉस थीटा होता है साइन थीटा का समाकलन। तो यहाँ पे लिख लेते हैं, हमारा क्या आ जाएगा यहाँ पर, बाह्य क्षेत्र में द्विध्रुव के कारण जो स्थितिज ऊर्जा है ये हमारी हो जाएगी क्या, पीई, और ये हो जाएगा क्या, माइनस कॉस थीटा। अब यहाँ पर हम लिमिट रख देंगे थीटा नॉट से लेकर के थीटा वन। अब अगर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर अगर हम लोग लिमिट पुट करेंगे तो अपर लिमिट माइनस क्या हो जाएगा, लोअर लिमिट हो जाएगा। लिख देते हैं upper limit minus lower limit, limit put कर देते हैं, ये हो जाएगा क्या पीई, और ये हो जाएगा minus cos theta, upper limit theta one minus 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 plus हो जाएगा लोअर लिमिट का कॉस थीटा नॉट, ठीक है, upper limit minus lower limit, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान देना कि जब हमारा क्या था, इस तरीके से एक समान विद्युत क्षेत्र में क्या रखा हुआ था, देखो मैं बार बार डायग्राम बना के बताती हूँ ताकि आप लोगों को क्लियर हो। एक समान विद्युत क्षेत्र में इस तरीके से द्विध्रुव रखा हुआ था, ठीक है, और ये क्या था, थीटा एंगल पे रखा हुआ था, ठीक है। ये थीटा नॉट से लेकर के थीटा वन तक के क्या कर रहा था, थीटा वन तक के कोणीय विस्थापन कर रहा था, ठीक है। तो ये जो है अधिकतम कैसा रखा सकता है, ये ऐसा रखा सकता है आप लोगों का द्विध्रुव, ये आप लोगों का विद्युत क्षेत्र है, ठीक है, और ये क्या हो सकता है, आप लोगों का द्विध्रुव हो सकता है। देख लो यार, थोड़ा कलर डिफरेंस कर देती हूँ। ये द्विध्रुव मतलब कि यहाँ पर आप लोगों का जो अधिकतम कोण है वो क्या हो सकता है, इसका 90 हो सकता है, मतलब कि द्विध्रुव का। अब ये जब ये 90 रहेगा तो हो सकता है कि ये इसको इधर लाने का प्रयास करे या फिर ये, या फिर ये इधर जाने का प्रयास करे। ये मतलब इसको डिफरेंस कर देते हैं, हाँ, या फिर ये इधर जाने का प्रयास करे, ठीक है। तो ये एंगल्स के ऊपर डिपेंड करेगा कि वो किधर जाने का प्रयास कर रहा है। तो वो आपके जो ये थीटा वन का एंगल है वो आपका हो सकता है जीरो डिग्री या फिर इसका 90 डिग्री और या फिर इसका 180 डिग्री का हम लोग केस देखेंगे, तीनों ही केस देखेंगे। पर यहाँ पर थीटा वन का केस समझ जाओ कि थीटा वन अधिकतम जो हो सकता है वो क्या हो सकता है, 90 हो सकता है। ये 90 से इसको जीरो में लाने का प्रयास करे या फिर 90 से इसको क्या करे, 180 डिग्री में लेकर के जाने का प्रयास करे, कुछ भी प्रयास यहाँ पर कर सकता है। पर यहाँ पर हम लोग अधिकतम के केस में मान लो कि यहाँ पर हम लोग क्या रख देते हैं, 90 डिग्री रख देते हैं, ठीक है। अधिकतम के केस में 90 डिग्री रख देते हैं तो कॉस 90 डिग्री क्या होता है, कॉस 90 डिग्री का मान होता है क्या, शून्य, ठीक है। तो कॉस 90 डिग्री का मान शून्य होगा तो यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ कि जब थीटा नॉट बराबर शून्य हो, सॉरी नब्बे डिग्री हो, ठीक है, थीटा नॉट बराबर नब्बे हो, तो इस केस में आप लोगों की जो बाह्य क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा होगी वो क्या हो जाएगी, PE minus PE cos theta, ठीक है, माइन ठीक है, माइनस कॉस, और ये थीटा वन को मैंने, थीटा वन को मैंने क्या लिख लिया, थीटा लिख लिया, ठीक है, थीटा वन को मैंने क्या किया, थीटा लिख लिया, थीटा लिख लिया, मतलब कि यहाँ पर ये जो है ये हमारा क्या है, थीटा है, मतलब कि जो हमारा वहां पे प्रत्यानयन बल लगेगा जिसकी वजह से हम लोगों को भौतिक राशि मिलेगी बल आघूर्ण की, ठीक है, तो वो उसको जीरो डिग्री के कोण पे भी ले जाने का प्रयास कर सकता है, नब्बे डिग्री के कोण पे भी और एक सौ अस्सी डिग्री के कोण पे भी ले जाने का प्रयास कर सकता है। परंतु यहाँ पर जो हम लोगों को फाइनल स्थितिज ऊर्जा का सूत्र मिला है, बाह्य क्षेत्र में द्विध्रुव के कारण स्थितिज ऊर्जा, तो ये हम लोगों को सूत्र मिला है। यहाँ पे हम लोगों ने रखा क्या था, ये बल आघूर्ण का सूत्र ये वाला जो रखा था, ये दोनों ही सूत्र बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इनके लिए केसेस बता देती हूँ मैं, दोनों के लिए ही आप लोगों को केसेस बता दूंगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों को क्या मिला है, बाह्य क्षेत्र में द्विध्रुव के कारण जो स्थितिज ऊर्जा मिली है ये मिला है minus PE, minus PE क्या मिला है यहाँ पे, कॉस थीटा मिला है, ठीक है। तो सबसे पहली बात, सबसे पहली बात ये यहाँ पर कॉस थीटा है, तो जब भी इस तरीके से कॉस थीटा होता है तो इनको अगर हम लोगों को सदिश के रूप में लिखना है तो ये जो होंगे वो क्या हो जाएंगे, डॉट प्रोडक्ट हो जाएंगे। जबकि हमारे पास जो टाउ थीटा आई थी, टाउ थीटा हमारे पास क्या थी, पी ई साइन थीटा थी, तो साइन थीटा के फॉर्म में थी, तो उनको हमने सदिश रूप में लिखने के लिए क्या किया था, क्रॉस प्रोडक्ट लिखा था। तो ये तो आप लोग सदिश गणित में पढ़े होंगे, नहीं पढ़े हो तो जा करके पढ़ लेना, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो ये आप लोग समझ लेना, ये हम लोगों को सूत्र प्राप्त हुआ। अब हम लोगों को केसेस क्या देखने हैं, थीटा बराबर अगर क्या रहा, जीरो डिग्री रहा, ठीक है, थीटा बराबर अगर क्या हुआ, जीरो डिग्री हुआ, ये यहाँ पे सदिश लगा देती हूँ, ठीक है। यहाँ पे सदिश लगाना बहुत जरूरी है जब हम लोग डॉट और क्रॉस प्रोडक्ट के फॉर्म में लिखते हैं। तो जब थीटा बराबर जीरो डिग्री हुआ तो इस केस में बाह्य क्षेत्र में द्विध्रुव के कारण जो स्थितिज ऊर्जा होगी वो क्या हो जाएगी आप लोगों की, माइनस पी ई कॉस जीरो, ठीक है। कॉस जीरो का मतलब क्या हो जाएगा, कॉस जीरो मतलब कि ये वाला हिस्सा हो जाएगा क्या, वन, तो ये क्या हो जाएगा माइनस पी ई, ठीक है। तो यहाँ पे स्थितिज ऊर्जा क्या आ गई, माइनस पी ई। अब यहीं पर अगर हम लोग किसकी बात करें, यहीं पर अगर इस केस में हम लोग बात करते हैं किसकी, बल आघूर्ण की बात करते हैं, तो बल आघूर्ण हमारा इस केस में क्या हो जाएगा, बल आघूर्ण हमारा इस केस में जीरो हो जाएगा। क्यों जीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो साइन जीरो का मान होता है, ठीक है, साइन जीरो का मान जीरो होता है और कॉस जीरो का मान क्या होता है, वन होता है, ठीक है। तो या ये समझ जाओ कि जीरो डिग्री के केस में जो आप लोगों की स्थितिज ऊर्जा होगी ये क्या होगी आप लोगों की, न्यूनतम स्थितिज ऊर्जा होगी। न्यूनतम स्थितिज ऊर्जा क्यों होगी, क्योंकि ये ऋणात्मक मान है, तो इसका जो है पीई का ऋणात्मक, पीई के गुणनफल का ऋणात्मक मान सबसे कम स्थितिज ऊर्जा का मान होगा, ठीक है। इसी के जगह में अगर क्या होगा, थीटा बराबर अगर मान लो एक सौ अस्सी डिग्री का कोण होगा, ठीक है, तो एक सौ अस्सी डिग्री के केस में क्या हो जाएगा, ये वाला जो हिस्सा है आप लोगों का ये हो जाएगा माइनस पीई कॉस एक सौ अस्सी, और कॉस एक सौ अस्सी का मान क्या होता है, ऋण एक होता है। क्या होता है, ऋण एक होता है। तो ऋण एक होगा, क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऋण ऋण धन हो जाएगा, और ये आप लोगों की स्थितिज ऊर्जा का धनात्मक मान आ जाएगा। ये स्थितिज ऊर्जा का अधिकतम मान का केस है, मैक्सिमम का केस है, ठीक है। किसका केस है, अधिकतम मान का केस है। किसका, स्थितिज ऊर्जा के अधिकतम मान का केस है। बट इसी केस में अगर मैं इस यहाँ पे रखूं, यहाँ पे रखूं, ठीक है, तो साइन 180 क्या होता है, तो आप लोग रख के देख सकते हो कि क्या मान प्राप्त होगा। बिल्कुल वो आप लोगों को रख के देखना है। यहाँ पे मैं बाह्य क्षेत्र में द्विध्रुव की स्थिति ऊर्जा पढ़ा रही हूँ, मैंने आप लोगों को जीरो और 180 के लिए बता दिया। अगर मान लो कि थीटा बराबर आपका क्या हुआ, 90 अंश का हुआ, ठीक है, तो यहाँ पर थीटा बराबर 90 अंश के केस में आपका जो स्थितिज ऊर्जा का मान है पी ई कॉस 90 डिग्री, और कॉस 90 का मान क्या होता है, शून्य होता है। तो इस केस में आप लोगों की क्या हो जाएगी, स्थितिज ऊर्जा का मान शून्य हो जाएगा। जबकि इस केस में आप लोगों का जो स्थितिज ऊर्जा का मान है, इस केस में जो आप लोगों की सॉरी बल, बल आघूर्ण का मान है, बल आघूर्ण का मान आप लोगों का इस केस में क्या होता है, मैक्सिमम होता है, अधिकतम होता है। क्या होता है, अधिकतम होता है। जबकि स्थितिज ऊर्जा का मान क्या होता है, 90 डिग्री के केस में शून्य होता है, ठीक है। तो ये हम लोगों ने कंडीशंस भी देख ली, 0 डिग्री, 90 डिग्री और 180 डिग्री के लिए। दोनों ही फॉर्मूला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो बिल्कुल इसको आप लोग एकदम छाप लो दिमाग में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये दोनों फॉर्मूला। मैं साइड हो जाती हूँ, क्विकली स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, क्विकली जल्दी से फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो।
तो भाई आज की क्लास में हम लोगों ने बहुत सारे टॉपिक्स कवर किए, हम लोगों ने स्थितिज ऊर्जा के बारे में पढ़ा, ठीक है, क्या क्या पढ़ा हम लोग देख लेते हैं फटाफट से, क्विकली रिवाइज कर लेते हैं यहाँ पर। तो आज की क्लास में हम लोगों ने एक समान विद्युत क्षेत्र में, एक समान विद्युत क्षेत्र में यहाँ पे क्या पढ़ा, द्विध्रुव आघूर्ण, द्विध्रुव पर आघूर्ण, बल आघूर्ण पढ़ा, ठीक है। और क्या पढ़ा हम लोगों ने, विद्युत स्थितिज ऊर्जा के बारे में ये भी हम लोगों ने पढ़ लिया, बाह्य क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा भी हम लोगों ने पढ़ लिया, बाह्य क्षेत्र में द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा भी पढ़ लिया, ठीक है। तो स्थिर विद्युत विभव के लगभग सारे टॉपिक, लगभग क्या पूरे ही टॉपिक हम लोगों ने कवर कर लिए हैं, सारे टॉपिक्स कवर हो गए हैं। अब सिर्फ रह गया है क्या, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स दिखाना आप लोगों को। तो रियल लाइफ एग्जाम्पल्स दिखाना इसलिए जरूरी है क्योंकि तब आप लोगों को समझ में आता है, अरे यार मैम ये स्थितिज ऊर्जा का डेरिवेशन, बल आघूर्ण का डेरिवेशन क्यों करवाई, तो करवाई क्यों, उसका कारण कि विभव और कहाँ पे आप लोगों का इस्तेमाल होता है। तो मैंने आप लोगों को जब विद्युत क्षेत्र पढ़ाया था तो वो कॉन्सेप्ट भी मैंने आप लोगों को दिखाया था बिल्कुल। अब विभव के केस में भी मैं दिखाऊंगी, पर उसको देखने से पहले जल्दी से एक बार फटाफट से सारा रिवीजन कर लो, है ना। द्विध्रुव के कारण विभव, ये हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था, आवेशों के निकाय के कारण विभव, समविभव पृष्ठ और द्विध्रुव के कारण विभव। उसके पहले हम लोगों ने बिंदु, बिंदु आवेश के कारण विभव और विभवांतर और स्थिर विद्युत विभव के बारे में पढ़ा था। बहुत छोटा सा तो चैप, मतलब बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है, सारे टॉपिक्स हम लोगों ने क्विकली कवर कर लिए हैं। और उसके बाद एक समान विद्युत क्षेत्र में हम लोग विद्युत के आघूर्ण के कारण बल आघूर्ण यहाँ पे पढ़े हैं, तो ये भी हम लोगों ने कवर कर लिया। उसके बाद हम लोगों ने क्या पढ़ा, स्थितिज ऊर्जा के बारे में पढ़ा, ठीक है, विद्युत स्थितिज ऊर्जा के बारे में। विद्युत स्थितिज ऊर्जा के बारे में पढ़ने के बाद बाह्य क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा हम लोगों ने देखा। तो बाह्य क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा के केस में हम लोगों ने दो तीन केसेस देखे। एक तो हम लोगों ने एक बिंदु आवेश के कारण, फिर हम लोगों ने क्या देखा, दो बिंदु आवेश के कारण देखा, फिर हमने क्या देखा, तीन बिंदु आवेश के कारण या फिर अनेक आवेशों के निकाय के कारण हम लोगों ने स्थितिज ऊर्जा देखा, जिसमें हम लोगों ने तीन आवेश लेकर के कैलकुलेशन किया। ये सारी चीजें पढ़ने के बाद हम लोगों ने क्या देखी, बाह्य क्षेत्र में द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा देखी, बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके लिए हम लोगों ने बल आघूर्ण का कॉन्सेप्ट पढ़ा था, ये हम लोगों ने इस्तेमाल किया। दोनों ही कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। ये दोनों के केसेस में हम लोगों ने कंडीशंस देख लिए, जीरो डिग्री के लिए, वन एटी डिग्री के लिए और नाइन्टी डिग्री के लिए। ये कंडीशंस आप एकदम छाप लेना दिमाग में, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम जल्दी से फटाफट से रियल लाइफ एप्लीकेशन देख लेते हैं। तो भाई ये आप लोगों का वान डी ग्राफ जनरेटर है। यहाँ पर बहुत उच्च विभव उत्पन्न करने के लिए हम लोग जो है इस यंत्र का इस्तेमाल करते हैं। और जितना भी कॉन्सेप्ट अभी हम लोगों ने पढ़ा है वो सारे कॉन्सेप्ट, जो भी हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र के कॉन्सेप्ट पढ़े हैं, जो भी हम लोगों ने स्थिर विद्युत विभव के कॉन्सेप्ट पढ़े हैं, वो सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पर प्रैक्टिकली जो है उच्च विभव उत्पन्न करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। तो ये आप लोगों का रियल लाइफ एप्लीकेशन है। उसके अलावा जो यहाँ पे ये जो है जिरोक्स कॉपी जो आप लोग करवाते हो, photo copy same as it is आप लोगों को एग्जाम्पल मैंने जब विद्युत क्षेत्र का पढ़ाया था सेम वही एग्जाम्पल दिया था मैंने आप लोगों को। विभव में भी सेम यही एप्लीकेशंस है। इसका मतलब क्या समझ में आता है कि जो एप्लीकेशंस हमारे विद्युत क्षेत्र के हैं वही एप्लीकेशंस क्या है हम लोगों के विद्युत विभव के भी हैं। मतलब कि जहां पर भी हम लोगों को विद्युत क्षेत्र होता है वहां पे हम लोगों को क्या होता है, विभव भी होता है। जहां पे विद्युत क्षेत्र होगा वहां पे विभव होगा, जहां पे विभव होगा वहां पे क्या होगा, विद्युत क्षेत्र होगा। दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है। और ये सब कब होते हैं, जब आवेश जो है मौजूद होते हैं। अभी तक फिलहाल हम लोग स्थिर आवेश के कारण पढ़ रहे हैं। अगला अध्याय हम लोग शुरू करेंगे करंट इलेक्ट्रिसिटी, जब हमारा धारिता वाला टॉपिक पूरा हो जाएगा तब अब वहां पे हम लोग क्या करेंगे, इन स्थिर आवेशों को बहाएंगे, ठीक है। तो वहां पर भी ये आप लोगों को रिलेशंस मिलेंगे। तो सारी चीजें एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है, पर आप लोगों को पता होना चाहिए। मजेदार कॉन्सेप्ट है, कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, ये ऑलरेडी मैंने आप लोगों को पूरा प्रोसीजर समझा दिया है। तो जस्ट मैं यहाँ पे आप लोगों को नाम बताऊंगी कि क्या क्या इनके एप्लीकेशन है, प्रोसीजर कैसे यहाँ पे विद्युत क्षेत्र लगता है, विभव कैसे लगता है, ये मैंने ऑलरेडी आप लोगों को फर्स्ट अध्याय में समझा दिया है। अगर आप लोगों ने वो लेक्चर्स नहीं देखा है तो क्लास खत्म होने के बाद फर्स्ट चैप्टर के भी सारे लेक्चर्स आप लोग वन बाई वन करके पूरा कवर कर लेना। इसी तरीके से लेजर प्रिंटर, यहाँ पे भी प्रिंटिंग हो रही है, यहाँ पे बिल्कुल विद्युत आवे ये जो है आवेशित हो रहे हैं, ठीक है, आवेशित हो रहे हैं। आवेशित होने के कारण यहाँ पे क्या हो रहा है, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है और क्या हो रहा है, विद्युत विभव उत्पन्न है। और ये सारे एप्लीकेशन है विद्युत क्षेत्र और विद्युत विभव के सारे अलग अलग प्रकार के प्रिंटर्स। और ये आप लोगों को क्या है, कारखानों में उपयोग किए जाने, यहाँ किए जाने वाले ये फिल्टर्स है, इनको क्या बोलते हैं, स्मोक प्रेसिपिटेटर, यानी कि इलेक्ट्रोस्टैटिक एयर क्लीनिंग। मतलब कि क्या है कि जो प्रदूषित धुआं है उसको कारखाने से बाहर निकालने से पहले इस तरीके से जो है प्रेसिपिटेटर का इस्तेमाल करके क्या करा जाता है, क्लीनिंग करा जाता है, ताकि हम लोग वायु प्रदूषण को कम कर सके। तो वहां पर इस यंत्र में भी क्या करा जाता है, विद्युत विभव और विद्युत क्षेत्र का ही जो हम लोग का बेसिक कॉन्सेप्ट अभी तक हम लोगों ने पढ़ा है उसको इस्तेमाल करके ही ये यंत्र बनाए जाते हैं। तो भाई कल किसी को साइंटिस्ट बनना है कि नहीं बनना है ना, यस या नो, जल्दी से मेरे को कमेंट्स करके बताओ। कुछ तो करना है जिंदगी में, कुछ तोड़ना फोड़ना है। तोड़ना फोड़ना मतलब कि भाई यहाँ पे सामान को तोड़ना फोड़ना नहीं है, मतलब कि लाइफ में कुछ करना है, करना है कि नहीं करना है। तो भाई उसके लिए हम लोगों को रियल एप्लीकेशंस पता होने चाहिए। Physics बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं आप लोगों को आ, मतलब एक इंटरेस्टिंग वीडियो भी है मेरे पास, पर कभी समय मिलेगा तो मैं वो आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी। बहुत मज़ेदार वीडियो है वो। उसको देखने के बाद जो मैंने आप लोगों को यहाँ पर रियल लाइफ एप्लीकेशंस बताया है ना, वीडियो के माध्यम से और क्लियर होगा, वीडियो के माध्यम से और क्लियर होगा कि जो हम लोग विद्युत क्षेत्र और जो हम लोग विद्युत विभव पढ़ते हैं वो कितना पढ़ना जरूरी है हम लोगों को, और जितने भी उपकरण हम लोगों को बनाते हैं वहां पर ये सारे थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट ही आप लोगों को काम आते हैं। तो ये सारी थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट की आप लोगों को क्लैरिटी अच्छे से होनी चाहिए, ठीक है। तो भाई आज की क्लास में बस इतना ही था, ठीक है। और आज की इस क्लास में हम लोगों ने स्थिर विद्युत विभव का टॉपिक पूरा खत्म कर दिया है। फोर्थ लेक्चर में मैं आप लोगों को धारिता पढ़ाऊंगी, समानांतर प्लेट संधारित्र के बारे में पढ़ाऊंगी। तो बिल्कुल आप लोगों को पढ़ के आना है, प्रिपेयर्ड होके आना है।
आज की क्लास को भी आप लोगों को ध्यान से मतलब कि नोट्स प्रॉपर बनाना है आप लोगों को। अगर आप लोगों को क्लास की पीडीएफ चाहिए तो इसके लिए आप लोग मेरे को क्या कर सकते हो, टेलीग्राम में कनेक्ट कर सकते हो या फिर आप लोगों को मेरे को मेल कर सकते हो। यहाँ पे मैं आप लोगों को टेलीग्राम चैनल का लिंक शेयर कर दूंगी जहां पे मैं क्लासेस की पीडीएफ जो है वो शेयर करती हूँ। ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं हम लेक्चर फोर के साथ अपने धारिता और धारिता और संधारित्र टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बच्चों।